सो हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in इश्क मोहब्बत विद द सब्जेक्ट। 100% आपको चैप्टर से प्यार हो जाएगा बच्चा लोग। सीबीएसई का जो नया बैच है उसमें आप लोगों का स्वागत है दबंग बैच के अंदर। और आज का ये लेक्चर होगा इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड का। Watch this session till the end बच्चों, because at the end of the session आपको रियलाइज होगा कि यार इससे बेहतर तो कहीं मुझे मिल ही नहीं सकता, बिकॉज यहाँ पर हम पूरे चैप्टर को कंप्लीट कराएंगे। आपके पूरे एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन भी मैं बताऊंगा कि कहां-कहां से इंपॉर्टेंट चीजें भी आपके सामने आ सकती हैं। देखिए सीबीएसई में अच्छा मार्क्स लेकर आना है बच्चा तो अभी से आपको पढ़ना पड़ेगा और हर चीज को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। And this channel is doing from the last 6 to 7 years. बहुत सही जगह पर हो बच्चा लोग आप। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Be a part of this beautiful family and trust me, ये वीडियो जितना भी लंबा होगा, कुछ भी होगा, आपको एक भी बार लगेगा ही नहीं कि यार आप PHYSICS पढ़ रहे हो। पहली बार पढ़ने वाले बच्चों को भी PHYSICS के साथ प्यार हो जाएगा, ऐसा बाबा SSP कहते हैं। तो चलिए ट्रू SSP ने तो कमेंट कर दीजिएगा बच्चा लोग। बात करते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड की। कंप्लीट चैप्टर है विद क्वेश्चन की प्रैक्टिस, यानी आपके एनसीईआरटी का पूरा एग्जाम्पल और, और भी हम क्वेश्चंस कर रहे होंगे। सबसे पहले हम इस चैप्टर के वेटेज की बात करें तो इलेक्ट्रोस्टैटिक से बच्चा आपके 7 से 8 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके सीबीएसई बोर्ड में। एक और चीज क्लियर करना चाहूंगा, ये वीडियो सीबीएसई के स्टूडेंट या किसी भी स्टेट बोर्ड के विद्यार्थी देख सकते हैं, आपका पूरा चैप्टर अच्छे से कवर हो जाएगा। इवन अगर आप आईसीएसई के स्टूडेंट हैं, आईएससी के स्टूडेंट हैं सॉरी, तो भी आप इसे देख सकते हैं अच्छे तरीके से, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, तो इस चैप्टर का वेटेज भी मैंने आपको सीबीएसई के लिए बता दिया। अब देख लेते हैं कि आपके एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में बच्चा यहाँ पर क्या-क्या कंटेंट है। सबसे पहले हम आपको TELEGRAM के बारे में बता देना चाहेंगे। यहाँ जो कुछ भी हम पढ़ाएंगे वो handwritten notes आपको फ्री ऑफ कॉस्ट TELEGRAM में मिलेगा बच्चा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर लीजिएगा एंड हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना। चलो, तो ये है आपके वो एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के सारे कंटेंट, जहां पर हम देखेंगे introduction, electric charge, conductor, insulator, basic properties of charge. मैंने कहा ना कुछ भी आपका छूटेगा नहीं, पूरी रिड्यूस्ड सिलेबस जो एनसीईआरटी का लेटेस्ट पैटर्न है उसी के बेसिस पे चलेंगे। फोर्सेस बिटवीन मल्टीपल चार्जेस, और देखिए electric field, electric field lines, electric flux, electric dipole, dipole यानी uniform electric field, external field and continuous charges and distribution. तो हुड़हुड़ दबंग करके ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं और जहां पर भी मुझे लगेगा कि आपके टेक्स्ट बुक के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है बच्चा, तो एनसीईआरटी का किताब भी लेकर के हम बैठे हैं। चलिए तो शुरुआत करते हैं बच्चा। आइए, ब्यूटीफुल चैप्टर, बहुत मजा आएगा आपको एकदम फील के साथ। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन में घुसते हैं। देखिए हर एक चीज का, हर एक चैप्टर का ना एक आत्मा होता है। सर आत्मा क्या है? एक थीम होता है बच्चा, और अगर आप उस थीम को अच्छे से फील कर ले जाओ और उसको बढ़िया से समझ लो ना, तो पूरे चैप्टर में आपका इंटरेस्ट बना रहता है। जैसे इस चैप्टर का जो नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रिक चार्ज, उसमें बेसिकली है क्या, हम पढ़ने क्या वाले हैं, तो हम पढ़ने वाले हैं चार्ज के बारे में।
और इस चार्ज को भी हम क्या रखेंगे पता है बच्चा लोग, रेस्ट मोड पर रखेंगे। इसीलिए चार्ज जब रेस्ट मोड पर रहता है तो आमतौर पर जो हमारे जेई और नीट की तैयारी करने वाले बच्चे होते हैं वो इसे इलेक्ट्रोस्टैटिक भी कहते हैं। अच्छा, क्या मतलब हुआ इलेक्ट्रोसिटी का? चार्ज हमारा रेस्ट मोड पर है, यानी याद रखिएगा पहला चैप्टर और दूसरे चैप्टर में our charge particle will be in the rest mode. अब चार्ज पार्टिकल अगर चलने लग जाएगा तो ये चीज आ जाएगी आपकी नई नई नया नया चैप्टर, जिसे हम कह देंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी, और वो चैप्टर नंबर थ्री से आएगा। यहाँ पर पूरा डिटेल में आप समझेंगे कि चार्ज क्या है, चार्ज आता कहाँ से है, इस चार्ज का क्या रोल हो सकता है, सब कुछ। तो ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन वाला हिस्सा है। अगर हम यहाँ पर पढ़ें आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से तो देखिए आपके टेक्स्ट बुक में क्या दिया है। तो ये छोटी बहुत थोड़ी बहुत कहानी है कि ग्रीक वर्ड से आया था, E L K T R O N था, बेंजामिन फ्रैंकलिन करके साइंटिस्ट थे। तो थोड़ी सी छोटी सी कहानी है जिसका हमारे PHYSICS से कोई लेना देना नहीं है, but to be very honest पहली बार पढ़ने वाले जो बच्चे हैं वो एक बार इसे रीड जरूर कर लेना। हम आपको पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ बताएंगे और ऐसी भी लाइन बताएंगे जहां से क्वेश्चन बन सकता है। चलिए, तो ये आपका हो गया इंट्रोडक्शन वाला पार्ट। अब हम बात करते हैं बच्चा लोग 1.2, that is all about electric charge. तो ये इलेक्ट्रिक चार्ज है क्या और इस इलेक्ट्रिक चार्ज को समझाने के लिए क्या एक्सपेरिमेंट करे गए थे। तो शुरुआत में देखिए इलेक्ट्रिक चार्ज को समझाने के लिए क्या किया गया था, एक, एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया गया था। एक इस तरीके से सिल्क था, सिल्क, ठीक है, उसको ऐसे लटकाया गया था। ये सिल्क था इस तरह से बच्चा लोग, और इस पर एक ग्लास की रॉड थी ऐसे। तो सिल्क को जब ग्लास की रॉड के साथ रब किया गया था तो ऐसा देखा गया था कि इस पर कुछ चार्ज्ड आए थे। चार्ज क्या है अभी हम सब कुछ समझते हैं, लेकिन आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से चलो तो उन्होंने इसको कहा प्लस प्लस प्लस। फिर उन्होंने दूसरी एक ग्लास रॉड ली और उस ग्लास रॉड को भी किसी के साथ घिसा, ऐसे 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 करके घिस दिया, और फिर उसको लेकर के आए, उस पर बोला भैया इस पे प्लस चार्ज है, एंड दोनों को देखा तो इनके बीच में ना कुछ ऐसा चीज़ देखने को मिला, बड़ा अट्रैक्टिंग, बड़ा अट्रैक्टिव चीज़ था, रिपेल हो रहा था। मतलब कि जैसे ये ग्लास रॉड है और उसको एक दूसरे ग्लास रॉड जिसको किसी के साथ घिसा गया था और इसको किसी और चीज़ के साथ घिसा गया था, ये दोनों को किसी चीज़ के साथ फ्रिक्शन करवाया गया था और फिर दोनों को पास ला करके देखे तो रिपेल हो गया। फिर इसको चेंज किया और फिर किसी ऐसे चीज़ को लेकर के आए जो यहाँ पर माइनस माइनस था। फिर देखा गया कि जब ये इसके पास आता है तो अट्रैक्ट हो जा रहा है। बिल्कुल आपकी टेक्स्ट बुक में ऐसी कहानियों के साथ आगे बढ़ना है जिसको मैं शॉर्ट में समझा रहा हूँ। देखिए सिल्क का थ्रेड था, ग्लास रॉड था, यहाँ कुछ प्लस प्लस है, फिर प्लास्टिक रॉड है, फिर ये प्लास्टिक रॉड, फिर वो ग्लास रॉड, फिर यहाँ प्लास्टिक रॉड। चिंता मत करिए, हर चीज समझाता हूँ। आइए अपने पॉइंट पर वापस आते हैं।
तो जब बच्चा ये किया गया तो बड़ी अट्रैक्टिव चीज़ निकल करके सामने आई जो बच्चों को बहुत रोमांचित करती है और साइंटिस्ट लोगों को भी बहुत रोमांचित की थी कि ये आपका यहाँ पर अट्रैक्टिव फोर्स, इनके बीच में अट्रैक्शन लगा, चाहे रिपल्सिव चाहे अट्रैक्टिव हो, क्या ये एक तरह का फोर्स जनरेट करते हैं? मतलब ये एक तरह के फोर्सेस हैं। मेरा आंसर होगा हाँ, और आप लोगों का भी आंसर होगा बिल्कुल हाँ सर। बिल्कुल उसी तरह से जैसे एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल हम यहाँ पर रखते हैं, मैग्नेट का नॉर्थ पोल, और दूसरा हम रखते हैं मैग्नेट का नॉर्थ पोल, फिर हम एक मैग्नेट का नॉर्थ लेते हैं और दूसरा लेते हैं हम साउथ। मैं आपसे पूछूं कि बच्चा ये नॉर्थ और नॉर्थ क्या कर रहे हैं? रिपेल कर रहे हैं। ये नॉर्थ और साउथ क्या कर रहे हैं? अट्रैक्ट कर रहे हैं। भले ही रिपेल करें भले ही अट्रैक्ट करें, क्या ये एक तरह का अट्रैक्टिव फोर्स है, रिपल्सिव फोर्स है, एक तरह का फोर्स है? आंसर है हाँ। तो इसका मतलब ये हुआ जब हम इन रॉड्स को या थ्रेड, ये ये जो सिल्क का जो जो सिस्टम था उसको जब मैं किसी के साथ घिसा तो उस पर कोई एक ऐसी चीज पनप गई। फील करिएगा बच्चा, because physics is all about feel and this is the channel जहां आपको PHYSICS के साथ प्यार हो जाएगा। ट्रस्ट मी, मैं आपको हर चीज़ बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा दूंगा इसी लेक्चर के अंदर, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हुआ क्या कि एक पर ऐसे चार्ज आ गए और एक पर पता नहीं क्या आ गया कि जिसकी वजह से दोनों के बीच में अट्रैक्शन और रिपल्सन हुआ। तो बच्चा दोनों के बीच में क्या लगा? अट्रैक्शन, फिर रिपल्सन। करेक्ट, इतनी बातें समझ में आ गई? हाँ जी। तो ये चीज हमें समझ में आया, मतलब कि अब यहां पर एक चीज क्लियर हो जा रहा है कि चार्ज वास्तव में है क्या। इलेक्ट्रिक वर्ड को भी हटा देते हैं, चार्ज वास्तव में क्या चीज है? तो बच्चों चार्ज एक ऐसी चीज है जो फोर्स क्रिएट करती है, जो किसी भी बॉडी पर आ जाए तो फोर्स क्रिएट करती है। अब सवाल ये आता है कि इन लोगों के ऊपर ये चार्ज जन्म कहां से लेता है? तो उसके लिए हमें समझना पड़ेगा कहानी ऑफ परमाणु, इंग्लिश में कहते हैं atom. And I know you know that about atom. Eleven से ट्वेल्थ में आ चुके हो, दसवीं पास कर चुके हो, तो एटम के बारे में पता होगा। हम सांस भी ले रहे हैं तो भी एटम है, पानी पी रहे हैं वो भी एटम है, हर जगह पर हम एटम से घिरे हुए हैं, है ना। तो एटम के स्ट्रक्चर में we know that कि सेंट्रल पार्ट में कौन होता है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में कौन होता है? एक प्लस होता है, फिर एक ऐसा न्यूट्रल जैसा कुछ होता है, और ये खाली जगह में ऐसा कुछ एक ऑर्बिट होता है और उसमें कुछ इलेक्ट्रॉन्स होता है। बिल्कुल ऐसे बताऊंगा कि आपको लगे पहली बार जान रहे हो, लेकिन आपको सब मजा आएगा। तो ये जो ऑर्बिट होता है बच्चा, इसमें रहता है इलेक्ट्रॉन, और ये जो न्यूक्लियस होता है उसमें रहता है आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो ये है आपका P plus यानी कि प्रोटॉन, और जो आपका N zero है इसे कहा जाता है न्यूट्रॉन, और ये जो आपका इलेक्ट्रॉन E minus है, इस पे साइन माइनस होता है और इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन। यानी कि जो चार्ज फोर्स क्रिएट कर रहा है वो आता कहाँ से है? तो एटम के अंदर से ही आता है। एटम में कौन है? ऑर्बिट। ऑर्बिट में कौन है? इलेक्ट्रॉन। और न्यूक्लियस में कौन है?
न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। तो आप चार्ज को क्लासीफाई कर दीजिए, यानी यहाँ से एक चीज निकल करके सामने आ गई कि चार्ज दो तरह का होता है, एक होता है पॉजिटिव चार्ज जिसे हम प्रोटॉन कह रहे हैं, और एक होता है नेगेटिव चार्ज जिसे हम इलेक्ट्रॉन कह रहे हैं। अब पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज तो समझ में आ गया, बड़ी न्यूट्रॉन कौन है? तो न्यूट्रॉन का एग्जिस्टेंस आपको न्यूक्लियस चैप्टर में समझ में आएगा, लेकिन अगर आप पहली बार समझ रहे हैं तो इतना समझिए कि न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है, यानी उस पर किसी भी तरह का चार्ज नहीं होता, ना प्लस ना माइनस, इसीलिए इसको न्यूट्रल कहा जाता है। तो क्या अब ये पूरी कहानी में सारी बातें समझ पड़ी बच्चा कि ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन ही वास्तव में चार्जेस की तरह के टाइप हैं, और ये करते क्या है, अट्रैक्शन फोर्स लगाते हैं। आप फ्यूचर में धीरे धीरे सीखोगे कि ये इलेक्ट्रॉन जो घूम रहा है ऐसे ऑर्बिट में, वो न्यूक्लियस के साथ अट्रैक्टिव फोर्स फील करता रहता है। रुदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट आएगा, अभी साइड में रखते हैं। इतनी चीजें हमें समझ में आ गई सर बहुत बढ़िया तरीके से कि चार्ज होता क्या है, तो फोर्स क्रिएट करता है, आता कहाँ से है तो एटम से आता है, कितने टाइप का होता है तो दो तरीके का होता है, एक आपका इलेक्ट्रॉन और दूसरा आपका प्रोटॉन। ये जो भी मैं लिख रहा हूँ बच्चा, I hope आप भी नोट डाउन कर रहे होंगे, और ये आपको TELEGRAM में भी मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जरूर आप चेकआउट कर लेना। और मेरे फ्यूचर में अगर आप देखो यूट्यूब पे सब कुछ फ्री होगा दबंग बैच, लेकिन अगर आप दबंग बैच के प्लस बैच में आओगे जो कि पेड बैच होगा, तो वहाँ आप अपने डाउट भी वगैरह सब कुछ क्लियर कर पाओगे। वैसे यूट्यूब पे सब कुछ फ्री में है, लेकिन कुछ बच्चों को मुझसे पर्सनल पढ़ना होगा, मैं ही पढ़ाऊंगा, आपके सारे डाउट भी क्लियर होंगे। तो यूट्यूब से थोड़ा हटके एक छोटा सा अमाउंट के साथ हम पेड बैच स्टार्ट करेंगे, बट फॉर that अभी स्टार्ट नहीं किए, for that you have to download class 24 app, link description box में डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए इतनी बातें समझ में आ गई कि वास्तव में चार्ज है क्या, बट फिर भी एक सवाल अभी भी मन में उत्पन्न हो सकता है आपके, और वो चीज़ मैं आपको समझाता हूँ कि ये आते तो एटम से हैं, तो ऐसा क्यों हो गया कि जब हम फ्रिक्शन करवाए इस सिल्क को या फिर इस ग्लास रॉड को किसी और चीज़ के साथ, तो एक पे प्लस और एक पे माइनस आया, या एक पे माइनस दूसरे पे प्लस आया। किस पर प्लस आया किस पर माइनस आया ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन ये कंफर्म है कि एक पे प्लस होगा एक पे माइनस होगा। जैसे आप अभी कोशिश कर लीजिए, आपके हेयर थोड़ी ऑयली हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं तो कोई बात नहीं, अगर ड्राई है आपके हेयर तो आप कॉम लेकर के आइए, कंघी, कंघा जो भी आप कहना चाहें, ठीक है, उसको थोड़ा घिसिए अपने बालों के साथ और पेपर के पास ला करके टच कराइए। You will observe कि कागज के वो जो छोटे छोटे टुकड़े हैं वो कंघी के साथ अट्रैक्ट हो जाते हैं। अब जरा सोचिए कि ऐसा हुआ क्या होगा वास्तव में बच्चा। जब हम फ्रिक्शन करा रहे हैं, ध्यान से सुनना बच्चा, ये सारे पॉइंट्स आपके ऐसे हैं ना कि फिर आपको एनसीईआरटी उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे पॉइंट्स का निचोड़ मैं यहाँ समझा रहा हूँ। तो जब आपने फ्रिक्शन करवाया तो फ्रिक्शन एक हीट एनर्जी जनरेट कर देता है, और ये हीट एनर्जी मिल जाती है इसको, किसको, इलेक्ट्रॉन को, और वो भी कौन से इलेक्ट्रॉन को, जो बच्चा लास्ट ऑर्बिट में रहता है। ये तो आपको पता होगा कि किसी भी एटम के न्यूक्लियस के आसपास में बहुत सारे ऑर्बिट्स हैं।
तो heat energy because of friction absorbed by the electron which is lying in the last orbit. Last orbit का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से इतना दूर होता है कि न्यूक्लियस का पॉजिटिव उसको खींच नहीं पाता है, जिस वजह से उसका अट्रैक्शन कम होता है और वो उसको जैसे ही ऊर्जा मिलती है हीट एनर्जी से तो वो धबा करके बाहर निकल जाता है। तो बच्चा हुआ क्या कि लास्ट ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, तो ये आपका माइनस कहलाएगा, और क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया है तो अब ये एटम क्या हो जाएगा, प्लस। इसे केमिस्ट्री की भाषा में आप आयोनाइजेशन कहते हो, PHYSICS की भाषा में ये चीज़ होता है कि एक प्लस माइनस से सेपरेट हो गया, यानी एक न्यूट्रल एटम चार्ज हो गया, उसने इलेक्ट्रॉन को रिलीज करा इसलिए वो प्लस और ये क्या हो गया माइनस। तो I hope आपको ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। किताब में बहुत स्पष्ट तरीके से लास्ट लास्ट में लिखा हुआ है, बट वो पढ़ने में बच्चों को मजा नहीं आता, समझ में कम आता है, लेकिन बाबा के दरबार में हर चीज़ आपको फील आ जाएगा। तो याद रखिए कि कोई भी आपसे ऐसा पूछे कि यार ऐसा क्यों हो रहा है, तो उसका क्या रीजन है, because of friction there is a heat energy, and heat energy करती क्या है, लास्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स को खींच के बाहर निकालती। कोई आपसे पूछ सकता है कि ऐसा क्यों नहीं होता कि अंदर के ऑर्बिट्स के से निकल जाए, उसका आंसर आप कर सकते हैं बच्चा कि अंदर के ऑर्बिट्स का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के संपर्क में है। और आप इलेवेंथ में एक चीज पढ़े होंगे कि दुनिया का सबसे heaviest force strong nuclear force होता है। शॉर्टकट अगर याद ना हो तो वीरेंद्र सहवाग के नाम से S E W G, the strongest nuclear force, electromagnetic force, weak nuclear force and gravitation force. तो this is the बाप ऑफ ऑल द फोर्सेस। तो न्यूक्लियस के पास में सबसे ज्यादा ताकत है, तो जाहिर सी बात है कि वह इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिट के सबसे नजदीक होगा उस पर अट्रैक्शन भी ज्यादा होगा, इसीलिए वो ईजिली हीट एनर्जी से बाहर नहीं निकल सकता, सिर्फ वही इलेक्ट्रॉन्स निकल सकते हैं जो लास्ट ऑर्बिट में हो। I hope this is clear, correct. तो ये चीज हो गया हमारा इलेक्ट्रिक चार्ज, हमें इतना समझ में आ गया कि इलेक्ट्रिक चार्ज है क्या। अच्छा, अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स अच्छे से आप नोट कर लेंगे, जैसे पॉइंट नंबर वन कि इलेक्ट्रॉन को हम क्या कहते हैं बच्चा, नेगेटिव चार्ज, ठीक है, और प्रोटॉन को हम क्या कहते हैं बच्चा, पॉजिटिव चार्ज, राइट। ये सब किताब में बहुत ऐसे अटपटांग तरीके से लिखा है, मैं आपको एकदम सिंपल शुद्ध भाषा में बता रहा हूँ। अच्छा, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर जो चार्ज की वैल्यू होती है, वैल्यू वो फिक्स होती है, that is plus minus one point six ten raise to minus nineteen coulomb. Coulomb is the unit of charge. और तीसरा मासेस, ये एकदम याद होना चाहिए, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन nine point one ten raise to minus thirty one K G, और जो मास ऑफ प्रोटॉन है बच्चा वो है one point six into ten raise to minus में ट्वेंटी सेवन के जी। दोनों में से कौन भारी है कमेंट करके बताओ, और सिंपल भाषा में समझाऊं तो आपको पता चल ही रहा होगा कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत लाइट है, ten raise to minus thirty one K G है। तो ये है बेसिक ऑफ द चार्ज। आता कहाँ से है, होता क्या है, बेंजामिन फ्रैंकलिन करके कोई साइंटिस्ट है, उन्होंने करा था। हम इतिहास नहीं पढ़ेंगे बच्चा लोग, हम PHYSICS को समझेंगे, रियल लाइफ के PHYSICS को फील करेंगे, because physics is all about imagination. But फिर भी इंट्रोडक्शन याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए ये हो गया। अब हम बच्चा लोग आगे बढ़ते हैं और अब पढ़ेंगे कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। सबसे पहले कंडक्टर्स होता क्या है और इंसुलेटर होता क्या है। चलिए तो देखिए बच्चा, कंडक्टर्स वो होते हैं जो अपने में से इलेक्ट्रिसिटी को पास करते हैं, They will allow the electricity through in it. अब ऐसी क्या चीज होती है इसमें से कि इलेक्ट्रिसिटी को पास कर देते हैं? तो उसके पीछे का कारण होता है कि इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है। आप अगर किसी भी वायर को टच करते हैं आपको झटका लग जाता है। आप टच मत करना, ठीक है सर, ये क्या बता रहे हो, प्राण निकल जाएंगे हमारे। Yes, this can be dangerous. लेकिन किसी भी वायर को छूने पर हमें झटका क्यों लगता है? I will also explain this in a later chapter, third chapter में आएगा, लेकिन अभी बेसिक समझो, इतना तो पता होगा कि उसमें से करंट दौड़ रहा है। वास्तव में करंट दौड़ता है क्या? The answer is no. Current नाम दिया गया है, एक जैसे जैसे आ, माँ गंगा होती है, नाम दिया गया, वास्तव में पानी की धारा बह रही है तो नाम दिया गया गंगा माँ बह रही है, राइट। जैसे नदी में कैसा होता है, पानी का फ्लो होता है, नदी का नाम दिया गया है। वैसे ही करंट एक नाम है, वास्तव में कौन चलता है उसमें? चार्ज का फ्लो होता है, और वो चार्ज कौन होता है? इलेक्ट्रॉन हो सकता है या प्रोटॉन हो सकता है, लेकिन 99.99% केसेस में इलेक्ट्रॉन होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन लाइट पार्टिकल है, उसे चलाने के लिए बैटरी को ज़्यादा काम करना नहीं पड़ता। सर थोड़ी डीप की बात हो गई, लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। जैसे मान लीजिए कंडक्टर है, अब मुझे इस इन इलेक्ट्रॉन्स को चलाना है तो मुझे यहाँ बैटरी लगानी पड़ेगी। दसवीं कक्षा में आप पढ़े होंगे, बैटरी का सिंबल यही होता है ना, प्लस माइनस, थर्ड चैप्टर में आएगा अभी। तो ये प्लस माइनस एक मान लो दस वोल्टेज की बैटरी है, ये इलेक्ट्रॉन है, और दूसरा एक कंडक्टर उसमें प्रोटॉन है। आप बोलो किसको चलाना आसान होगा? जिसका मास कम होगा। जिसका मास कम होगा आप उसको धकेल दोगे दस वोल्टेज में। इसको भी चला सकते हैं, but then it will take more battery, ज़्यादा खर्चा। साइंस हमेशा उस चीज़ को अवॉइड करता है जहाँ पर ज़्यादा खर्चा हो। तो इलेक्ट्रॉन जहाँ पर भी होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स जहाँ पर भी होते हैं, they can easily passes the electricity through in it, और वो कंडक्टर की खास बात होती है। So what is conductor? Conductor is anything which allows the current to pass through in it, which allows the electricity to pass through in it. अब human body, animal body, copper, ये सब कंडक्टर है, लेकिन इंसुलेटर क्या होता है बच्चा? एग्जाम्पल भी मैंने आपको दे दिया, आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। इंसान की बॉडी, यस बिल्कुल सही सुन रहे हो आप, झटका लगता है ना आपकी बॉडी में, तो आपकी बॉडी कंडक्टर है। इवन एनिमल बॉडी भी कंडक्टर है। ऐसे बहुत सारे कंडक्टर्स हो सकते हैं, कुछ बहुत अच्छे होंगे, कुछ थोड़े खराब होंगे, उसमें से एक कॉपर भी है, ऐसे बहुत सारे मेटल्स भी हैं। नोट डाउन करके कमेंट करके बताइए, केमिस्ट्री भी आप पढ़ रहे हैं तो ऐसे कौन कौन से लोग हैं, मेटल्स हैं आपके पीरियोडिक टेबल में <laughs> जो मेटल्स मैंने बोल दिया तो I hope आपको पता चल गया होगा, बट लिस्ट डाउन, कमेंट में लिस्ट डाउन करिए एटलीस्ट पांच कंडक्टर्स के नाम, ठीक है, ये आपका टास्क। ना what is insulator? तो इंसुलेटर इसका ठीक अपोजिट हो गया, जिसके अंदर यार ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, ये पास नहीं हो सकता, इसमें से इलेक्ट्रिसिटी बिल्कुल पास नहीं होती है, तो वो आपका इंसुलेटर हुआ। जैसे मैं आपको कहूँ ग्लास, प्लास्टिक, लकड़ी, वुड, है ना, ये सबसे कभी भी इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो सकती। तो इनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो सकती, लेकिन इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। अब आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में एक बड़ा प्यारा इस कंडक्टर एंड इंसुलेटर में बात लिखा है, आप उसे नोट डाउन भी कर लीजिएगा। किताब में 1.2 को खोलिए, लास्ट क्लास में जो लिखा है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बहुत अच्छी चीज़ है, ध्यान से सुनना बच्चा। जब मैंने आपको कहा था कि एक कंघी, चलिए कंघी बना लेते हैं, एक कंघी हुआ, सॉरी बच्चा, कंघी दिख रहा है, ठीक है कंघी, ठीक है कोई बात नहीं, चलो वैसा वाला ले लेते हैं, पुराने ज़माने में जो चचा लोग यूज़ करते थे। ये कंघी है और इसको जब हमने अपने बालों के साथ या ठीक है चलो बालों के साथ रब किया तो हुआ क्या कि कंघी पर प्लस और बाल में माइनस आ गया, जिससे अट्रैक्शन हुआ। या ये भी कह सकते हो आप, इसमें माइनस आ गया, इसमें प्लस आ गया। बच्चा ध्यान देने वाली बात यह है कि ये प्लास्टिक का बना होता है कंघी, प्लास्टिक, वो तो इंसुलेटर है, फिर भी उस पर चार्ज आ गया। लेकिन अगर मैं आपको कहूँ एक चम्मच लीजिए, स्पून, और उसको अपने बालों में घिसिए, लेकिन वो चार्ज नहीं होता, अट्रैक्शन नहीं कर पाता। ऐसा क्यों होता है? बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ध्यान से सुनना। वास्तव में कंघी इंसुलेटर है, उस पर जो चार्ज रहते हैं वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पाते, वो एज इट इज रहते हैं। ध्यान से सुनना, it's a very important property. But जो मेटल्स होते हैं ना, उस पर चार्ज बड़ी आसानी से डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, readily distributed over the surface of the conductors. धीरे धीरे आप कंडक्टर्स की प्रॉपर्टी सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ एक प्रॉपर्टी आ गई है स्टार्टिंग में ही। फिर से रिपीट करता हूँ, जो प्लास्टिक होता है उस पर चार्ज इजिली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता, लेकिन वो जहाँ रहता है चार्ज रखा कंघी पर आ गया, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता, लेकिन जो कंडक्टर्स होते हैं उस पर वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। अब हुआ क्या कि जब मैं चम्मच को अपने हाथों से पकड़ा हूँ, बच्चा लोग ठीक है ध्यान से सुनना, चम्मच को जब मैं हाथों से पकड़ा हूँ, ये आ, मेरा हो गया चम्मच, इसको मैंने हाथों से पकड़ा हुआ है, ऐसे ऐसे पकड़ा मैंने, तो यहाँ पर जो भी चार्ज आया होगा वो मेरी बॉडी के थ्रू अर्थिंग हो गया। What is the meaning of earthing? Charge धरती माता को चले गए, अर्थ इज ऑल्सो कंडक्टर, है ना। तो यहाँ पर जो भी चार्जेस आए वो डिस्ट्रीब्यूट होकर के जमीन में चले गए, तो चार्ज हुआ ही नहीं कुछ भी, मतलब आया भी तो चला गया। रिच क्या हो, प्रोसेस बहुत फास्ट होती है। I hope you are getting the point. तो क्या सर मैं ऐसा करूं कि मेरे हाथ में मैं एक, एक ग्लव्स पहन लूं प्लास्टिक का, या थैली लगा लूं, और मैं थैली से थैली से अब इस चम्मच को अपने बालों से घिसूं, तो क्या सर उस पर चार्ज आ जाएंगे और फिर मैं पीस ऑफ पेपर के साथ अट्रैक्ट करूं तो होगा? आंसर इज यस. ऐसा क्यों? क्योंकि जब आपने प्लास्टिक लगा लिया अपने हाथों पे बच्चा लोग, तो आपकी बॉडी से संपर्क इस चम्मच का टूट गया, यानी कि उस चम्मच तक पहुंचने वाले चार्जेस प्लास्टिक को पार करके आपकी बॉडी से घुस के सरफेस ऑफ अर्थ में नहीं जा सकते। है ना कितनी इंटरेस्टिंग बात, मजा आया बच्चा लोग तो लाइक का बटन जरूर दबाना। ये आपके एनसीईआरटी में पेज नंबर थ्री पे एकदम लास्ट लास्ट में लिखा है, आपको एकदम बढ़िया से एक्सप्लेन कर दिया। तो ये ध्यान से रखिएगा कि कंडक्टर्स क्या होते हैं। तो it is very clear that conductors is something like जो इलेक्ट्रिसिटी को पास करता है, उस पर चार्ज इजीली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। लेकिन जो हमारे इंसुलेटर होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं कर पाते। बहुत आसान भाषा में इंसुलेटर पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता, लेकिन कंडक्टर पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो ये आपके एनसीईआरटी का अगला 1.3 पॉइंट था। चलिए अब हम बात करेंगे basic properties of electric charges की। इसमें बहुत सारी चीजें लिखी हैं, बट एकदम बढ़िया से क्रिस्पी मैनर में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज, देखिए एक तरह से तो चार्ज की ये प्रॉपर्टी हो गई कि चार्ज की वैल्यू इतनी होती है। हम इसको एक बार फिर से लिख लेते हैं। पहला मुद्दा वैल्यू, क्या वैल्यू है चार्ज की? तो अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं और प्रोटॉन की बात करते हैं, आपने नोट डाउन करा होगा कि मैंने यहाँ पर प्लस माइनस लिखा था। देखिए एक बार फिर से ले जाता हूँ आपको इधर, आप देखिए यहाँ पर मैंने प्लस माइनस लिखा है। तो ऐसा क्यों? वास्तव में इलेक्ट्रॉन को साइंटिस्ट लोग पहचानने के लिए minus one point six ten raise to minus nineteen coulomb नाम दिए और प्रोटॉन को पहचानने के लिए plus one point six into ten raise to minus nineteen coulomb नाम दिया गया, ताकि सवाल आसानी से बन सके। सवाल से एक चीज़ याद आती है, PHYSICS में बहुत सारे बच्चों को न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम होता है। टू बी वेरी ऑनेस्ट बच्चों, इतने सालों से पढ़ाते हुए एक्सपीरियंस देखा है मैंने, एक्सपीरियंस लिया है कि न्यूमेरिकल बच्चा आपका बहुत आसान हो जाएगा अगर आप हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से समझ समझ के करोगे। एंड मैं आपको वादा करता हूँ कि अगर आपने यहाँ पर सारे लेक्चर्स को दिल से लास्ट तक देखा है, मैं एनसीईआरटी के सोल्यूशन भी कराऊंगा, करा भी चुका हूँ इससे पहले के जो बैच के बच्चे हैं उन्होंने वीडियोस देख लिए, फ्री है यूट्यूब पे, चैनल पे, ssp प्लेटफॉर्म पर सब कुछ फ्री रहेगा आपके लिए, है ना। यूट्यूब पे भी रहूँगा और मैं पेड बैचेस में आऊँगा, आपको पर्सनल पढ़ना लाइव तो वहाँ पे भी आ जाइएगा, आपके ऊपर है। तो अगर आप अपने न्यूमेरिकल्स को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, आपका टारगेट जेई और नीट है, तो एनसीईआरटी का एक एक कॉन्सेप्ट अच्छे से करिए, सारा न्यूमेरिकल आपका होगा। And I will help you, trust me बच्चों, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे किसी क्वेश्चंस को लास्ट तक सॉल्व करना है, न्यूमेरिकली उसका आंसर लेकर के आना है, ठीक है। चलो, तो ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की बात हो गई। दूसरा इनके मासेस, तो जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो आपका 9.1 टेन पावर माइनस में 31 के जी, और जो मास ऑफ प्रोटॉन है बच्चा वो 1.6 point six into ten raise to minus में 27 के जी, करेक्ट। तीसरी जो प्रॉपर्टी होती है एडिटिव नेचर। अब ये किताब में आप देखने जाएंगे तो बहुत बड़ी बात लिखा है, मैं इसको एकदम सिंपल करके समझाऊंगा और उसका मतलब भी वही होता है। कभी-कभी एनसीईआरटी बहुत परेशान भी करती है, जैसे आपको दिखाता हूँ मैं बेसिक प्रॉपर्टीज़ में ये सारी बातें जो मैंने आपको समझाई ये सब कुछ बेसिक प्रॉपर्टी में देखो एडिटिविटी ऑफ द चार्ज, अब इतनी सारी बातें लिखा है। अब इसको मैं एकदम सिंपल तरीके से आपको समझाता हूँ कि वो कहना क्या चाहता है। तो एडिटिव नेचर का मतलब ये होता है कि अगर मान लो किसी बॉडी पर 10 कूलम चार्ज है और माइनस बीस कूलम चार्ज है, तो इस बॉडी पे overall charge minus ten coulomb हुआ। इन शॉर्ट, अगर चार्ज पॉजिटिव है you have to take it plus, अगर चार्ज नेगेटिव है you have to take it minus. You can not change the sign of the charges at all. तो जो भी चार्जेस हैं उसको आप उस तरीके से ही लीजिए, उसको चेंज नहीं करिए। तो प्लस माइनस इस तरह से हो गया, ये एडिटिव नेचर हो गया। जैसे इसका आंसर कमेंट करके बताना बच्चा, प्लस दस कूलम प्लस बीस कूलम माइनस तीस कूलम, बताइए ये बॉडी पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है या न्यूट्रल है? आंसर करिए कमेंट सेक्शन में। चौथा होता है चार्ज का conservation nature, charge is conserved.
ये आपकी एक प्रॉपर्टी और आ गई। अच्छा, ये आपके ना CBSE Board Examination में 2 से 3 मार्क्स में पूछ सकता है। Write down the basic properties of the charges, 2 से 3 मार्क्स में थियरी, तो ये सारे मुद्दे आपको लिखने होंगे। चार्ज कंजर्व्ड होता है, क्या मतलब इसका चार्ज कंजर्व्ड होता है? जैसे ये भी किताब में बहुत नहीं घुमा फिरा के दिया, मैं इसको सिंपल समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए एक बॉडी पे 100 कूलम चार्ज है, अब इस बॉडी को हमने मिला दिया किसी एक बी बॉडी के साथ जिस पे ना बच्चा 20 कूलम चार्ज थे। ये बॉडी ए है और ये बी है, हम ए और बी को लाए, आपस में मिला दिए। मिलाने के बाद ऐसे ऐसे उसको हिलाया, सेपरेट किया। सेपरेट करने के बाद देखा कि ए पे 50 कूलम चार्ज है, तो बताइए बी पे कितना चार्ज होगा। मैं आपको एग्जैक्ट मतलब बता रहा हूँ कंजर्वेशन का। आपने सुना होगा कक्षा 9 में एनर्जी कंजर्व्ड होती है, energy can not be created, can not be destroyed, it only happens that there is a transformation from one form of energy to another form of energy. Same happens with the charge as well. आप कोई भी प्रोसेस करिए लेकिन नेट चार्ज हमेशा कंजर्व्ड होता है। मतलब यहाँ पर पहले नेट चार्ज कितना था सिस्टम में, 120, अभी भी 120 रहेगा। हाँ, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, अगर यहाँ पर 100 था ये 50 हो गया, तो बच्चा लोग यहाँ पर 100% कितना होगा, अ, 70, 70 कूलम। ऐसा क्यों सर? क्योंकि 70 और 50 कितना 120 होता है, और 100 और 20 भी कितना होता है, 120, 120 कूलम होता है। So whatever the process is happening doesn't matter, it always happens, it should, uh, this matters that the net of the charges should remains constant. चलिए, अगर ये समझ में आ गया है तो एक आंसर का, एक आंसर कमेंट सेक्शन में देना। एक सी बॉडी भी आई थी, वो न्यूट्रल थी, उस पर 0 कूलम चार्ज था, तीनों को मिक्स किया, ठीक है, तीनों को हमने क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। इस पर 60 है, ए पर 60 है बच्चा लोग, बी पर, अ, 20 है, तो सी पर बताइए कितना होगा। डन, ठीक है। तो ये हमारी एक और प्रॉपर्टी हो गई नंबर 4। नंबर 5 is very very interesting, बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत अजीब सा लैंग्वेज होता है, बच्चे डरते हैं, बट मैं आपको इसको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। Quantization of the charges, quantization of the charge, ये एक टेक्निकल वर्ड है क्वांटाइजेशन, घबराने की जरूरत नहीं है, समझाता हूँ। जैसे अगर मैंने कहा कि हमारे पास एक बॉडी है, इस तरह से रखा हुआ है, इस पर एक इलेक्ट्रॉन है, मैं आपसे पूछूं बच्चा इस पे चार्ज कितना है, तो आप बोलिएगा कि सर इस पे जो चार्ज है क्यू से रिप्रेजेंट करूं तो 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb है। माइनस बोलो क्या आप? इलेक्ट्रॉन आप बोल दियो तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन पर साइन माइनस है, बट वैल्यू तो इतना ही है ना, माइनस से क्या फर्क पड़ता है। माइनस तो सिर्फ आपको बताएगा कि यार ये इलेक्ट्रॉन आदमी है, ये राम का घर है कि श्याम का घर है, Sachin sir का घर है कि शुक्ला जी का घर है, यही हो सकता है। लेकिन Sachin sir की और शुक्ला जी की बात एक ही है, दोनों मेल हैं, Getting my point? दोनों पर वैल्यू सेम है, तो one point six ten to minus nineteen coulomb. But अगर मैं बोलता बच्चा यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, तो आप बोलते हैं यार एक इलेक्ट्रॉन पे सर ने बोला था one point six ten to minus nineteen, ऐसे दो लोग हैं तो इसका मतलब है यहाँ पर टू करना पड़ेगा। ऐसे अगर तीन लोग हैं तो थ्री करना पड़ेगा, फोर लोग हैं तो फोर करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर एक कंटिन्यूटी आ रही है PHYSICS में पूरे एक साल तक, जब तक आप चैनल पर बने रहेंगे। याद रखिएगा कहीं पर भी क्वांटाइजेशन वर्ड आता है ना तो उसका मतलब होता है कंटिन्यूटी। तो you can take this quantization as continuity. जैसे आपने इलेवेंथ क्लास में वो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पढ़ा होगा बर्नौलीज प्रिंसिपल के बाद, that was A one V one equals to A two V two equals to A three V three, continuous आ गया था उसके अंदर। वैसे यहाँ पर होता है कंटिन्यूटी, यानी बहुत सारे चार्जेस हो गए तो, तो क्यू बराबर एनर्जी। एक एग्जाम्पल लेते हैं, आप PHYSICS में ही पढ़ोगे, केमिस्ट्री में आप पढ़ चुके होंगे। एच एफ नाम आपने सुना होगा, जो फोटोन होता है ना, photon that is a bunches of the electrons. Light को हम फोटोन कहते हैं टेक्निकली, उसमें बहुत सारे ग्रुप ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। एक फोटोन की जो ऊर्जा होती है वो ई बराबर एच एफ के बराबर होती है, जहां H is Planck constant six point six two five ten to minus thirty four joule per second. Now F is frequency, but if I say कि एन फोटॉन्स किसी सरफेस पर गिर रहे हैं, ये हमारा एक सरफेस है, ठीक है, क्या हो रहा है, एन सरफेस फोटॉन्स किसी सरफेस पर गिर रहे हैं, तो जो आपका एनर्जी हुआ वो हो गया small N H and then F. ये क्वांटाइज्ड इक्वेशन है, ये क्वांटाइज्ड नहीं है। The only meaning of quantization is continuity. जहां एन आ गया क्वांटाइज्ड, मतलब एन एन की बात कर रहा है। But the very important part is, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बताने जा रहा हूं, यहाँ ई को प्राइमरी चार्ज कहते हैं। ई को क्या बोलेंगे बच्चा, प्राइमरी चार्ज, और इसकी वैल्यू फिक्स होगी, that is one point six ten power minus में नाइनटीन कूलम, जो आपको ऊपर लिखा भी है। और ये जो एन है ना वो आपका इंटीजर नंबर है। अब क्या मतलब है इंटीजर नंबर का? क्या ये पॉसिबल है कि 1.6 इलेक्ट्रॉन्स किसी बॉडी पर आ गए या 0.5 इलेक्ट्रॉन्स किसी बॉडी पर आ गए? सोच करके देखिए, ये तो बिल्कुल वही बात हो गई कि आधे Sachin sir पढ़ा रहे हैं, Sachin sir की मुंडी अलग धड़ अलग, which is not possible at all. मैं एक हो सकता हूँ, मेरे जैसे दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं। एआई आजकल चल रहा है ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, हो सकता है दस साल बाद मेरे जैसे दस बारह लोग घूम रहे हैं मार्केट में, बट मैं एक ही हूँ, भगवान ने जो बनाया है। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू पॉसिबल है कि मेरे जैसा एक ह्यूमन रोबोट दिखेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वजह से। क्या ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी आ रही है बच्चा लोग, उस टेक्नोलॉजी के बहुत सारे एडवांटेज भी है, ड्रॉबैक भी, will discuss later, बाद में भी नहीं। तो आप समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? मैं कह रहा हूँ यार मैं एक इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूँ, दो इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूँ, but it is not possible one point one electron. ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉन एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, आधा नहीं हो सकता, वन पॉइंट सेवन नहीं हो सकता। इसीलिए जो एन होता है वो हमेशा इंटीजर नंबर होता है। और इस इक्वेशन को क्या कहते हैं? क्वांटाइज्ड। अब ध्यान दीजिएगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है जो आपके एनसीईआरटी में इसी वाले टॉपिक में एकदम लास्ट लास्ट में लिखा गया है। अगर आप पढ़ेंगे, पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ है। एक शब्द मैं बोलने जा रहा हूँ मैक्रोस्कोपिक, और एक होता है माइक्रोस्कोपिक।
दोनों का मतलब समझिए, मैक्रो मतलब बहुत लार्ज और माइक्रो मतलब बहुत छोटा, टेन रेस टू माइनस सिक्स। तो मैक्रोस्कोपिक लेवल पर ना क्वांटाइजेशन ऑफ द चार्ज का कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि आप बात किसकी कर रहे हो, आप चार्ज की बात कर रहे हो। यार हम तो खुली आंखों से एटम को नहीं देख पाते बड़े लेवल पर, कहाँ देख पाते हो, हवा को महसूस कर पाते हो, देख पाते हो क्या? नहीं। तो how can you observe the atom? हाँ एक्सपेरिमेंटल हुआ है, एक्सपेरिमेंटल हम देख सकते हैं, but I am talking about naked eyes, खुली आंखों से आप नहीं देख सकते। Getting my point? So when we talk about a macroscopic level, एक बड़े लेवल पर देखें तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज की there is no value. But ये PHYSICS है, छोटे से छोटी चीज़ों का भी होता है। नैनो टेक्नोलॉजी आ चुकी है बच्चा लोग, बकी बॉल्स की संरचना आप दसवीं कक्षा के अंदर पढ़ के आए हो, कार्बन नैनो ट्यूब के बारे में आप पढ़ते आ रहे हो, ten raise to minus nine, angstrom ten raise to minus ten. तो इसका इंपॉर्टेंस क्वांटाइजेशन का सिर्फ माइक्रोस्कोपिक लेवल पर है। माइक्रो मतलब छोटे स्तर पर, यानी कि आप माइक्रोस्कोप से किसी चीज़ को देख रहे हो। एक और बहुत प्यारा सा, अ, एमसीक्यू है कि इलेक्ट्रॉन या किसी भी चार्ज को डिटेक्ट कैसे करते हैं, डिटेक्ट करने वाले मशीन को क्या कहते हैं। इसका आंसर आप लोग कमेंट में दीजिए, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मैं छोटे-छोटे टास्क आप दूं तो आप किताब पढ़ेंगे भी। जहां पर आप ये पढ़ रहे होंगे माइक्रोस्कोपिक और मैक्रोस्कोपिक, उसी पैराग्राफ में आपको मिल जाएगा कि चार्ज को डिटेक्ट करने वाले मशीन को ग्रीन लीफ पहले वर्ड दिखेगा और उसके बाद उसका नाम रहेगा। कमेंट कर दीजिए बच्चा लोग। तो ये एमसीक्यू हो गए, ये आपका क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज हो गया, ये आपका पूरा basic properties of electric charge और चार्ज से रिलेटेड सारी बातें हमने यहाँ पर कवर कर लिया है। Let's entry, let's get entry into the text book का एग्जाम्पल। अब आपके सामने चार एग्जाम्पल आएंगे, इन्हें सॉल्व करते हैं। पहला सवाल कहता है कि if ten power nine electrons move out of a body, जैसे मान लीजिए कि एक बॉडी है, ten power nine electrons body से बाहर चले गए, ठीक है बच्चा, तो एवरी सेकेंड, हर एक सेकेंड में टाइम दे रखा है एक सेकेंड। देखिए आपके क्लास ट्वेल्थ का पहला न्यूमेरिकल है, मैं कैसे सॉल्व करता हूँ, आपको मजा आएगा, ध्यान दीजिएगा। तो कहता है how much time is required, कितना समय लगेगा, required to get a total charge of one coulomb. अगर एक कूलम चार्ज को निकालना है तो कितना समय लगेगा। ओके, यहाँ एक और बात नोट करिएगा, जैसे एक बॉडी है वो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है, वो इलेक्ट्रॉन को अपने में से क्या करता है, रिलीज करता है। तो अगर कोई भी चीज़ अपने में से इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है तो वो बॉडी प्लस चार्ज हो जाती है, एनी। लेकिन अगर कोई बॉडी एक्सेप्ट करता है, रिलीज करे तो प्लस एनी, और अगर एक्सेप्ट करता है तो आप केमिस्ट्री की भाषा में कहते हो ना, वो ऋणी हो जाता है। ऋणी मतलब उसने ले लिया है, इसीलिए माइनस में एनी। रिलीज करता है तो फिर क्या होगा आपका, प्लस में एनी। तो Q equals to plus N E कब, जब रिलीज करे, मैं यहाँ पर पॉइंट भी लिख दे रहा हूँ आर, और ये कब, जब एक्सेप्ट करे। तो इस हिसाब से बच्चा यहाँ पर क्या हो रहा है, रिलीज कर रहा है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं ना कि चार्ज कितना हुआ, तो एन ई के हिसाब से एन आपका है टेन पावर नाइन, ये है आपका one point six ten raise to minus में नाइनटीन, यानी ये चार्ज हो गया one point six into nine minus nineteen, यानी कि आ, कितना बच्चा लोग, माइनस में दस, सही है ना? हाँ, नौ में से उन्नीस चला जाएगा, वो भी माइनस उन्नीस, तो माइनस में टेन कूलम, इतना चार्ज है। अब देखिए इतना चार्ज निकल रहा है एवरी सेकेंड, एवरी सेकेंड, तो हम यहाँ लिखते हैं समय और यहाँ लिखते हैं चार्ज। तो हर एक सेकेंड में हमारा जो चार्ज रिलीज हो रहा है वो है आपका one point six ten power minus में नाइनटीन, करेक्ट। तो वन कूलम चार्ज होने में कितना समय लगेगा, तो आप क्या करेंगे, cross multiplication one divided by one point six into ten power minus में नाइनटीन। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे बच्चा, तो ये हो गया वन अपॉन में सिक्सटीन पॉइंट था, ऊपर पॉइंट काटेंगे तो डिवाइड में टेन होगा ना, तो माइनस नाइनटीन और टेन कितना हो गया, माइनस में ट्वेंटी, ऊपर चला जाएगा तो टेन पावर ट्वेंटी। अब वन अपॉन सिक्सटीन डिवाइड कर लीजिए, तो पॉइंट में ज़ीरो किया, यहाँ पर भी एक ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ एक और ज़ीरो हो जाएगा, सोलह पचासी, सोलह छक्का छियानवे, नाइन्टी सिक्स फोर, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स समथिंग। अब देखना ध्यान से, एक बार आप चाहो तो डिवाइड कर ले सक, कर सकते हो, into ten power twenty. This means I can write six point zero something into ten power, ये पॉइंट को यहाँ शिफ्ट कर रहे हैं, इस तरफ पॉइंट जाता है बच्चा, याद रखिएगा पॉइंट यहाँ शिफ्ट करते हैं तो माइनस जाता है, तो लगभग अट्ठारह सेकेंड इतना मेरा आंसर आ रहा है अगर मेरा कैलकुलेशन सही है तो। हमारे इस वन शॉट वीडियोस के अंदर आपको लेक्चर्स के अंदर कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं बिना कैलकुलेटर के, वो भी मैं सिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने कैसे इसको किया। आप ऐसे ही प्रैक्टिस करिएगा पूरे साल हमारे साथ, चौदह वीडियो आएंगे बच्चा वन शॉट में, पूरा आपका एकदम अच्छे से कवर हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। आपको कहीं कोई ट्यूशन जाने की आवश्यकता नहीं है, कहीं किसी भीड़ में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इमोशनल फूल मत बनिए, यूट्यूब पे बहुत लोग भड़काने वाले लोग हैं बच्चा, और सबसे ज़्यादा तो ज्ञानबाजी करने वाले बहुत लोग हैं, पढ़ाने वाले कम मिलेंगे, ज्ञान देने वाले ज़्यादा, कि how to get the good marks in the last twenty days. उसका इंतजार मत करिए, पढ़िए, आप पढ़ेंगे तभी मार्क्स आएगा, ठीक है। इसी को ईयर में चेंज किया जा सकता है। आ, मैं देख पा रहा हूँ, ये देखिए आया है लगभग six point two five ten raise to nine, ये रहा six point two five into ten raise to nine, one divided by one point six. मैंने थोड़ी सी कुछ यहाँ पर एरर करी हुई है, पावर इतना लंबा कैसे हो सकता है, एक मिनट मैं इसको करेक्ट करता हूँ। सॉरी बच्चा लोग, मैंने गलती क्या करी, यहाँ से लाइट आ रहा है ना तो दिख नहीं रहा है, ब्लैक स्क्रीन है, देखिए यहाँ पर लाइट जाता है, तो ये माइनस टेन था, यहाँ पर माइनस टेन करना चाहिए, है ना, ये माइनस टेन हुआ तो ये माइनस टेन है, राइट। तो ये आपका कितना हो जाएगा, one point six divided by one point sixteen divide by ten, ten ऊपर जाएगा तो ग्यारह हुआ, ये आपका ग्यारह है तो ये आपका नाइन हो जाएगा, zero point zero six into ten raise to nine.
अब मैच कर लीजिए, क्या आया? सिक्स पॉइंट मैंने समथिंग बोला था, दो बार और डिवाइड करते तो ये एग्जैक्ट नंबर आ जाता, बट ये आंसर आपका किसमें है, सेकंड में है। अब इन्होंने क्या करा है, समय को चेंज किया है ईयर में। समय को ईयर में कैसे चेंज करते हैं, तो देखिए एक साल के अंदर 24 घंटे होते हैं, एक साल में 365 डेज होते हैं, ठीक है। एक दिन में 24 घंटा होता है, एक घंटे में 60 मिनट होता है और एक मिनट में 60 सेकंड होता है। तो इससे आपको डिवाइड कर देना है, because one year is equal to इतना सेकंड, तो मेरा आंसर सेकंड में है, मतलब मैं मेरा आने वाला जो आंसर है उसको इससे डिवाइड कर दूंगा, 365 24 एंड then 3600 multiply करने पर, तो 198 ईयर्स हमारा आंसर है। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चंस आपको आएंगे। एनसीईआरटी के किताबों से बहुत सारे न्यूमेरिकल्स इन साल, इस साल के बच्चों के लिए हटाए गए हैं। हमारे पुराने लेक्चर्स आप देखोगे तो उसमें एडिशनल एक्सरसाइज भी सॉल्व आपको मिलेगा, ठीक है। बट आपको जितना आपके एनसीईआरटी में दिया गया है उतना ही आपको करना है। तो ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान दीजिएगा बच्चा। How much positive and negative charge is there in a cup of water? तो एक कप लिया, इसके अंदर पानी है और आपसे बोल रहा है कि इसके अंदर how much positive and negative charge, इसके अंदर कितने पॉजिटिव चार्ज और कितने नेगेटिव चार्ज हैं, यानी कि नंबर ऑफ चार्ज आपसे पूछ रहा है। तो ये हमारा क्वेश्चन हुआ। लेकिन अब यहाँ पर ना एक एजम्पशन है। एजम्पशन क्या है, हमें पानी की मात्रा नहीं पता है, तो एनसीईआरटी ने यहाँ पर आपको एक छूट दे रखा है कि आप पानी के अमाउंट को ले सकते हो आसानी से कितना भी। तो पानी का जो अमाउंट है इन्होंने टेक्स्ट बुक में कितना रखा है, देखिए यहाँ पर 250 ग्राम रखा है, तो हम भी 250 ग्राम लेकर के चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप 100 ग्राम लेकर के भी चल सकते हो, बट पानी का अमाउंट यहाँ दिया नहीं तो we have a छूट है ना कि हम ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर मान लिया कितना अमाउंट ऑफ वाटर। देखिए बिल्कुल ऐसे ही आप लिखेंगे जब आप एग्जाम में जा रहे हैं तो ये एग्जामिनर को अच्छा लगता है, सारे पॉइंट्स को नोट डाउन किया हुआ हो तो। तो 250 ग्राम, 250 ग्राम हमने पानी की मात्रा ले ली। अब मुझे पता है कि अगर एक एटम होता है, एक एटम, तो उस पे जो चार्ज होता है वो एन ई के बराबर होता है। We have the formula from the quantization of the charge. But हमें ये नहीं पता है बच्चा कि इस 250 ग्राम के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स हैं पानी के। Are you getting my point? पहले समझिए PHYSICS के क्वेश्चंस को डील कैसे करते हैं। ठीक है, हमें पता चल गया कि चार्ज निकालने का तरीका है क्यू बराबर एन ई। अरे बट वो क्यू बराबर एन ई किसी एक बॉडी के लिए होता है, किसी एक एटम के लिए होता है, बट यहाँ तो ये नहीं पता कि कितने एटम्स हैं 250 ग्राम में। तो यहाँ थोड़ी सी केमिस्ट्री और थोड़ा सा PHYSICS का मिक्सचर है इलेवेंथ क्लास का। केटीजी नाम का एक चैप्टर था जहां पर आपने नंबर ऑफ मोल का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा बच्चा, नहीं पढ़ा है तो यहाँ मैं बता रहा हूँ मोल कैसे निकालते हैं। तो मोल निकालने का तरीका है एम अपॉन एम नॉट या फिर एन अपॉन में एन ए। बच्चा ये एम का मतलब क्या होता है? मास। ये एम ओ का मतलब है मॉलिक्यूलर मास, ये एन का मतलब है नंबर्स ऑफ मॉलिक्यूल्स और ये है एवोगाड्रो नंबर। जैसे मैं कहूँ कि 10 ग्राम ऑक्सीजन में कितना मोल है, तो आप क्या करते हो 10 डिवाइड बाई 16 ऑक्सीजन के लिए, या नाइट्रोजन है तो 14। लेकिन अगर मैं कहता हूं कि मेरे पास 700 मॉलिक्यूल्स हैं नाइट्रोजन के, तो मोल बताओ, तो 700 डिवाइड बाई एन ए, और एन ए की वैल्यू कितनी होती है 6.023 10 पावर 23। तो मुझे तो यहाँ पर ये पता है और मुझे एन चाहिए, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो हम यहाँ लिखेंगे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना हो गया, तो ये आपका हो गया एम एन ए अपॉन में एम नॉट। अच्छा बच्चा मेरे पास एम भी है 250 ग्राम, एम नॉट भी है, पानी का कितना होता है एच टू ओ, तो मॉलिक्यूलर वेट या फिर आप इसे मास भी कह दीजिए, तो एच टू ओ है, बोलो कितना बच्चा, हाइड्रोजन का 2, ऑक्सीजन का 16, यानी 18 ग्राम पर मोल। पहली बार देखने वाले बच्चों को भी मजा आ जाएगा। तो ये आपका हो गया एम नॉट का वैल्यू, एम आपका 250, एन ए 6.023 10 पावर 23, ये सारी वैल्यू आप लास्ट में रख लेंगे, 6.023 10 पावर 23 पर मोल, मोल मोल सब कट जाएगा। अब बात करते हैं कि हमें मॉलिक्यूल्स तो मिल गया यार, लेकिन एक मॉलिक्यूल में कितना चार्ज है, समझना बहुत ध्यान से। एक मॉलिक्यूल ऑफ पानी एच टू ओ में कितने चार्जेस हैं, 10 प्रोटॉन और 10 इलेक्ट्रॉन। ये तो पता होगा ना कि नंबर ऑफ प्रोटॉन से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होता है न्यूट्रल एटम के अंदर, तो एच टू ओ यहाँ पर न्यूट्रल ही है। तो हाइड्रोजन के 2 और ऑक्सीजन के 8, यानी कितने हो गए, 10 लोग हैं। तो आपका जो एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल है उसमें 10 चार्ज है, तो एक मॉलिक्यूल में 10 चार्ज, ऐसे टोटल मॉलिक्यूल्स कितने हैं, तो उनका टोटल चार्ज कैसे निकालेंगे, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसीलिए हम जो नेट चार्ज आएगा, ध्यान से समझना बच्चा, as per the formula N E के बराबर, तो ई तो आपका फिक्स है 1.6 टेन रेस टू माइनस में 19, और ये एन की जगह पर 10 लोग हैं और एक मॉलिक्यूल्स, एक मॉलिक्यूल्स पे इतने चार्ज हैं और ऐसे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इतना है, तो एम एन ए अपॉन में एम नॉट। इसे अगर आप टेक्स्ट बुक में देखेंगे ट्रस्ट मी आपके प्राण निकल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सारी वैल्यू हमने रख दी है, राइट बच्चा। तो अब यहाँ पर आपको एम 250 ग्राम रखना है, N A six point zero two three ten power twenty three रखना है, एम नॉट रखना है one point six ten to minus nineteen, सारी वैल्यू को आप रख लीजिए और इसको कैलकुलेट करिए बच्चा, समय आपका बचेगा, इसीलिए मैं यहाँ पर कैलकुलेशन वाला हिस्सा जो है आपको छोड़ रहा हूँ। यहाँ पर जहाँ जरूरत पड़ेगा मैं बताते हुए रहूँगा, तो आपका आंसर निकल आएगा one point three four ten power seven coulomb, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल हो गए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे कूलम्स लॉ की। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है बच्चा। ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, गारंटेड है। ये आपको नीट में, जेई में, आप जिसकी भी तैयारी कर रहे हो यहाँ से सवाल पूछेगा। सीबीएसई बोर्ड में, इवन आप स्टेट बोर्ड में हो, यूपी बोर्ड में हो, बिहार बोर्ड में हो, कहीं पर भी हो, कूलम्स लॉ से सवाल पक्का आता है और बहुत आसान होता है। अगर आपने ग्रेविटेशन चैप्टर पढ़ा है इलेवेंथ में, बहुत सारे बच्चे ऐसे ही मिलते हैं जिनकी इलेवेंथ की PHYSICS वीक हो जाती है। बाबा SSP मिले नहीं थे ना, इसीलिए अब मिल गए ना बच्चा लोग। लव यू ऑल मेरे प्यारे बच्चे, <laughs> ठीक है, इस वजह से ऐसा होता है। ठीक है यार, कोई नहीं, सर अपनी तारीफ खुद ही कर रहे हो, ऐसा नहीं बच्चा, बहुत सारे बच्चे प्यार करते हैं, उस प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much for that. And हर साल हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को पढ़ाते हैं और ये शायद हो पाता है इसी वजह से क्योंकि आप सबका प्यार इतना मिलता है। तो यार आपके बगैर मैं कुछ भी नहीं हूँ, ठीक है। तो जस्ट अ फन, ठीक है, बाबा SSP, लेकिन आपके लिए करते बहुत कुछ है बच्चा लोग। आइए कूलम्स लॉ को डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास में दो पॉइंट चार्ज Q1 और Q2 ऐसा मान लिया हमने, इनके बीच में एक सेपरेशन है आर डिस्टेंस का। ये कंडीशन याद रखिएगा, charges should be point, point charge होने चाहिए, मतलब बहुत छोटे होने चाहिए और उनके बीच में सेपरेशन होना चाहिए। पॉइंट चार्ज की एक और सबसे खास बात होती है कि पॉइंट चार्ज किसे कहते हैं, किसी भी बॉडी का साइज दो बॉडी के बीच के डिस्टेंस के कंपेयर में बहुत छोटा हो उसे हम पॉइंट चार्ज कहते हैं। मतलब अगर मान लो ये एक सेंटीमीटर है और ये माइक्रो लेवल का है तो माइक्रो टेन पावर माइनस सिक्स और ये ten raise to minus two है, भाई बहुत छोटा हो गया, समझ गए, तो उसे हम पॉइंट चार्ज कहते हैं, बहुत छोटा। तो पॉइंट चार्ज हो गया। तो इनके बीच में लगने वाला जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है that is directly proportional to the charges and inversely proportional to the square of distance between them. अब इसी को मैं लैंग्वेज में जो बोल रहा हूँ उसको ऐसे लिख लिया, बट एग्जाम में जब ये आता है लिखने के लिए भी आता है, न्यूमेरिकल्स भी आते हैं इसके, तो लिखेंगे कैसे हम उसको ध्यान से सुनिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स या Coulombian force between the two charges is directly proportional to product यानी multiplication of the charges and inversely proportional to the square of distance between them. So we have F proportional to Q1 Q2 by R square. इस प्रोपोर्शनैलिटी को जब हम हटाते हैं मैथ्स के हिसाब से कुछ ना कुछ कांस्टेंट टर्म आता है, ये आ गया आपका K। यहाँ पे ये जो K है बच्चा, इसको हम कूलम्स कांस्टेंट कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, कूलम्स कांस्टेंट कहते हैं। और इसकी वैल्यू फिक्स होती है और इसकी वैल्यू होती है nine into ten power nine. इसका यूनिट क्या होता है, तो न्यूटन, देखिए आर का स्क्वायर मीटर का स्क्वायर अपॉन कूलम का स्क्वायर। कई बार आपसे डायमेंशन फार्मूला पूछ लिया जाता है, तो अभी हम डायमेंशन फार्मूला भी निकाल लेते हैं। बट डोंट यू थिंक बच्चा that this is very similar to F equals to G M one M two by R square? Not very similar to, it is totally like F बराबर G M one M two by R square. बस instead of K we, we had G, instead of charges we had masses. तो दो मासेस के बीच में जो फोर्स लगता था ग्रेविटेशन फोर्स है। एक और डिफरेंस होता है ग्रेविटेशन फोर्स का कि वो कभी भी रिपल्सिव नहीं होता, वो हमेशा अट्रैक्टिव होता है। यूनिवर्स में हर जगह पर एक जैसा लगता है, मीडियम का कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मीडियम का फर्क लाएगा। अभी हम इसे किसी मीडियम में ले जाएंगे तो इट विल बी चेंज्ड।
बड़ी बातें याद रखिए। तो चलिए ये हो गया आपका Coulomb's law, F equals to K Q Q two by R square. But अगर ये वैक्यूम में है बच्चा लोग तो ये फॉर्मूला लगता है। अगर इन्हीं चार्ज पार्टिकल्स को मैं किसी मीडियम में लेके चला जाऊं, मीडियम में लेके जाने का मतलब है वो मीडियम का कुछ कांस्टेंट होगा जिसे डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहते हैं। अभी आप ये डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वर्ड दिमाग में रखो, सेकेंड चैप्टर में हम और बहुत डिटेल में जाएंगे, लेकिन आप अभी ऐसा समझिए कि दुनिया में हर एक चीज़ का कुछ एक वैल्यू होता है, वो कितना अपने में से चार्जेस को इजीली पास करता है, कौन कितना अच्छा कंडक्ट कर सकता है, कौन कितना अच्छा कंडक्ट नहीं कर सकता। जैसे मैं बोलूँ कंडक्टर बहुत अच्छा कंडक्ट करेगा इलेक्ट्रिसिटी को, कॉपर, बट मैं कहूँ ग्लास रॉड तो नहीं करेगा। तो बेस्ड ऑन इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो आपको ये याद रखना है कि डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की जो वैल्यू है, because it's a constant, तो कांस्टेंट का कोई यूनिट नहीं होता, बट वैल्यू होती है। ये इसकी वैल्यू हमें ये बताती है कि ये मटेरियल कितना अच्छा है कितना बुरा है फॉर द कंडक्टिविटी। समझ गए? अभी इतना याद रखिए, धीरे धीरे आप सीखोगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कि इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड सब आपस में मिले होते हैं, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होता है। पर अभी हमें याद रखना है कि मैं अगर कोई भी मीडियम की बात कर रहा हूँ तो उस मीडियम की जरूर कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, उसे हम डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहते हैं। जैसे मान लीजिए पानी में लेके चला गया मैं इसे, रैदर देन वैक्यूम, मैं पानी में लेके गया चार्ज पार्टिकल को, उस पानी का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, तो फॉर्मूला क्या होगा? अच्छा बच्चा, ये जो के है ना, ये के का जो एक वैल्यू होता है वो इस तरह से लिखा जाता है। हालांकि आया है nine into ten to nine, but ये nine into ten to nine आता है इस वैल्यू से, one upon four pi epsilon naught. यहाँ पे ये जो एप्सिलॉन नॉट है बच्चा, इसका नाम है permittivity of free space. Sir बड़ा अजीब है ये, तो अजीब नहीं है, फील करवाता हूँ। दसवीं कक्षा के अंदर आपने एक चीज पढ़ा होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ग्लास, एयर, है ना। ग्लास और एयर में से किस में लाइट इजीली पास हो जाएगा? एयर, ग्लास से कम। क्यों? क्योंकि एयर की प्रॉपर्टी ही ऐसी है कि particles are very far from each other, जबकि ग्लास में particles are very close to each other. That is said to be the denser medium and rarer medium. तो किसी भी मीडियम की डेंसिटी कितनी रेयर है, कितनी डेंस है, ये बताती है एक PHYSICS की quantity, that is called refractive index. In a very same प्यारे बच्चा, epsilon naught will tell you कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना अच्छा कंडक्ट कर सकता है, कितना बैड कर सकता है। सिंपल दिमाग में याद रखना, अभी सब ये मिक्स हो जाएगा। जैसे आज एप्सिलॉन नॉट आ रहा है, ऐसे आपको मिलेगा mu naught, that will tell you the value of permi-, permeability of the free space. This is permittivity, it's a technical word. तो permittivity of free space represent करते हैं एप्सिलॉन नॉट से, ई नॉट से। इसका मतलब इतना ही होता है जैसे कि एक प्रॉपर्टी है जो हमें ये बताती है कि यार ये जो है मीडियम, ये वैक्यूम के लिए है जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी इजीली फ्लो हो पा रही है, sorry electric field easily pass out हो रहा है या नहीं हो रहा है, ऐसा जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें वैल्यू बताता है। फील आया? गुड।
तो इसकी वैल्यू भी कुछ होगी तभी तो के निकला होगा। तो एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू होती है वो 8.85 10 माइनस ट्वेल्व ये एग्जैक्ट वैल्यू होता है, लेकिन कभी-कभी अपनी सरलता के लिए इसे लोग nine into ten raise to minus twelve भी लेते हैं कंपटीशन वाले एग्जाम में। इसका यूनिट देखिए newton metre square upon coulomb square है और इसका हो गया कूलम स्क्वायर पर न्यूटन मीटर का स्क्वायर। इसका डायमेंशन फॉर्मूला बच्चा लोग आप लोगों को कमेंट करके बताना है। वेरी इजी, न्यूटन का होता है M one L one T minus two, coulomb का ए वन टी वन और एम का एल टू। इतनी हेल्प कर दी हूँ, आंसर बताइए कमेंट करके, ठीक है। ये हो गया। तो जब मैं ये रखूंगा तो मुझे के मिल जाएगा, बट क्योंकि ये एक मीडियम में है तो इसके लिए जो हमारे फोर्स का इक्वेशन होगा वो होगा आपका K Q one Q two upon R square. Instead of K I am gonna write Q one Q two upon four pi epsilon and then R square. Now see the difference. यहां ये जो के है बच्चा, उस के को तोड़ के मैं लिख रहा हूं four pi epsilon naught, because K is one upon four pi epsilon naught. तो मैं यहां पर के को हटाया तो लिखा four pi epsilon naught, but जैसे ही मीडियम में आ जाते हैं तो यही एप्सिलॉन नॉट की जगह एप्सिलॉन हो जाता है। So are you getting this point, the difference between epsilon naught and epsilon? Yes, try to understand. Epsilon का मतलब हुआ permittivity of medium and epsilon naught का मतलब है permittivity of the free space, यानी एक फ्री स्पेस है और बाकी सब मीडियम्स है। तो फ्री स्पेस की फिक्स वैल्यू और मीडियम्स की अलग अलग वैल्यू, इन दोनों के रेशियो से ही के निकलता है। अब ध्यान से देखिए, अगर मैं इसे इक्वेशन वन कहूं और इसे टू कहूं और दोनों को डिवाइड कर दूं, equation one divide by equation two, तो देखिए क्या कटेगा, सब कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्यू वन क्यू टू है, यहाँ क्यू वन क्यू टू है, फोर पाई है, फोर पाई है, आर स्क्वायर आर स्क्वायर सब कट गया। तो ये आता है एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, इसी को एप्सिलॉन आर कहते हैं और यही आपका कैपिटल के होता है। Which capital K? This one? No, this is small K, Coulomb's constant, this is capital K, dielectric constant. यहाँ से एमसीक्यूज आते हैं आपके सीबीएसई बोर्ड में। कैसे एमसीक्यूज आते हैं ध्यान से सुनना। हवा में चार्ज पार्टिकल था, फोर्स लग रहा था दस न्यूटन, किसी मीडियम में गया जिसका कांस्टेंट के है, बताओ कितना फोर्स लगेगा। ये इक्वेशन यूज करो। हवा में दस था, एफ एम निकालना है, के आपका दो है, तो दस बटे दो पाँच, या मैंने इसे पाँच बोला तो दस बटे पाँच answer is दो। What is epsilon? Permittivity of medium. What is epsilon naught? Permittivity of free space. What is epsilon R? Relative permittivity. What is capital K? Dielectric constant. So it is wonderful presentation of Coulomb's law. इससे बेहतर आपको कहीं नहीं मिल सकता बच्चा। कहीं ऐसा हो सकता है बहुत डिटेल में आप लोगों को लेके जाएं लेके जाएं, लेकिन आप डर जाओगे। बेस्ट डिटेल वीडियो है बच्चा लोग ये, ट्रस्ट मी, क्रिस्पी मैनर में बेस्ट तरीके से। पूरा आपके एनसीईआरटी में पेज, पेज नंबर छः पर मिलेगा, उससे बेहतर आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। चलिए, तो अब ये हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब सवाल देखते हैं।
Coulomb's law for electrostatic force between the two point charges, दो point charges, and the Newton's law for gravitation force between the two stationary point masses, both have inverse square dependence. Inverse square dependence मतलब कि उसमें, uh, divide by r square लग रहा है, two stationary inverse square between the charges and the masses respectively. पहले सवाल पूछता है compare the strength of this force by determining the ratio of their magnitudes for an electron and for a proton. मतलब कि आपके पास में एक इलेक्ट्रॉन है और एक आपके पास में proton. It's a very simple calculation और कुछ नहीं है, आपने करना है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। ये पार्ट वन है और ये पार्ट टू, और इसका आंसर कमेंट करना। For two protons, second we have proton and proton. तो आपको बोलता है कि अच्छा पहले में तो ये कंपैरिजन हो गया, फिर बोलता है estimate the acceleration of electron and proton due to the electrical force. ठीक है, इसमें पार्ट बी भी है, पार्ट ए के दो क्वेश्चन है, हम पार्ट बी पे चर्चा करेंगे, बट पहले इस पर आते हैं। It's very easy. सबसे पहले आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स निकालो। क्या होता है फॉर्मूला? के Q one Q two, electron और प्रोटॉन पे चार्ज सेम होता है, ई स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर। और ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो G M E M P upon में आर स्क्वायर। अब यहाँ पर मुझे इनका रेशियो लेना है ताकि पता चल जाए कि ratio F E upon F G zero point something आए तो एफ जी बड़ा है, अगर वन पॉइंट समथिंग कुछ आता है तो एफ ई बड़ा है। की की value nine into ten to nine, one point six ten to minus nineteen, R का कोई वैल्यू नहीं है, रखोगे तो डिवाइड ही हो जाएगा, कट जाएगा, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा। G constant one point six into ten to minus twenty seven, eleven sorry. अच्छा, प्रोटॉन प्रोटॉन में भी सेम यही होगा बच्चा लोग, जो आपका एफ ई है वो एज इट इज रहेगा, के ई स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर, और जो आपका एफ एम है वो आपका जी एम पी का स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर हो जाएगा। करेक्ट, इनका भी रेशियो ले लीजिए। बी वाले पार्ट में क्या बोलता है, ध्यान से सुनना, estimate the acceleration of electron and proton due to the electric force of their mutual attraction when they are one angstrom apart from each other. वाह, ये बढ़िया क्वेश्चन हुआ, ये तो सिर्फ एक लॉजिक प्रूफ कर रहा है। तो इनके बीच में पहले फोर्स निकाल लो, के one point six ten raise to minus nineteen का स्क्वायर, ठीक है, डिवाइडेड बाई डिस्टेंस कितना है, one angstrom, ten raise to minus ten का स्क्वायर करोगे तो माइनस ट्वेंटी, करेक्ट बच्चा। और इनके बीच में ये फोर्स हमारा निकल जाएगा, कुछ वैल्यू यहाँ पर आएगा, तो बोलता है एक्सीलरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो पापा बराबर क्या होता है, मम्मी, मास इनटू एक्सीलरेशन, तो M E A E is equal to this, and then from that A E is equal to जो आपका डिवाइड करने पर आया, divide by mass of electron, mass of electron nine point ten to minus thirty one K G. समझ गए? तो बस अब इन्हें कैलकुलेट करना है बच्चा, आसानी से आप इन्हें कैलकुलेट कर लीजिए। अगले पेजेस पर सब कुछ दे रखा है, two point four ten S to thirty, thirty nine है, टेन एस टू थर्टी सिक्स से थोड़ा ब्लर दिख रहा है, बट टेक्स्ट बुक से भी आप इसे जा करके देख सकते हैं। समझ पड़ गया?
चलो तो आगे बढ़ते हैं। ये बी वाला पार्ट जो मैंने आपको बताया, पहले इन्होंने फोर्स निकाला और फिर एफ बराबर एम ए करके इन्होंने इसका एक्सीलरेशन भी निकाल रखा है और एक्सीलरेशन आ रहा है 1.4 ten raise to nineteen metre per second का स्क्वायर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं 1.4। बट 1.4 को करने से पहले हमें एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट आपको सिखाना है और वो कॉन्सेप्ट आपके नीट में जेई में आता है, जो कि आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में नहीं है, एग्जाम्पल में है, टेक्स्ट बुक में एक्सप्लेनेशन कहीं नहीं है बट एग्जाम्पल में है। तो पहले आप एक्सप्लेनेशन देख लीजिए, उसके बाद हम चलते हैं। ये एक बॉडी है, ये एक दूसरी बॉडी है। एक बॉडी ए पर एक चार्ज है 30 कूलम चार्ज, और बॉडी बी पर चार्ज 0 कूलम है। इसे आप चार्ज कहेंगे और इसे आप न्यूट्रल कहेंगे, ठीक है। ये चार्ज है और ये आपका न्यूट्रल है। अगर मैं कहूँ कि मैं ए को बी के पास लेके आया और फिर उसको सेपरेट कर दिया या उसको टच कराया, पास लेके आया, सेपरेट कर दिया, उसको टच कराया, तो because of induction, induction की वजह से, एक, एक वर्ड होता है इंडक्शन। इंडक्शन पहले टॉपिक था आपके आज के एक साल पहले एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक से उसे हटाया गया है। उसको इतनी खास जरूरत नहीं होती because उससे सिर्फ न्यूमेरिकल होता है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार एक चीज़ क्या है। बट उसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ, वो अभी भी था बट उसको नाम नहीं दिया गया। जैसे ये एक बॉडी है, ये न्यूट्रल था, न्यूट्रल है मतलब इसमें प्लस माइनस है। अब एक रॉड को लेके आओ जो माइनस है, तो वो माइनस क्या करेगा बच्चा, प्लस को खींच लेगा, तो सारे प्लस एक सरफेस पर, सारे माइनस यहाँ, बट अभी भी ये बॉडी न्यूट्रल है। अब आप अर्थिंग कर दीजिए, अर्थिंग मतलब धरती माता में सारे इलेक्ट्रॉन्स चले जाएंगे, ये मैंने आपको एग्जांपल दिया था चम्मच वाला। तो अब यहाँ पर से ये हटा दो, तो अब ये बॉडी पूरी तरह से क्या हो गई, चार्ज हो गई। आपने बिना टच किए हुए इस बॉडी के ऊपर चार्ज को इंड्यूस कर दिया, इसे इंडक्शन कहते हैं, चार्जिंग बाय इंडक्शन। एक होता है बॉडी को फिजिकली कनेक्ट कर दो, चार्जिंग बाय कंडक्शन, और एक होता है बॉडी को फ्रिक्शन के थ्रू कराओ, जो कि आपके टेक्स्ट बुक में था। फ्रिक्शन में क्या होता है, एनर्जी, हीट एनर्जी मिलती है, लास्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन छटक करके निकल जाते हैं, जैसे हम कहते हैं charging by friction. So there are different methods of charging of the body, three types है, नोट डाउन कर लीजिए, काम आएगा आपकी। Induction, conduction and friction. Induction में बिना टच किए होता है, कंडक्शन में टच करके करते हैं, जैसे कि आपके मोबाइल फोन का चार्ज हो रहा है, कंडक्शन। और एक होता है फ्रिक्शन, जिसमें बॉडी को रब करते हैं, ठीक है। तो होता क्या है बच्चा कि जब इसको पास लाके अलग करते हैं तो दोनों पर चार्ज डिवाइड हो जाता है। ये आपका 15 कूलम है, ये आपका 15 कूलम है, राइट। एग्जैक्टली हाफ होता है, ये रूल है। और इसका जो फॉर्मूला है वो होता है sum of the charge divided by number of body, sum of the charges divided by number of the body. तो सम ऑफ द चार्जेस कितना है, Q one plus Q two, number of body involve कितनी है दो, तो एक था आपका तीस प्लस जीरो बाई टू यानी कितना आ गया पंद्रह, पंद्रह कूलम आंसर हो गया। इसलिए यहाँ पर याद रखना नंबर ऑफ बॉडी जरूरी क्यों है, क्योंकि अगर मैं कहता एक बॉडी है जिस पर दस कूलम है, दूसरी बॉडी है जिस पर बीस कूलम है, तीसरी न्यूट्रल है, तीनों को आपस में लाए सेपरेट कर दिए, मतलब पास में ला करके सेपरेट कर दिए, तो बताइए आफ्टर सेपरेशन पे कितना चार्ज हुआ। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे पंद्रह पंद्रह, that is wrong answer. Ten plus twenty plus zero divide by three, because there are three body involve, तो आंसर कितना हुआ टेन टेन। समझ गए? इसीलिए बच्चा ये याद रखना, ये आपके नीट में, आपके जेई में, आपके सीबीएसई एमसीक्यूज में हर जगह पर काम आ जाएगा, इन एवरीवेयर, हर जगह में। ठीक है, ये फॉर्मूले से चीज़ें बहुत आसान बनेगी। अब हम वन पॉइंट फोर को डील करेंगे जो हम बहुत आसानी से कर पाएंगे। इस सवाल को देखिए ध्यान से, कहता है, पहले थोड़ा पानी पी लेते हैं। चलिए बच्चा, almost one hour but best content है ये। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं, एक चार्ज मेटालिक स्फीयर है A suspended by nylon thread. काफी बड़ा बट सवाल बहुत प्यारा है, ध्यान से सुनना। नायलॉन थ्रेड से लटकाया हुआ है, एक चार्ज स्फीयर है ए। आई होप आपको दिख रहा होगा, मैं इसे काला काला कर देता हूँ थोड़ा, ढिचकिया हूँ। तो ये आपका एक नायलॉन थ्रेड ए लटकाया हुआ है। उसके बाद कहते हैं another charge metallic sphere B held by insulating handle. तो ये एक हैंडल है, इंसुलेट इसलिए किया है क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो क्या होंगे, चार्ज ट्रांसफर हो जाएंगे। ये आपका बी है, बराबर। फिर कहता है brought close to A such that the distance between there is the ten centimetre, इनके बीच का जो डिस्टेंस है दस सेंटीमीटर, ऐसा पास में लेकर आया। फिर कहता है the resulting repulsion of A is noted, इनके बीच में कुछ रिपल्सिव फोर्स लगा। अब हमें नहीं पता बच्चा इनमें चार्ज कितना है। Charge metallic sphere A suspended by nylon thread another charged, तो अभी इसमें पता नहीं है चार्ज कितना था, हम क्यू वन और क्यू टू मान लेते हैं। तो अब इनके बीच में कुछ फोर्स लगा और वो फोर्स हो गया आपका K Q one Q two upon R square, equation number one. फिर कहता है कि the resulting repulsion of is noted, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, फिर ब्रैकेट में लिखा है for example by shining a beam of light measuring the deflection of its shadow on a screen, मतलब थोड़ा बहुत इसके ऊपर ऐसा डिफ्लेक्शन कुछ हुआ, इसकी परछाई किसी जगह पर ली गई पेपर पर और देखा गया कि थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हुआ, उनके बीच में कुछ रिपल्सिव फोर्स लगा है। Sphere A and B are touched by a uncharged C and D. अब देखो ए को सी के पास लेके आए, अभी अभी हमने देखा क्या कि अगर मैं किसी अनचार्ज को किसी चार्ज बॉडी के पास लेके आऊंगा तो सम ऑफ द चार्जेस, इस पे था क्यू वन, दूसरे पर है प्लस जीरो डिवाइड बाई टू, तो अब ए पे भी क्यू वन बाई टू हो गया और सी पे भी क्यू वन बाई टू हो गया। इसी तरह से यहाँ कह रहा है कि बी को डी के पास लेके आओ, तो बी पे अब आपका क्यू टू बाई टू हो जाएगा और इस पे भी क्यू टू बाई टू होगा, as per the formula of that induction which was sum of the charges divide by number of body.
Now the last part of the question. अब कहता है कि C and D are removed, C और डी को हटा दिया गया है। A and B are brought closer to A to distance of 5 centimetre. दोनों के बीच में डिस्टेंस को देखिए, पहले 10 था, अब डिस्टेंस कितना कर दिया, 5 सेंटीमीटर। तो अब बताना है कि नया चार्ज क्या होगा। ये आधा कर दिया डिस्टेंस, तो मान लो नया जो चार्ज, नया फोर्स हुआ, सॉरी नया जो force not charge, that is gonna be K, A पर है Q one by two, the final charge on A was Q one by two, final charge on B was Q two by two, तो ये है आपका Q two by two divide by distance 10 से आधा हुआ तो R square by two, R by two, तो ये आर स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा, है ना। Instead of R square I am taking R as R by two का स्क्वायर है, that is R square by four. फिर से समझ लीजिए, बायो वाले स्टूडेंट्स को थोड़ा लोचा हो जाता है। तो R as R by two which is R by two का square, so R square by four, तो फोर ऊपर चला जाएगा, four K Q one Q two divided by R square, और ये टू इंटू टू तो थे ही, कट गया। तो आप देखिए क्या इनके बीच में कोई भी तरह का परिवर्तन आया। इक्वेशन 2 देखिए, sorry not F M, it's F dash. तो from equation 1 and 2 we can say that both the forces are same, there is no change. तो बस ऐसे कूलम्स लॉ के क्वेश्चंस आते हैं। अब यही क्वेश्चन में मैं ऐसा कर सकता था, सी और डी का पूछता या इनके बीच का डिस्टेंस कुछ चेंज कर देता, तीन बॉडी लाता, क्या फ़र्क पड़ता है। हमारे पास कॉन्सेप्ट है कि sum of the charges divide by number of body and we can easily solve the question. Clear? ठीक है, चलिए बच्चा आगे बढ़ते हैं। सॉल्यूशन भी मिल जाएगा इस पीडीएफ में, हमने जो लिखा है वो भी और जो यहाँ पर आप देख रहे हैं वो भी। एनसीईआरटी के अगले पेज पर चलते हैं, 11वां पेज है, बहुत अच्छा टॉपिक है, forces between the multiple charges. इसे सुपरपोजिशन लॉ भी कहा जाता है नीट और जेई की भाषा में। ठीक है, अब इसको आसान भाषा में समझाता हूँ। मल्टीपल चार्जेस के बीच में लगने वाला फोर्स, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हमारे पास एक चार्ज है Q1, यहाँ एक चार्ज है Q2 और यहाँ एक चार्ज है Q3। तो अब इनके में मल्टीपल चार्जेस है तो इनके बीच में फोर्स लगेगा। अभी तक हमने जो फॉर्मूला देखा वो K Q one Q two by R square था, लेकिन यहाँ मल्टीपल चार्ज है। तो जैसे मान लो मैंने Q2 को पकड़ा, तो इस Q2 पे Q1 भी फोर्स लगाएगा और Q3 भी फोर्स लगाएगा। इसे कोई सुपरपोजिशन प्रिंसिपल कहा जाता है। इलेवेंथ में भी आया होगा सुपरपोजिशन वेव्स के चैप्टर में। इसका मतलब क्या है वो समझिए। जैसे एक क्लासरूम है, उसमें शैतान चार पांच बच्चे हैं, किसी एक बच्चे को एक बच्चा मार रहा है तो बोलेंगे अभी भाई तू अकेले क्यों मार रहा है, हम भी मिलके मारेंगे। जब तक प्रिंसिपल और टीचर्स नहीं आ जाते, अक्सर ये ब्रेक में होता है, रिसेस में होता है ना, आपने भी एक्सपीरियंस करा होगा। In a very same way it also happens, nature हर जगह होता है, तो it also happens in the multiple charges. So when we, whenever we are focusing on one charge, then the resultant force on one charge is always equal to the vector sum of all the forces by the remaining charges. गजब की अंग्रेजी सर, खतरनाक लाइन था, हिंदी में समझते हैं इसको। सिस्टम ऑफ चार्जेस में किसी भी एक चार्ज पे लगने वाला जो फोर्स होता है वो बाकी बचे हुए सभी फोर्सेस के वेक्टर सम के बराबर होता है। स्टेटमेंट बोला, इसको अच्छे से लिख लीजिएगा, किताब में भी दिया है, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा और इसको डीप में ले चलते हैं मैथमेटिकली। सेकंड पे लगने वाला जो फोर्स है वो आपका है एफ वन टू प्लस में एफ वन थ्री, सॉरी गलत है, F two one plus F two three. बच्चा यहाँ पे ये जो एफ टू वन है इसे पढ़ते हैं फोर्स ऑन टू बाई वन। बहुत इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखना तभी आपके न्यूमेरिकल्स बनेंगे। इसे पढ़ेंगे फोर्स ऑन टू बाई थ्री, मतलब तीन के थ्रू दो पे और एक के थ्रू दो पे लगने वाला फोर्स, और साथ साथ में वेक्टर सम भी बोला है, तो वेक्टर सम अब यहां आ गया। इसीलिए कूलम्स लॉ का वेक्टर फॉर्मेट जानना बहुत जरूरी है। Coulomb's law of vector form, sorry vector form of Coulomb's law. जैसे हम कहते हैं F equals to G M one M two by R square, eleventh में भी था थोड़ा सा, अगर नहीं पता है तो अब जान जाओगे, सुन लो ध्यान से। तो आप लिखते थे F equals to G M one M two upon R square, और जब आप वेक्टर की बात करते हो तो यहाँ ऊपर एक तीर लगाते हो, और तीर लगाने के बाद G M one M two upon R square के बाद यहाँ आर कैप आ जाता है। चलो बच्चा बताओ, वीडियो को रोक के आर कैप क्या है, कमेंट करो। I hope आपने कमेंट किया होगा, प्लीज़ करिए, ठीक है। अच्छा लगता है, अप्रिशिएट होने का मन कर, अप्रिशिएट करने का मन करता है फिर, क्योंकि हम इतनी मेहनत करते हैं, आप इतना करते हो तो अच्छा लगता है। मैक्सिमम कमेंट करो। आर कैप यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर क्या है? वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड। तो जैसे ही वेक्टर आता है ना तो यहाँ कैप आ जाता है। उसी तरह से जब हम लिखते हैं एफ टू वन तो इसका मतलब होता है बच्चा K Q two Q one upon R two one का स्क्वायर और आर टू वन कैप। फिर से देखिए, फोर्स ऑन टू बाई वन का वेक्टर फॉर्मेट है K Q two Q one R two one cap upon R two one का स्क्वायर। मैं बिना वेक्टर के भी क्वेश्चंस को सॉल्व करके बताऊंगा, लेकिन ये थियरी है, थियरी लिखने को आ जाती है तो आपको ऐसे ही लिखना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। हियर यहाँ पे ये जो आर टू वन का कैप है उसका मतलब है फोर्स ऑन टू ना, तो दो पर फोर्स लग रहा है तो उसका पोजीशन वेक्टर पहले लिखिए and then mod of R two minus में R one. I repeat my sentence, what is the meaning of F two one? Force on two, दो पे एक के थ्रू जिस पर फोर्स लगता है उसके पोजीशन वेक्टर में से ही माइनस करिए। शब्द को याद रखिए, आपको magnetic magnetic effect of electric current में भी काम आएगा, सेकंड चैप्टर में भी काम आएगा, इनफैक्ट जहां जहां पोजीशन वेक्टर के कॉन्सेप्ट आएंगे हर जगह काम आएगा। जब भी कैप लगता है एक पर दूसरे की वजह से तो हमेशा जिस पर लगता है उसके पोजीशन वेक्टर में से माइनस करिए। इट्स अ रूल इलेवेंथ में है। तो सेकंड पर लग रहा है तो सेकंड के पोजीशन वेक्टर, आप इसे ऐसे भी याद रख सकते हो कि दो पर है दो पहले है तो दो पहले लिखूंगा। और ये चीज़ क्या है, ये है मैग्नीट्यूड, नीचे तो मैग्नीट्यूड ही रहता है, और ये भी क्या है, मैग्नीट्यूड ही है। तो भाई जब दोनों ही मैग्नीट्यूड है उसका मतलब सब सेम है, मतलब ये नीचे वाला और ये डिनोमिनेटर सेम हुआ। तो जो final equation of F two one vector आएगा वो होगा के क्यू वन क्यू टू, पहले लिख दो क्यू टू, क्यू वन क्या फर्क पड़ता है, अपॉन में R two minus R one mod का cube and then R two minus में R one. This is the equation जो आपको एकदम अच्छे से याद रखना है। किसी भी वेक्टर फॉर्म का क्वेश्चन अगर आ जाए तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि मन को शांति मिल जाए मेरे भी। जैसे मान लीजिए Q1 है आपका एक माइक्रोकूलम, Q2 है आपका टू माइक्रोकूलम, इसकी पोजीशन वेक्टर है जीरो जीरो यानी वो ओरिजिन पर रखा है, और इसकी पोजीशन वेक्टर है वन कॉमा टू। ठीक है, आपको निकालना है बच्चा एफ वन टू, ऐसा बोला गया है। क्या मतलब है इसका? यह है बाबा ssp का एग्जाम्पल, आपके रॉकी भैया का एग्जाम्पल। एफ वन टू मतलब फोर्स ऑन वन बाई टू, तो हमको इक्वेशन पहले सोच लेना है क्या बनेगा, K Q one Q two R one minus R two upon mod of R one minus R two का क्यूब। देखिए बिल्कुल ऐसा है, टू वन हो तो पहले टू आता है, वन टू है तो पहले वन और टू आता है। तो आप सोचो कि आपके पास में के है, जी भैया है, क्यू वन है, जी हाँ, क्यू टू है, हाँ जी, R one minus R two क्या होगा? अरे सिंपल है यार, तो R one minus R two, R one आपका ये रहा, जीरो माइनस वन यानी कि minus one, zero minus two यानी कि माइनस टू। और मॉड कैसे निकालते हैं? तो मॉड निकालते हैं अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर यानी अंडर रूट में पाँच। बस अब साली, सॉरी बच्चा लोग, साली वर्ड निकल गया, नहीं नहीं हमारी साली नहीं, कोई नहीं है, खाली बोलना था, साली वर्ड निकल गया, थाली थाली खाली साली जैसा लगता है, सॉरी हाँ, टंग स्लिप हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बात नहीं यार, नहीं है भाई हमारी कोई साली। हाँ, तो R one minus R two ये आया minus one minus two, and mod of R one minus R two करेंगे that is under root of sum of component का स्क्वायर। तो माइनस वन का स्क्वायर आपका वन, टू का स्क्वायर कितना फोर, चार प्लस एक पाँच, अंडर रूट पाँच। तो अंडर रूट पाँच यहाँ रखोगे तो root five root five root five cube है ना, तो फाइव रूट फाइव, और यहाँ रख दोगे तो minus one comma minus two, और फिर के क्यू वन क्यू टू की वैल्यू रख लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके वेक्टर फॉर्म होते हैं, और ये है आपका vector form of Coulomb's law. और ये जो कहानी हमने आपको बताई वो है आपका सुपरपोजिशन प्रिंसिपल या forces on the multiple charges. क्या एफ टू टू पॉसिबल है? नहीं सर। एफ टू टू का क्या मतलब है? Force on two by two possible है क्या? अरे नहीं, दो खुद को कैसे मार सकता है? नॉट एट ऑल, पॉसिबल ही नहीं है। तो ये आपका हो गया, ठीक है। अब इनके सवाल भी हम देखेंगे आपके टेक्स्ट बुक में कैसा है, तो हमें समझ में आ जाएगा इसका जायका कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Here we go.
Consider three charges Q one Q two Q three. तीन चार्जेस हैं आपके पास में, डायग्राम बना है बट फिर भी मैं बना रहा हूँ आपके लिए समझने के लिए एक बार फिर से। सब पे चार्ज क्यू है, at the vertices of an equilateral triangle of side L दे रखा है, तो क्यू क्यू और देखो ये आपका हो गया Q। What is the force on a charge capital Q placed at the centroid of the triangle as shown in the figure? यहाँ पर सेंट्रोइड पर एक कैपिटल क्यू चार्ज रखा है, उसी पर नेट फोर्स पूछ रहा है, ठीक है। अब इसे हम वेक्टर फॉर्मूले से भी कर सकते हैं और भी बहुत सारे तरीके हैं। उस समय के साथ आपको मैं सारे क्वेश्चन एक अलग से प्रैक्टिस शीट भी दूंगा, इसीलिए TELEGRAM पर जुड़े रहना। बट आपको अभी टेक्स्ट बुक के हिसाब से, अ, वेक्टर फॉर्म के साथ इसको सॉल्व करके दिखाते हैं। चलिए बच्चा देखिए, तो इस पर मुझे फोर्स निकालना, नाम नामांकन कर दो one two three and then four. तो आपका जो एफ फोर है वो क्या होगा, F four one F four two plus F four three. क्या पढ़ेंगे इसका मतलब, चार पे एक के थ्रू, चार पर एक के थ्रू। डायरेक्शन क्या होगा बोलो, नंबर चार पर एक कैसा फोर्स लगाएगा, चार पॉजिटिव है एक भी पॉजिटिव है, तो एक चार को बोलेगा नीचे जा, क्योंकि ये रिपेल करेगा। इस पर फोर्स लगना है ना तो यही मूव कर सकता है, और ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव क्या बोलेगा इसको चलने के लिए, रिपेल हो जा तू, अट्रैक्ट नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये माइनस होता तब अट्रैक्ट करता, या ये माइनस होता तब ये अट्रैक्ट करता। अभी ऊपर वाला ये फोर्स लगा रहा है और ये आपका पॉजिटिव है, तो ये ऊपर वाला इसको क्या बोलेगा, नीचे जा। क्यों? क्योंकि रिपेल हो रहा है, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल हो जाएगा। तो इसका डायरेक्शन कहाँ जा रहा है, नीचे। यानी एफ फोर वन की जो वैल्यू आई वो आपकी क्या हो गई बच्चा, K small Q capital Q upon, चलिए इस डिस्टेंस को हम आर बोल देते हैं, सेंट्रोइड है तो डिस्टेंस सेम ही होगा, तो आर का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर ही नीचे जा रहा है और ये वेक्टर लगा दिया, तो क्या नहीं राइट माइनस जे कैप। हम्म, क्यों? क्योंकि नीचे की तरफ है ना, नेगेटिव वाई एक्स एक्स है, तो माइनस जे कैप। चलिए अब हम बात करते हैं एफ फोर टू की। फोर टू का डायरेक्शन चार नंबर पर दो, दो भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव है, तो ये इसको बोलेगा ऐसे मत आ भाई, अट्रैक्ट मत हो, तो इधर चला जा, ये रिपेल करेगा, तो ये बेचारा इधर भागेगा, क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है बच्चा। ये पूरा एंगल थर्टी डिग्री है क्योंकि ओवरऑल सिक्सटी है, तो ये भी आपका थर्टी होगा। ध्यान से देखिएगा, इसकी जो वैल्यू है वो तो वही है, K small Q capital Q upon में आर स्क्वायर, बट ये इस तरफ है इसलिए मैं इसको आई कैप लिख रहा हूँ, और इस तरफ है तो same value K small Q capital Q upon R square और जे कैप। चमका क्या, देखिए यहाँ पर एंगल है थर्टी डिग्री, तो आप चाहो तो यहाँ पर ऐसा भी कर सकते हो कि K small Q by R square cos thirty I cap लिखना तो लिख लो।
ये आपका हुआ कॉस थर्टी आई कैप, और ये वाला क्या हो जाएगा sine thirty J cap. J cap क्यों, ऊपर की तरफ है। उसी तरह से इसके लिए सब कुछ सेम होगा, यहाँ पर एक कंपोनेंट बनेगा, ये आपका होगा के स्मॉल क्यू कैपिटल क्यू अपॉन में R square cos thirty I cap, but sine minus, क्योंकि ये इस तरफ है। और अगर हम यहाँ चले जाएंगे तो के small Q capital Q by R square और J cap and then sine thirty I cap. काफ़ी ज़्यादा मिक्स लग रहा है ना, मैं डायग्राम को फिर से बनाऊंगा, चिंता मत करो। तब हम हमको सब मिल गया, यहाँ पर लिखता ही नहीं हूँ मैं, डायरेक्ट ही करता हूँ। चलिए F four is equal to, तो F four F four one है, यानी कि के small Q capital Q by R square. देखो सब में ही आ रहा है, सब जगह पर आ रहा है, के small Q by R square common कर देते हैं। तो के small Q by capital R square small R square common किया तो माइनस जे कैप इसका ये बच्चा, ठीक है बच्चा। और कौन है ऊपर की तरफ, ये दो लोग हैं, sine thirty plus sine thirty J cap J cap, sine thirty कितना होता है वन अपॉइंट टू, तो J by two plus J by two. और कौन है नीचे की तरफ, ये हो गया। और कौन बचा बच्चा लोग, एक तो ये कॉस थर्टी आई कैप और ये cos thirty I cap minus में कट गया। ये देखिए जे कैप बाई टू और जे कैप बाई टू, यानी कि प्लस जे माइनस जे कट गया, तो ये आपका हो गया ज़ीरो आंसर। इसको दूसरे तरीके से बताता हूँ, एकदम शुद्ध तरीका। ये वेक्टर फॉर्म हो गया, एक ज़रा अलग डायग्राम बने आपके भी बताते हैं आपको, थोड़ा बड़ा करके। ऐसा था सवाल, ठीक है। यहाँ स्मॉल क्यू चार्ज है, यहाँ कैपिटल क्यू चार्ज है, यहाँ स्मॉल क्यू चार्ज है, यहाँ स्मॉल क्यू चार्ज है, ये सारे डिस्टेंस आपके आ रहे हैं क्योंकि सेंट्रोइड है। तो इस चार्ज पर इसकी वजह से जो फोर्स लगा वो यहाँ, इसकी वजह से जो फोर्स लगा यहाँ, एंगल थर्टी है, ये आपका cos thirty I cap, I cap हटा दो अभी, कोई मतलब नहीं है, ये आपका साइन थर्टी, ठीक है। इसकी वजह से लगेगा यहाँ angle thirty, again this is cos thirty and this is sine thirty. अब क्योंकि फोर्सेस का मैग्नीट्यूड तो सेम है, बिकॉज चार्ज और ये, फिर चार्ज और ये, पेयर्स देखो सेम है और डिस्टेंस भी उनके बीच का सेम है, तो जो हम लिखेंगे F is equal to K small Q capital Q by R square, वो तो सेम है हर जगह पर। Only changes is what the values. तो ये वाली जो वैल्यू है नीचे की तरफ जा रही है, राइट, और ये लोग जो जा रहे हैं ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो ऊपर कौन है, साइन थर्टी प्लस साइन थर्टी, और इधर कौन है बच्चा लोग, कॉस थर्टी, इधर कौन है, माइनस कॉस थर्टी। और ये साइन थर्टी साइन थर्टी को बैलेंस कौन करेगा, ये नीचे वाला, और नीचे वाले को आप क्या लिख सकते हो, इस तरह से डायरेक्ट ही जा रहा है, तो साइन नाइन्टी देखो कितना हो गया, कॉस थर्टी से कॉस थर्टी कट गया, साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है वन, और ये sine thirty plus sine thirty कितना होता है, अरे सॉरी यहाँ माइनस वन आएगा क्योंकि नीचे की तरफ जा रहा है ना, सॉरी यहाँ नीचे की तरफ जा रहा है, ये वन प्लस वन ये सब कट जाएगा तो आंसर आएगा ज़ीरो। अब यहाँ से एक बहुत ही प्यारा कंक्लूजन निकल कर आता है, जब भी कोई भी क्लोज लूप होगा, या आपके नीट में, इवन जेई में, आपके सीबीएसई बोर्ड में याद रखिएगा, कभी भी क्लोज लूप और सिमेट्री चार्ज हो, क्या हो, क्लोज लूप और सिमेट्री चार्ज हो, मतलब एक जैसे मैग्नीट्यूड दिखाई दें चार्जेस की, तो हमेशा याद रखिएगा बच्चा लोग कि आपका जो आंसर होगा वो ज़ीरो ही होगा एट सेंटर। एक तरह से बाबा ssp का शॉर्टकट भी हो गया, ये बहुत जगह पर आपको काम आएगा और हर बार आपका आंसर क्या मिलेगा, ज़ीरो ही मिलेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर 1.6। यहाँ पर कहता है कि consider the charges Q, Q minus Q placed at the vertices. चलिए बच्चा इस क्वेश्चन को करते हैं। Consider the charges Q, Q minus Q, बहुत अच्छा सवाल है ये। Q, Q minus Q placed at the vertices of an equilateral triangle as shown in figure, what is the force on the each charge. सारे चार्जेस पर नेट फोर्स निकाला है। आइए तो इसको सिखाता हूँ। क्यू, क्यू और माइनस क्यू, यहाँ देखिए प्लस रखा है, यहाँ प्लस रखा है और यहाँ माइनस रखा है। हम इसको नेक्स्ट स्लाइड पर लेते हैं, थोड़ा सा ये स्लाइड जो है ब्लर दिख रहा है इसलिए हम नेक्स्ट स्लाइड पर करते हैं और स्लाइड को भी हम ग्रीन स्क्रीन कर देते हैं तो इट विल लुक गुड, है ना। ये दिख रहा है बच्चा? नहीं, ज़्यादा हो गया। ये सही है बच्चा? ज़्यादा हो गया। ये सही है बच्चा? आई थिंक ये सही लग रहा है, ठीक है, ओके। एग्जाम्पल नंबर 1.6 आपका एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक। तो अब यहाँ पर ट्रायंगल ले लेते हैं सबसे पहले। As shown in the figure बोला, मतलब किताब का ही सवाल है। तो माइनस क्यू प्लस क्यू और प्लस क्यू, बोलता है सभी चार्जेस पर नेट फोर्स निकालो। इक्विलेटरल ट्रायंगल है, साइड क्या लिया है, इसकी वैल्यू कुछ तो होगी एल एल है, तो इक्विलेटरल है, साइड सेम होता है, एल एल, एंगल भी आपको पता है सिक्सटी सिक्सटी डिग्री होता है, not thirty, it is sixty degree, it is sixty degree, again it is sixty degree. चलिए बताइए बच्चा कैसे करें। सबसे पहले मैं इस चार्ज को ऑब्जर्व करता हूँ, इसको नाम दे देते हैं टू, इसको नाम देते हैं वन, इसको नाम देते हैं थ्री। तो सबसे पहले अगर मैं देखूंगा टू पे कौन कौन मारेगा फोर्स, तो दो पे मार रहा है तीन भी और मार रहा है एक भी। ध्यान से देखिएगा, दो नंबर के चार्ज पर तीन नंबर का चार्ज कैसा फोर्स लगाएगा, तो जिस पर लग रहा है वो मूव करने वाला है। और ये अब हमें नेचर देखना है, ये प्लस है, ये भी प्लस है, तो ये प्लस बोलेगा छू, मतलब ये इधर चला जाएगा। छू क्यों बोला भाई, भाग यहाँ से। अगर ये माइनस होता ये माइनस होता तो इसको खींच लेता, अट्रैक्टिव। इनके बीच में भी क्या लग रहा है, रिपल्सिव, तो ये इधर नहीं जा सकता because this is attraction, attraction नहीं होगा, रिपल्सन होगा, तो इधर चला जाएगा। और इसकी वजह से इस पर बताइए कहाँ जाएगा, यही मूव करने वाला, ये माइनस है तो माइनस उसको बुला लेगा आजा मेरे पास, तो ये इधर चला जाएगा, इसका डायरेक्शन इधर है। इसको हम क्या लिखेंगे, एफ टू वन, इसको हम क्या लिखेंगे, एफ टू ये थ्री है, दो पर तीन की वजह से और दो पर एक की वजह से। अब जरा एफ टू वन और एफ टू थ्री की वैल्यू देखो, मैंने वैल्यू की बात करी तो दोनों का वैल्यू सेम आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि चार्जेस का मैग्नीट्यूड सब जगह सेम है और इवन उनके बीच का डिस्टेंस भी सेम है। द ओनली डिफरेंस, अब इसको हम वेक्टर फॉर्म से नहीं अलग मेथड से सॉल्व कर रहे हैं। इसको बोलते हैं क्लास इलेवन का एकदम बढ़िया वाला मेथड, एंगल मेथड। हमें दोनों ही फोर्स के बीच का एंगल पता चल गया एक सौ बीस डिग्री, क्योंकि ये साठ है तो ये आपका कितना हुआ एक सौ बीस। जब आपको एंगल पता चल जाए तो आप रिजल्टेंट फोर्स कैसे निकालते हो बच्चा? तो रिजल्टेंट फोर्स निकालते हो अंडर रूट ऑफ फोर्सेस का एक स्क्वायर, इसे हमें एक्स मान लूँ क्योंकि ये दोनों सेम मैग्नीट्यूड के हैं, तो एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स का square plus two A B and then cos एक सौ बीस, और कॉस एक सौ बीस का मतलब cos ninety plus thirty, cos ninety plus thirty sine thirty, वो भी किस में, माइनस में, क्योंकि आपका cos ninety plus theta second part में आता है, and as per the maths rules second part में साइन थीटा हमेशा क्या रहता है, प्लस, और बाकी सब माइनस, तो कॉस था ना इसलिए माइनस, तो ये आपका माइनस वन अपॉइंट टू आ गया। ये देखो कट गया, एक्स स्क्वायर से माइनस एक्स स्क्वायर कटेगा तो ये आएगा एक्स, मतलब आपका आंसर हो गया के क्यू का स्क्वायर अपॉन में के क्यू का स्क्वायर अपॉन में एल स्क्वायर। ये मेरा एफ टू हो गया। इसी तरह से अब मैं वन को देखता हूँ, तो वन को जो है थ्री अपने पास बुलाने की कोशिश करेगा क्योंकि ये पॉजिटिव है, अट्रैक्ट हो जाएगा, और टू भी बुलाने की कोशिश करेगा, अट्रैक्ट हो जाएगा। अब दोनों ही पीले वाले फोर्स के बीच में एंगल कितना है, सिक्सटी डिग्री, इसीलिए आप यहाँ कहेंगे F one is equal to under root of magnitude same है, x square plus x square plus two x square cos sixty, और कॉस सिक्सटी कितना, वन अपॉइंट टू, टू से टू कट गया, अंडर रूट थ्री एक्स, तो अंडर रूट थ्री एक्स के जगह पर के क्यू का स्क्वायर अपॉन में L square. This is all about F one, correct. तो एफ वन एफ टू मिल गया। अब हम एफ थ्री भी देख लेते हैं। एफ थ्री, चलिए ये एंगल मेथड ज़्यादा आसान होता है बच्चा। एफ थ्री टू इसको रिपेल करेगा क्योंकि ये पॉजिटिव है, तो इसकी वजह से ये इधर आ जाएगा। फिर थ्री पर माइनस की वजह से ये इधर जाने की कोशिश करेगा, क्यों? क्योंकि वो अट्रैक्टिव है तो उसको खींच लेगा। एंगल कितना बना, एक सौ बीस, तो इसका आंसर भी तो वही होगा जो इसका आंसर है, एक्स यानी कि के क्यू का स्क्वायर अपॉन में एल का square. So this is the way to do the problems of Coulomb's law. Vector form के प्रॉब्लम्स को भी इस आसान तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। This is known as angle method. ध्यान से इस वीडियो को अच्छे से थोड़ा सा पीछे रिवाइज करके वापस देख लीजिए, मैंने एक एक पॉइंट्स बहुत अच्छे से समझाया कि क्यों इधर जा रहा है, क्यों इधर जा रहा है, क्यों ऐसे जा रहा है। It is happening because of the nature of the charges. If one of them is positive, there is negative, there is attractive force.
तो जिस पर लग रहा है उसको मूव कराइए, जिसके थ्रू लग रहा है उसको रेस्ट पर रख करके ऑब्जर्व करिए कि ये माइनस और ये प्लस है, किधर जाएगा, ये माइनस है प्लस है, इधर ही जाएगा अट्रैक्ट। ये प्लस है और ये माइनस है, किधर जाएगा, इधर जाएगा। ये प्लस है, इस पर फोर्स निकाल रहे हैं, भी प्लस है, रिपेल हो जाएगा, नीचे चला जाएगा। ठीक है, तो 1.6 इज ऑल्सो डन। अब आते हैं हमारे 1.7 में। यहाँ से एक हिस्सा जो है ख़त्म होता है चैप्टर का और एक नया हिस्सा जन्म लेगा। चार्ज की सबसे पहली ज़बरदस्त property, that is all about electric field. क्या चीज़ है ये इलेक्ट्रिक फील्ड? इसे समझने के लिए थोड़ा सा कहानी में लाते हैं ट्विस्ट। हमारी धरती माता अर्थ, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है। न्यूटन साहब की कहानी तो सुने होंगे, पर न्यूटन साहब से बहुत पहले ही हमारे वेद के आचार्य थे भास्कराचार्य, उन्होंने खोज कर दिया था ग्रेविटेशन का, बट फिर भी सारा श्रेय अंग्रेज किसे देते हैं? न्यूटन साहब को। और इतिहास को छेड़छाड़ किया गया है। सारे आचार्य जो थे भारत के, वो बहुत पहले ही सारे वेद पुराणों के अंदर सारे मिले हुए हैं। नालंदा यूनिवर्सिटी का नाम तो सुने होंगे बच्चा लोग, अच्छी कहानी है, इस पर will discuss my next channel SSP knowledge hub, subscribe कर लीजिएगा उसे भी। तो अगर मान लीजिए धरती माता और एक ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट ऐसे नीचे की तरफ गिरता है, कैन यू टेल मी भाई नीचे की तरफ गिरता है? बिकॉज अर्थ के पास में एक पावर है, that is known as electric field, electric sorry that is known as gravitational field. Gravitational field is something like जो किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचता है, खींचता है। If I ask you can you feel that, answer is I can feel that but I can not touch that. यानी कि उसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है। जैसे इसका एक फिजिकल एग्जिस्टेंस है, this is bottle, I can touch it, I can feel it, but मैं सेंस कर पा रहा हूँ कि ये पेन को छोड़ रहा हूँ नीचे गिरा, लेकिन यहाँ पर टच करने की कोशिश करता हूँ तो मुझे कुछ पता नहीं चलता क्या है। Same happens with magnetic field lines of magnetic field as well. एक मैग्नेट किसी भी आयरन को चिपका लेता है, but at the same time when between magnet and iron if I am going to put my hand and I just wanted to understand कि यार क्या ऐसी चीज़ है जो उसको खींच रही है, तो I can not feel the sense. समझ रहे हो? तो एक होता है फिजिकल एग्जिस्टेंस और एक होता है कि फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होना। तो इसका किसी भी चीज़ को छू रहे थे फिजिकल एग्जिस्टेंस है, बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है फिर भी वो है, इंसानों से परे है, वो दुनिया ही अलग है, भगवान ने बनाई है। तो जैसे धरती माता का ग्रेविटेशनल फील्ड होता है, उसी तरह से चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। क्या होता है चार्ज का? इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। और मेरी भाषा में अगर आप समझे बच्चा लोग, तो इसे समझाने के लिए मैं आपको कहूँगा दिस इज समथिंग लाइक भाई लोगों का इलाका।
इसे याद रखिए, कभी भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। क्या मतलब है भाई लोगों का इलाका? जस्ट लाइक रॉकी भाई, आप लोगों ने मूवी केजीएफ देखा होगा। केजीएफ में भाई लोगों का इलाका यानी कि रॉकी भाई का एक इलाका है। उस इलाके में अगर कोई दूसरा गरुड़ा जैसा विलन आ जाता है तो रॉकी भाई उसके ऊपर बवाल करते हैं, फोर्स लगाते हैं, मारते हैं उसको। इस कहानी को ध्यान से सुनना। अब इसको मैं PHYSICS के साथ कनेक्ट करता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर एक रॉकी भाई है, कैपिटल क्यू चार्ज, इन्होंने अपना एक इलाका बना दिया मुंबई। मुंबई मेरा इलाका है, फिरोज। फिरोज नहीं था वैसे बाय the way, KGF में गरुड़ा था। <laughs> हर बुराई चीज़ का अंत होता है बच्चा, गरुड़ा भी मरा था, ठीक है। तो मेरी भाषा में याद रखिए कि भाई लोगों का इलाका, जैसे ये रहे हमारे रॉकी भाई, इन्होंने अपना एक इलाका बना दिया मुंबई, ये पूरा उनका इलाका है। अब रॉकी भाई जैसा एक इंसान गरुड़ा, यानी कि दूसरा एक चार्ज क्यू नॉट, यहाँ आ गया इस इलाके में, तो ये करेंगे क्या, मारेंगे, ऑब्वियसली मारेंगे इसको। तो ये चार्ज जो है इसको मारेगा, मारेगा मतलब फोर्स लगाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी यूनिट चार्ज के ऊपर लगने वाले फोर्स को ही इलेक्ट्रिक फील्ड कहा जाता है। इसको टेक्स्ट बुक में बहुत बड़ा चढ़ा करके बोला गया है। आप सिंपल समझिए कि whenever we have a charge, तो उस चार्ज का एक इलाका है, उस इलाके में अगर कोई दूसरा चार्ज आ जाता है then that charge will experience a force. तो इस हिसाब से चार्ज को हम डिस्टिंगाइज कर देते हैं, एक जो मारता है और एक जो सहता है। जो मार रहा है वो रॉकी भाई है, यानी कि जो कैपिटल क्यू है वो रॉकी भाई है, और जो स्मॉल क्यू नॉट है वो गरुड़ा है। क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि रॉकी भाई इज क्रिएटिंग द इलाका? कैन आई से रॉकी भाई is creating, generating electric field? Answer is yes, this is electric field. तो जो भी जनरेट करता है ना उस चार्ज को PHYSICS की भाषा में सोर्स चार्ज कहते हैं बच्चा। The charge और the one who creates the electric field, that is known as source charge, and the charge who experience the power of that field, who experience the force of that field is known as the test charge. तो अब ये एग्जाम्पल के थ्रू आई होप आपको पूरा कनेक्ट करा होगा। यहाँ से एक और चीज़ समझने वाली बात है कि क्या इस चार्ज से डिस्टेंस पर हम जाएंगे, जाते रहेंगे, जाते रहेंगे, जाते रहेंगे, तो रॉकी भाई का इलाका हर जगह है? आंसर इज नहीं, इलाका हर जगह थोड़ी हो सकता है। ऐसा भी समय आता है कि इलाके का रेंज खत्म होता है, फिर कोई और पावरफुल बन जाए, हो सकता है गरुड़ा पावरफुल बन जाए, फिर उसमें रॉकी भाई जाए मार खाएं, हीरो भी मार खा सकता है, डिपेंड करता है। ये दस कूलम है, पचास कूलम है, ऑब्वियसली पचास कूलम वाला मार देगा, समझ रहे हैं ना। तो कहानी के माध्यम से समझे तो हमेशा फील आएगा। सो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है? तो it is basically force on the charge. ये कौन सा चार्ज है? सोर्स चार्ज है, नहीं टेस्ट चार्ज है। किसी भी टेस्ट चार्ज पे जो फोर्स लगता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड है। इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी होती है बच्चा, पॉइंट्स लिखते चले जाइए। इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए यहाँ वेक्टर करना जरूरी है बिकॉज फोर्स वेक्टर क्वांटिटी होता है। और इसका जो डायरेक्शन होता है वो होता है always in the direction of force. जहाँ पर फोर्स लगेगा वहीं आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। देखिए इस पर फोर्स कैसा लग रहा है, ऐसा। गरुणा पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, रॉकी भाई भी पॉजिटिव, तो बोलेंगे भाग यहाँ से, साउथ में जा तू, मुंबई में मत आना। तो ये इधर जा रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कहाँ है, इसी साइड ही है। अगर गरुणा माइनस होता तो रॉकी भाई बोलते आजा भाई अपने काम का आदमी है, मारते बट खींच लेते अपने तरफ। तो चाहे अट्रैक्शन हो चाहे रिपल्सन हो, काइंड ऑफ फोर्स है, डिपेंड करता है नेचर पे। तो वेक्टर क्वांटिटी होता है, always in the direction of force होता है। यहाँ से हम एफ को सब्जेक्ट बनाएं तो F is equal to Q, Q naught and then E हो गया। वैसे सब्जेक्ट बनाने कोई लॉजिक था नहीं, तो सबको पता ही है कि एक्स बराबर वाई बाई जेड है तो वाई बराबर एक्स जेड होगा, लेकिन बहुत सारे जगह पर ये कॉन्सेप्ट यूज़ होता है, इसलिए इसको समझिए। अच्छे सवाल, जेई एडवांस के सवाल, नीट के सवाल, उनको डील करना है तो ये आपके दिमाग में फिट हो जाना चाहिए कि if there is a electric field and there is a charge, it will experience a force from this equation F equals to Q naught times of E. I repeat my sentence. If we have a charge with that and that, that charge is placed in some electric field, then it will experience force from this equation F equals to Q naught into E. एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, उसका आंसर कमेंट में करिए कि if I am asking about a unit charge, तो क्या यूनिट चार्ज के ऊपर जो फोर्स लग रहा है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर है? Answer in the comment section. ठीक है बच्चा, तो ये हो गया हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का बेसिक चर्चा। लेकिन इसी का एक हिस्सा है जो हमें आगे समझना है सवाल के साथ भी, बट वो हिस्सा हम यहाँ करते हैं। और ये टू मार्क्स का डेरिवेशन है। अच्छा, डेरिवेशन जो आपके 2024-25 वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए अलग से भी वीडियो आपको चैनल पर ऑलरेडी मिल जाएगा, सारा डेरिवेशन एक साथ है। कमेंट में मैं पिन कर देता हूँ, आप उसे देख लेना। सारे चैप्टर का डेरिवेशन एक साथ है, बहुत सारे बच्चों ने उसे देखा है, आप भी देखोगे आपको प्यार हो जाएगा PHYSICS के साथ। तो डेरिवेशन ये है बच्चा कि electric field due to point charge. अब हमें क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है ड्यू टू पॉइंट चार्ज। तो चलिए मान लीजिए यहाँ पर हमारे पास कैपिटल क्यू है, इससे आर जितने डिस्टेंस पर यहाँ पर स्मॉल पी है, electric field due to point charge. तो इस चार्ज से यानी रॉकी भाई की वजह से पी पॉइंट पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी है, just like gravitational field intensity. तो सिंपल यहाँ पर इंटेंसिटी निकालना है तो मुझे यहाँ पर एक चार्ज तो रखना पड़ेगा एक्सपीरियंस करने के लिए, रॉकी भाई एंड गरुड़ा। तो इसके ऊपर as per the definition E is equal to F upon Q force लगा। देखिए जब भी आप डेरिवेशन कर रहे हैं सबसे पहले डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद स्टेटमेंट लिखेंगे। As shown in the figure we have a charge capital Q and small q, charge Q source charge, small q test charge. मैं आपको बता रहा हूँ थ्योरी लिखते कैसे हैं, पेपर चेकिंग में भी गए हैं, तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। अगर दो मार्क्स का है तो एग्जामिनर ये भी देखता है कि not only diagram but there is also a certain things जो आपको मेंशन करना है, जैसे कि डायग्राम को एक्सप्लेन करना कि as shown in the figure we have a charge, source charge as well as test charge and the distance between them is r. As per the definition equals to F upon Q. So F क्या है? From the Coulomb's law, K capital Q small q upon में R square small q कटा, तो आपका आंसर आ गया K Q by R square. This is very interesting equation of electric field due to point charge. अगर मैं ऐसा कहूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है तो वेक्टर क्वांटिटी में यही चीज़ ऐसे जाके आर कैप हो जाएगी, जैसे कि आपको वेक्टर फॉर्म थोड़ी देर पहले पढ़ाया था, वैसे ये चीज़ हो गया। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है? भाई लोगों का इलाका होता है। इस इलाके में अगर कोई दूसरा चार्ज आ जाता है तो वो एक्सपीरियंस करता है फोर्स का, जो जनरेट करता है वो रॉकी भाई है, सोर्स चार्ज है, जो एक्सपीरियंस करता है वो गरुड़ा है। एंड अगर मैं किसी सोर्स चार्ज की वजह से निकालना चाहूँ electric field, so the formula is K Q by R square. Do not get confuse between K Q one Q two by R square and K Q by R square. Initial days में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर ये फॉर्मूला तो एक जैसा लग रहा है। नहीं, बोथ आर डिफरेंट. फोर्स में K Q one Q two by R square है और इलेक्ट्रिक फील्ड में it is only K Q by R square. Got it? Good. चलिए अभी सवाल करते हैं। ये सवाल हाल ही के नीट में भी आया था, नीट के एग्जाम में आया था, बोर्ड में पाँच मार्क्स के न्यूमेरिकल्स में भी ये पूछा जा चुका है कई बार, तो ध्यान से देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, इजी भी है। एक इलेक्ट्रॉन है जो कहता है falls through a distance of 1.5 centimetre in a uniform electric field of magnitude 2 into ten power four newton per coulomb. अच्छा, तो एक इलेक्ट्रॉन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक रहा इलेक्ट्रॉन, वो कितना डिस्टेंस कवर करता है? 1.5 सेंटीमीटर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। और इलेक्ट्रॉन पे साइन माइनस होता है। एक चीज़ आप यहाँ नोट करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन होता है वो प्लस से माइनस की तरफ जाता है, ठीक है, प्लस से माइनस की तरफ जाता है। तो जिस तरफ एरो होता है वो माइनस, अगेंस्ट वाला प्लस, क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइनस है, प्लस से अट्रैक्ट होगा, इसलिए डायरेक्शन ऐसा है। फिर कहता है इलेक्ट्रिक फील्ड भी दे रखा है, तो आपको डिस्टेंस दे रखा है 1.5 सेंटीमीटर, इलेक्ट्रिक फील्ड भी दे रखा है that is 2 into ten power four newton per coulomb. पहला पार्ट है the and a proton. The electron and a proton falls through the same distance. Compute the time of fall in each case. Contrast the situation with that of free fall under the gravity. Please ध्यान दीजिएगा बच्चा लोग। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन में ऐसा सीन है और प्रोटॉन में आप देखिए यही चीज़ को रिवर्स कर दिया है, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दिया है। चेंज करने के पीछे का लॉजिक समझ पड़ा, क्योंकि प्रोटॉन फ्री फॉल करेगा तभी गिरेगा जब यहाँ माइनस होगा, प्लस माइनस अट्रैक्ट होता है, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन रिवर्स है।
तो हमें निकालना है कि कितने टाइम में ये नीचे गिरता है और फिर कंपैरिजन करना है कि अगर फ्री फॉल होता ग्रेविटी की वजह से तो क्या होता। अब यहाँ ग्रेविटी की वजह से फ्री फॉल तो नहीं हो रहा, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हो रहा है, ऐसा कह रहा है। तो as per the formula S बराबर में यू टी प्लस में half A T square. It's a simple kinematic equation. We have that S initial velocity will be zero, one by two A. Acceleration को हम क्या लिख सकते हैं? अब देखो ध्यान से, चार्ज आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड में, कॉन्सेप्ट लग गया F equals to mass into acceleration और E into capital E, charge लिख देता हूँ क्योंकि अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में होता है, it will experience a force as per the formula Q into E and that force is equals to Newton second law of motion. तो हम एक्सीलरेशन की जगह पर लिख सकते हैं क्यू ई अपॉन में एम। तो यहाँ पर लिखा हमने क्यू ई अपॉन में M and then T square. चलिए तो टी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो ये हो जाएगा टू एम एस अपॉन में क्यू इंटू ई। तो टू चार्ज इलेक्ट्रॉन की बात करोगे तो one point six ten raise to minus में nineteen, not charge that is mass. तो ये है nine point one ten power minus में थर्टी वन और एस कितना हुआ बच्चा? एस है आपका वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो one point five centimetre ten power minus में टू डिवाइड बाय चार्ज, तो one point six ten raise to minus में nineteen, electric field two into ten power four. अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है, ध्यान से। अप्रॉक्स मेथड का यूज़ करूंगा। अप्रॉक्स मेथड क्या होता है आप सीखेंगे। सबसे पहले तो ये पंद्रह को हटाओ, वन पॉइंट फाइव है, पॉइंट को हटाओ, हमेशा पॉइंट परेशान करेंगे इसलिए पॉइंट को हटा दो। जब आप पॉइंट को हटाओगे डिवाइड बाई टेन होगा तो ये आपका टेन पावर फाइव हो गया। अब वो अब पंद्रह हो चुका है। ये नाइन पॉइंट वन को आप नाइन कंसिडर कर लो because it's close to nine, तो मैं इसे नाइन कंसिडर करूंगा। और ये आपका वन पॉइंट सिक्स था बच्चा, ठीक है। ये क्या है आपका वन पॉइंट सिक्स। थोड़ा ध्यान से समझना, यहाँ का पॉइंट मैं हटाऊंगा वापस तो डिवाइड बाई टेन होगा, यानी ये वापस फोर हो जाएगा। नहीं समझे कैसे? यहाँ ऑलरेडी कितना था फाइव, डिवाइड बाई टेन हुआ तो पावर ऊपर गया तो फाइव माइनस वन फोर हो गया। अच्छा, अब पंद्रह और सोलह को हम काट सकते हैं इक्वल जैसे अप्रॉक्स। ये आपका टू से टू कट जाएगा। अब क्या बच रहा है? सिर्फ नाइन पॉइंट वन बच रहा है। Can I consider that nine point one, जिसको मैंने नाइन पॉइंट वन को नाइन, हाँ पहले ही बोला था कि नाइन पॉइंट वन को we can consider as nine. तो नाइन जो है इसको हम एज इट इज लिख लेते हैं, बाकी सब कट चुका है ना। ये दो से दो कट गया, ठीक है, सोलह को पंद्रह से काट दिया। Nine into ten to minus thirty one और माइनस टू कितना हुआ बच्चा लोग? तो माइनस में उनतीस, ट्वेंटी नाइन।
प्लस में उन्नीस और माइनस में चार, ये समझ गए? ये माइनस उन्नीस ऊपर जाएगा तो प्लस, और ये प्लस चार ऊपर जाएगा तो माइनस नौ। उन्नीस में से चार चला गया तो कितना हो गया? पंद्रह, फिफ्टीन, और minus twenty nine plus fifteen कितना हुआ? तो इधर से नाइन और इधर से फाइव, थर्टीन। तो ये आ रहा है nine into ten power thirteen पक्का ना, माइनस में थर्टीन। एक बार फिर चेक कर लेते हैं बच्चा, माइनस उनतीस प्लस उन्नीस यानी कि माइनस में नाइन और माइनस फोर, नहीं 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 दस, फोर्टीन होना चाहिए, क्या कर रहा हूँ मैं, यहाँ फिफ्टीन हुआ तो यहाँ का पाँच, हाँ फोर्टीन फोर्टीन फोर्टीन, माइनस में फोर्टीन, माइनस में फोर्टीन। अब देखिए जब भी आप रूट सॉल्व करो ना तो हमेशा ध्यान रखो power should be in even, अगर ऑड है तो फिर उसको इवन बनाओ क्योंकि रूट से वो बाहर नहीं निकल सकता। What is the meaning of under root? One upon two. तो नाइन का क्या हो जाता है थ्री, और टेन पावर फोर्टीन का क्या हो जाएगा माइनस में seven, divide by two because fourteen power one upon two, three का square into one upon two, two two cancel, तो three into ten two minus seven आ रहा है। Can I write this as, मैं ऐसा इसको लिख सकता हूँ क्या, क्योंकि मैंने पूरा अप्रॉक्स से करा है, आपके ऊपर बताना आप कमेंट करके, क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं three point zero into ten to seven minus seven? Yes sir. तो मैं अगर पॉइंट को यहाँ शिफ्ट करता हूँ तो ये हो जाएगा zero point three into ten power minus six, so I can write zero point three micro second. मैं मानता हूँ मेरा आंसर एग्जैक्ट 0.29 या एग्जैक्ट 0.32 जो है वो नहीं है, लेकिन जब आप कंपटीशन एग्जाम में जाते हो तो वहाँ पर आपके पास कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, इवन सीबीएसई में अलाउड नहीं है। तो अगर आप इतना भी करके छोड़ दोगे 0.3 micro second, you will get the full marks, because इसको बिना अप्रॉक्स के आप कर ही नहीं सकते। And this is the fastest way to do any kind of calculation. 16 है 15 है तो मैं काट सकता हूँ। अच्छा आप कितने तक काट सकते हो, ये भी सवाल बन सकता है बच्चों का। ये 16, ये 18 होता और ये 16 होता तो, तो ऑटोमेटिकली कट जाता है यार, ये 16 होता 17 होता कट जाता है यार, ये 16 होता 14 होता तो भी कट जाता है यार। कैसे? क्योंकि वो 14 और 16 दो से काट सकते हो, है ना। तो अगर ऑड में है 15 और ये 16, तो आप इसको इस तरीके से कट करके कर सकते हैं। अब जरा चेकआउट कर लेते हैं हमारा आंसर क्या आ रहा है रियल में। और सेम अगर आप टाइम ऑफ प्रोटॉन निकालो तो वो कमेंट करके बताना कि क्या ये मेथड आपको मज़ा आया बच्चा। तो आपको अगर मज़ा आ रहा है तो ऐसे और भी बहुत सारे कैलकुलेशन वाले प्रॉब्लम आपके एनसीईआरटी के हम अलग से वीडियो भी करेंगे, आपको पूरा एनसीईआरटी का एक्सरसाइज सोल्यूशन भी मिलेगा। आंसर करिए टाइम ऑफ प्रोटॉन कितना आता है, एंड let us check कि हमारा आंसर जो आ रहा है वो सही है कि नहीं। आ तो टाइम ऑफ इलेक्ट्रॉन आ रहा है two point nine into ten to minus nine second. एक गलती हुई है, आ तो रहा है ऑलमोस्ट थ्री, लेकिन नैनो सेकेंड आ रहा है, तो पावर में ही कहीं ना कहीं कुछ लोचा। चेक कर लेते हैं एक बार फिर से, एक सिली मिस्टेक पता चल गई मुझे, बाकी पूरा सही है बच्चा। अप्रॉक्स से आपका आंसर भी आ चुका है थ्री नैनो सेकेंड। देखिए क्या मिस्टेक है, ध्यान से। मैंने यहाँ इकतीस और माइनस दो को उनतीस लिखा है, it should be thirty three ना, तो दो का फ़र्क पड़ रहा है। अब आपका पूरा आंसर आ चुका है। इसी तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, करेक्ट। चलिए बच्चा आगे बढ़ते हैं। मज़ा आया तो लाइक का बटन जरूर दबाना यार। अब बात करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की। यह आपका एनसीईआरटी में पेज नंबर नाइनटीन पर है एंड वन पॉइंट एट तक पहुंच चुके हैं। इसकी प्रॉपर्टी, ये टू मार्क्स और थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आप कंसिडर कर सकते हैं Board Exam के अंदर। इवन यहाँ से एमसीक्यू भी आते हैं। अब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है क्या वो समझाता हूँ आपको। जैसे कि पॉजिटिव चार्ज होता है और एक नेगेटिव चार्ज होता है, तो पॉजिटिव चार्ज के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होते हैं ना, वो एक कर्व होते हैं बेसिकली, वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होते हैं। इनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, जैसे आप इन्हें देख नहीं पाओगे, लेकिन फिर भी ये है, लग रहा है। और थ्रू लॉट ऑफ एक्सपेरिमेंट ऐसा साइंटिस्ट ने, साइंस ने कंक्लूड करा कि यार अगर पॉजिटिव चार्ज है तो it is like in the outward direction. तो रेडियल में आउटवर्ड डायरेक्शन अगर है तो बच्चा वो पॉजिटिव चार्ज है, और यही अगर आपके पास नेगेटिव चार्ज है तो this electric field line will be inward, यानी अंदर की तरफ ऐसे रहेंगे। तो ये आपका हो गया इनवर्ड और ये है आपका outward, outward and then inward. चलो अब इसकी जो पहली प्रॉपर्टी है कि वो पॉजिटिव से निकलती है और नेगेटिव चार्ज पर एंड होती है। It starts from positive and then ends with the negative. But अगर पॉजिटिव से स्टार्ट हो गया, जा कहाँ तक रही है हमें नहीं पता, तो विल से इन्फिनिटी तक, बिकॉज हमारे लिए यहाँ से दो किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो बहुत दूर है। आई कैन नॉट सी दो किलोमीटर पर क्या है, गिद्ध नहीं है हम लोग। जैसे भगवान श्री राम जटायु के भाई का नाम क्या था, संपाति, उन्होंने देख लिया था सीता माता का है। अगर I can not see that, but for Jatayu Sri Lanka is in at infinity distance. अगर जटायु तुम हो तो जटायु के लिए वो इन्फिनिटी नहीं है। तो इन्फिनिटी का मतलब ही नहीं तो बहुत, मतलब बहुत ऐसे चलता रहे, नहीं, इन्फिनिटी का मतलब होता है for you the distance which you can not feel, तो वो होता है आपका इन्फिनिटी। तो पॉजिटिव से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही है, एंड नहीं हो रहा तो इन्फिनिटी, और कहाँ एंड होती है तो नेगेटिव पर, नेगेटिव पे आ कहाँ से रही है तो इन्फिनिटी, तो ये जाती है इन्फिनिटी तक और आती है कहाँ से, इन्फिनिटी से। चलिए, तो पॉजिटिव से निकलती है और माइनस पर एंड होती है। ठीक है बच्चों, तो पहली प्रॉपर्टी हो गई, राइट। जो दूसरी प्रॉपर्टी है आपके टेक्स्ट बुक में वो ये है कि it is continuous, no break, but there is a condition, free from charge.
इसको फील करिएगा, किताब का दूसरा प्रॉपर्टी मैं आपको किताब में भी ले चलता हूँ अभी। कहीं पे भी कोई भी एक जोन है, रॉकी भाई की इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही है, तो गरुड़ा जैसे लोग नहीं है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कंटिन्यूस होगी without a break. So if there is a zone of charge free areas then this electric field lines will be continuous without a break. क्योंकि अगर इलेक्ट चार्ज नहीं है, गरुड़ा नहीं है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस उसको फोर्स लगाना नहीं पड़ेगा किसी पे भी, ना अट्रैक्ट होगी ना रिपेल होगी। बट अगर कोई दूसरा चार्ज आ गया तो रिपेल कर सकता है, अट्रैक्ट कर सकता है, तो इट इज़ कंटिन्यूअस। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बच्चा, ये दो से तीन मार्क्स में ऐसे लिखना होता है, एमसीक्यूज आ सकते हैं, ऐसे कर देगा, बोलेगा चार पूछेगा कि क्या सही है क्या गलत है। तो if you have the concept ना, आप कोई भी क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो, मेरी गारंटी है। तीसरा होता है कि ये कभी भी क्लोज लूप क्रिएट नहीं करता। क्लोज लूप क्रिएट नहीं करता का क्या मतलब है कि अगर जैसे पॉजिटिव चार्ज है तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे जाके ऐसे आ जाए, it's not possible at all, क्योंकि अगर प्लस से निकली है तो माइनस की तरफ जाएगी और अगर माइनस है तो इन्फिनिटी से आएगी। So it never creates a close loop. The last one is very very interesting, number four, and that is never intersect, never cross each other. ये ज़्यादा अच्छा लाइन है, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता। ऐसा क्या कारण हो सकता है? तो यहाँ पर एक और बहुत ही बेसिक बात समझना बच्चा, जैसे मान लो कि अगर ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स है और ये दूसरी वाली इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, तो जिस जगह पर ये ऐसे टच मतलब कट कर रहा है, अगर कट करता तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जानने के लिए मुझे टेंजेंट खींचना पड़ता है। इट इज़ ऑल्सो प्रॉपर्टी, आप इसे प्रॉपर्टी यहाँ पर पहले एक दे दीजिए कि किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन जानना है तो मुझे कर्व पे टेंजेंट खींचना होता है। तो basically electric field line is line is nothing but at a kind of kind of curve होता है, जिस कर्व पे मैं टेंजेंट खींच दूँ तो that tangent will give you the direction of electric field. I repeat the sentence, you can note down. Electric field lines are the curve in the electric field where we draw a tangent to get the direction of electric field. It's a curve, ऐसे कर्व है, इसके किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जानना है तो मैं क्या खींचूंगा, टेंजेंट, टच होने लाइन, तो ये मेरे को क्या देगा, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ पर दिया डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा, और अगर दूसरी वाली ऐसे काट रही होती तो ये ऐसा होता। क्या ये पॉसिबल है कि दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का दो डायरेक्शन मिल जाए इलेक्ट्रिक फील्ड का? नहीं, डायरेक्शन तो फिक्स है, अगर प्लस है तो बाहर जा रहा है, माइनस है तो अंदर की तरफ आ रहा है। तो ये तो अगर क्रॉस करता तो ऐसा होता, which is not possible. That's why we will say never cross each other. These 4 to 5 properties you will also learn in the upcoming, upcoming chapter after, uh, current electricity, that is called your magnetic effect of electric current, जहाँ पर हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज पढ़ रहे होंगे, वो भी कुछ ऐसा ऐसा ही मिलेगा, तो याद रखिएगा। 2 मार्क्स में भी आ सकता है, 3 मार्क्स में भी आ सकता है। 3 मार्क्स में आया तो 6 प्रॉपर्टी लिख देना, डायग्राम्स के साथ बना देना। 2 मार्क्स में आता है तो 4 प्रॉपर्टी लिखना। एमसीक्यूज कैसे क्वेश्चन पूछेगा तो मैंने बताया कि पॉजिटिव है नेगेटिव है, पूछ लेगा कि डायरेक्शन कैसा है, easily you can answer this question.
चलिए, a very interesting topic electric flux, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपका समझ लीजिए कंपटीशन एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन आता है। इसे बहुत जगह पर बहुत टफ करके ही पढ़ाते हैं, लेकिन मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊंगा बच्चा कि ये चैप्टर आपका पक्का प्यार हो जाए। चलिए देखते हैं। चलिए बच्चा, तो अब हम सीखेंगे कहानी ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले भी कहा था, कंपटीशन एग्जाम का ये one of the most favourite topic है। आप चाहे जेई की बात करें, नीट की बात करें, मेंस, एडवांस, बिटसेट, कोई भी एग्जाम हो, आता ही आता है। और बोर्ड लेवल पर भी इस चैप्टर से आप गारंटी के साथ लिख लो, आपकी अपकमिंग बोर्ड एग्जामिनेशन के अंदर पक्का ये सवाल पाँच मार्क्स का होगा। इसमें एक टॉपिक आता है जहाँ पे डेरिवेशन है, एप्लीकेशन ऑफ गाउस लॉ के तीन चार स्पेशल डेरिवेशन है, वहाँ के क्वेश्चंस गारंटेड आपके सीबीएसई बोर्ड में आएंगे। तो एक एक करके बारी बारी से हम तमाम उन चीज़ों को सीखेंगे जिससे हमारा न्यूमेरिकल भी स्ट्रॉन्ग होगा और हम पूरी कहानी को भी समझ पाएंगे। देखिए बच्चा, हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स पर आते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक फ्लक्स को समझने के लिए ना सबसे पहले हमें एरिया के बारे में समझना पड़ेगा। आप कहेंगे sir area, are you serious sir? Area तो हमें पता है क्षेत्रफल कैसे निकालता है, but to be very honest अभी जो सीखोगे आपको लगेगा वाव, है ना, वाव फैक्टर आने वाला है and you will be in love with physics. आइए देखिए, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि यहाँ पर एक स्क्वायर प्लेट दिया हुआ है, ठीक है, इस तरह से, और इसकी लंबाई या सॉरी क्या कहते हैं इसको, स्क्वायर है तो साइड सारे सेम होते हैं। मैं आपसे पूछूं बच्चा इसका एरिया कितना है, तो जो जनरल स्टूडेंट होगा जो कभी समझा नहीं है कॉन्सेप्ट को, वो यही कहेगा सर एरिया 14 मीटर का स्क्वायर। पर साइंस स्टूडेंट दिमाग लगाएगा, वो कहेगा यार 14 मीटर स्क्वायर तो आंसर है, that is magnitude, पर डायरेक्शन भी यहाँ मैटर करेगा। यानी एरिया सिर्फ एक मैग्नीट्यूड नहीं देता है, वो आपको डायरेक्शन भी देता है। जरा सोच करके देखिए, अगर मैं इसे कहूँ ये x है और ये y है, तो इसकी एरिया आप कहाँ देख रहे हैं, इसकी एरिया आप कहाँ से देख रहे हैं? आप z डायरेक्शन से खड़े होकर के देख रहे हैं। This is x, this is y, you are standing here, the out of the board, that is obviously the z axis. So area is not a scalar quantity, wrong, area vector quantity होता है, याद रखिए इसको। और इसका डायरेक्शन सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। उसमें भी दो कंडीशन आती है कि आपके पास में बॉडी कैसी है, ओपन बॉडी है या क्लोज बॉडी है, ठीक है। तो पहला पॉइंट हमें क्या समझ में आ रहा है कि area is not a scalar quantity but area is a vector quantity. अभी आपको पता चलेगा कि why this is playing a huge role in the explanation of electric flux. बने रहिएगा बच्चा लास्ट तक, देखिए पूरा सेशन, मजा आएगा आपको। सेकेंड पॉइंट, अगर आपके पास में कोई ओपन बॉडी है, ओपन बॉडी मतलब जैसे कि मान लीजिए ये कोई प्लेट है, स्क्वायर प्लेट है, ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, या कोई डिस्क है, तो ये ओपन बॉडी का जो एरिया है, जैसे आप यहाँ देख रहे थे स्क्वायर प्लेट का सरफेस के बाहर था, तो सरफेस के हमेशा परपेंडिकुलर होता है, बट सरफेस के परपेंडिकुलर तो ऊपर भी हो सकता है और किसी स्टूडेंट के लिए सरफेस के परपेंडिकुलर नीचे भी हो सकता है, तो कौन सा सही है, ऊपर या नीचे? देखिए सरफेस के परपेंडिकुलर होना चाहिए। For example if I am saying that, चश्मे का बॉक्स लेते हैं, इसे मान लीजिए थोड़ा थिन है ये, तो ये एक प्लेट हो गया, तो इसकी एरिया ऊपर भी है और इसकी एरिया नीचे भी है। बट याद रखिएगा कि किसी भी ओपन बॉडी में एरिया का कोई भी डायरेक्शन आप लो, चाहे ऊपर या चाहे नीचे, फिर आप उस पूरे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए stick with that direction. For a open body area is always perpendicular to the surface. Any one perpendicular direction will be considered as a area vector, area vector direction. But for the whole problem, not, not for the whole life. जैसे कि ऐसा जरूरी नहीं कि ओपन प्लेट के लिए हमेशा ऊपर की तरफ, नहीं, आप किसी क्वेश्चन को सॉल्व करो, अभी हम सवाल करेंगे, स्पेशली उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपने ऊपर मान लिया तो आप उस पूरे क्वेश्चन को ऊपर मान करके करो। अगर आपने नीचे ले लिया तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए नीचे मान करके चलो। That is just something like acceleration, आप कहाँ मानते हो नीचे? कुछ बच्चे कहते हैं कि सर ऊपर भी मान सकता है, मानिए, फिर वो एक्सीलरेशन माइनस हो जाएगा। काइनेमेटिक्स में आपने ये सीखा था, राइट। तो ये देखिए, तो ये ओपन बॉडी है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, दो चीज़ हो गई। और तीसरा जो मुद्दा होता है वो ये है कि अगर मान लो हमारे पास में कोई क्लोज बॉडी हो गया, ठीक है, तो क्लोज बॉडी का मतलब जैसे मान लो स्फीयर, तो इस स्फीयर के लिए एरिया वेक्टर हमेशा परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है। अब अगर कोई भी क्लोज बॉडी है तो परपेंडिकुलर सरफेस के लिए तो हमेशा ऐसे ही रहेगा, इस तरह से, यहाँ पर ऐसे, या फिर ऐसे बाहर जाने वाला डायरेक्शन या पीछे जाने वाला। तो अगर हमारे पास में क्लोज बॉडी है तो perpendicular, always perpendicular, always perpendicular. और यहाँ पर है any one perpendicular direction, any one perpendicular direction, तो कोई भी एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन इधर आउटवर्ड और इधर डाउनवर्ड। अब समझते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लक्स, अब समझने में मजा आएगा। तो कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लक्स को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल को समझते हैं पहले। मान लीजिए बच्चा यहाँ पर एक चार्ज है, ये चार्ज अपने में से क्या निकाल रहा है, चार्ज यानी रॉकी भाई, तो ऑब्वियसली रॉकी भाई अपने में से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर निकालते हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जा रहे हैं और सभी डायरेक्शन में है। मैं यहाँ पर एक प्लेट रखता हूँ, ध्यान से देखिएगा बच्चा, ठीक है, ये मैंने ऐसे प्लेट रखा, एक ये छोटा प्लेट है और ये एक बड़ा प्लेट है। आप मुझे बता सकते हैं क्या कि कौन से सिचुएशन में चांसेस हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पूरी तरह से लिंक रहेंगी, ए में या बी में?
My question is which plate will absorbs और will try to attach the entire electric field lines which is coming from small Q charges. Obviously छोटा प्लेट जो है उसमें कुछ फील्ड लाइंस, जैसे चार लोग आ रहे हैं, ये इतू सा प्लेट है, यहाँ से चार लोग आ रहे हैं, तो दो लोग लिंक हो गए, लेकिन दो लोग ऐसे चले जाएंगे। लेकिन अगर प्लेट को बड़ा कर दो ऐसे, अब चार के चार यहाँ पर लिंक हो गए, मतलब कहीं ना कहीं प्लेट की एरिया मैटर करती है, कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी बॉडी के साथ अटैच्ड हुआ तो एरिया मैटर करता है। मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स एक क्वांटिटी है PHYSICS में जो हमें ये बताती है, फ्लक्स मतलब क्वांटिटी, इलेक्ट्रिक फ्लक्स PHYSICS में क्वांटिटी है जो हमें ये बताती है कितनी फील्ड लाइन सरफेस को काटने वाली है। Is something like electric field lines linking with the surface. तो आप नोट करिएगा यहाँ पे कि कॉन्सेप्ट में number of field lines links with the surface, links with the surface is basically called your flux. मतलब this is the general meaning of flux, electric flux. अभी हम फॉर्मूले पर नहीं आए, अभी हमने इतना समझ लिया कि प्लेट छोटा होगा तो कम फील्ड लाइंस कटेंगी, ज़्यादा बड़ा होगा तो ज़्यादा फील्ड लाइंस कटेंगी। मतलब electric flux is something like कितनी फील्ड लाइंस कट रही हैं सरफेस के साथ, मतलब एरिया का रोल हो गया, एरिया बड़ा है तो ज़्यादा हो गया, एरिया छोटा है तो कम हो गया। साथ में इलेक्ट्रिक फील्ड का भी खेल यहाँ चल रहा है। सो इलेक्ट्रिक फ्लक्स कुछ कुछ क्वांटिटी ऐसी लग रही है जिसके अंदर दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन होने वाला है, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया का। जस्ट इमेजिन अगर मैं यहाँ पर चार्ज को बढ़ा दूँ, I am taking 2 coulomb charge, I am taking 3 coulomb charge, I am taking 4 coulomb charge. So the moment when I am increasing the value of charge, the electric field is also increasing. Hence, the more electric field lines links the surface, hence flux will be increases. मतलब फ्लक्स क्या है? तो flux is basically a product of electric field as well as area. लेकिन PHYSICS में प्रोडक्ट भी दो तरह का होता है। अब यहाँ जबरदस्त कॉन्सेप्ट आपका वेट कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, आपको मजा आएगा। जैसे हमने अब ये कह दिया कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इसको हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, दो तरह से पॉसिबल है, ई डॉट ए और ई क्रॉस में ई, एरिया वेक्टर है, क्योंकि प्रोडक्ट हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस छोटे एरिया के साथ कम है, बड़े एरिया के साथ ज़्यादा है, तो मल्टीप्लिकेशन तो PHYSICS में दो तरह का होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, एरिया भी वेक्टर है, तो ई डॉट ए भी हो सकता है, ई क्रॉस ए भी हो सकता है। फिर साइंटिस्ट लोगों ने दिमाग लगाया, क्या दिमाग लगाया जरा देखिएगा ध्यान से। ऐसे यहाँ पर मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे पैरेलल आ रही है, बराबर, ध्यान से देखिएगा बच्चा जो मैं आपको समझा रहा हूँ। पहले प्लेट ऐसे रखी गई है, this is the position of plate 1।
ऐसे थ्री डी में है, राइट। और दूसरे सिचुएशन में येलो कलर हम फिर से लेते हैं, these are electric field lines, और अब इस सिचुएशन में जो हमारी प्लेट रखी गई है वैसे लेटा दी गई है, सेम प्लेट सेम एरिया की, ऐसे ऐसे। तो यहाँ पर ऐसे रखी है प्लेट और यहाँ पर ऐसे रखी है प्लेट। आप बताइए जो चार पीली लाइन है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, किसमें मैक्सिमम होगा, यहाँ पर या ऐसे? आपका आंसर है सर जब आप ऐसे इस वाले एग्जाम्पल में, यहाँ वाले एग्जाम्पल में क्रॉस में जा रहे हो तो यहाँ पर दो पीली लाइन कटती हुई नहीं दिख रही हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे ही हम सर आप ऐसे रखते हो तो चार की चारों लाइन आपके हाथों के साथ कट रही है, मतलब यहाँ पर फ्लक्स मुझे मैक्सिमम मिल रहा है, फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, और यहाँ पर फ्लक्स मुझे मिनिमम मिल रहा है। थियोरेटिकली सोचिए कहाँ मिल रहा है फ्लक्स, यहाँ या यहाँ? ऑब्वियसली यहाँ मिल रहा है। तो इसका मतलब है अगर मुझे फ्लक्स को मैक्सिमाइज करना है तो मैं अगर ई डॉट ए को तोड़ता तो ये मेरा ई ए कॉस जीरो होता और ये होना चाहिए था ई ए, अ, साइन जीरो। अब जरा देखिए ध्यान से, ये ओपन बॉडी है, ओपन बॉडी के लिए एरिया कहाँ होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर, यहाँ भी हो सकता है, इस तरफ भी हो सकता है, यहाँ ऊपर भी हो सकता है और नीचे भी हो सकता है। अगर मैं एरिया यहाँ लेता हूँ तो इलेक्ट्रिक फील्ड पीली वाली लाइन और व्हाइट वाली लाइन के बीच में एंगल कितना है, जीरो। कॉस जीरो की वैल्यू कितनी है, वन। तो ये बिल्कुल सही है, फ्लक्स मुझे मैक्सिमम मिल रहा है। समझ गए। यहाँ देखिए, यहाँ बच्चा लोग आपका थीटा कितना है, एरिया ऊपर है और ये ऐसे जा रहा है, तो यहाँ पर साइन जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पर साइन ई क्रॉस एस, ये साइन थीटा होगा, और थीटा कितना है, 90 डिग्री है। कैसे 90 डिग्री है, पीली वाली लाइन और व्हाइट वाली line, area vector, this is area vector, this is electric field, this is area and this is electric field. तो यहाँ ई और ए के बीच में एंगल जीरो है, जब मैं कॉस लेता हूँ तो फाई मुझे मैक्सिमम मिल रहा है, मतलब ये चीज़ प्रूफ हो रही है कि हाँ बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर भी मैक्सिमम मिल जा रहा है, जो कि थियोरेटिकली ये बात गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर तो मैक्सिमम नहीं मिलना चाहिए था, यहाँ तो मिनिमम मिलना चाहिए था, यहाँ मिनिमम मिलना चाहिए था। लेकिन एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर मैं क्रॉस ले लूं, क्रॉस प्रोडक्ट लूं, तो मुझे फ्लक्स की वह वैल्यू नहीं मिल रही है जो यहाँ करेक्शन के साथ मिल रही है। इसीलिए बच्चा जब हम बात करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लक्स की, तो फ्लक्स के फॉर्मूले में ई डॉट ए आता है, because पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन आपके सामने है कि क्यों कॉस लेते हैं, क्यों क्रॉस प्रोडक्ट नहीं करते, क्योंकि क्रॉस में पूरी थियरी गलत हो जाती है। Is it clear? So what is electric flux? Electric flux is basically product of electric field and area vector. और कौन सा प्रोडक्ट? तो इसे हम स्केलर प्रोडक्ट कहते हैं। एक स्लाइड पर और चलते हैं।
तो यहाँ पर आपके फ्लक्स का पॉइंट आ गया phi is equal to vector E vector A, यानी ये हुआ आपका E A cos theta, correct. This is the wonderful formula of flux. Now the next point is, flux आपका जीरो भी हो सकता है, फ्लक्स आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, फ्लक्स आपका नेगेटिव भी हो सकता है। जीरो कब होगा बच्चा? जब ई और ए एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, क्योंकि थीटा 90 डिग्री हो जाएगा। थीटा 90 होते ही कॉस 90 जीरो हो जाता है। पॉजिटिव कब होगा? जब ई और ए वो दोनों सेम डायरेक्शन में हो, थीटा आपका जीरो होगा, कॉस जीरो वन होता है। और जब आपका ई एंटी पैरेलल हो ए के, तो थीटा आपका 180 होगा और माइनस भी हो सकता है। कुछ बच्चे यहाँ पर ऑफलाइन में हमसे पूछते हैं, वो ही वाला डाउट मैं यहाँ लेता हूँ आप लोग का, और इसके अलावा भी कोई डाउट हो तो you can comment कि सर एरिया मैं इधर लूँ तो, मैं बोलता हूँ स्वागत है आपका, लीजिए। तब अगर यहाँ लेते हो तो भी थीटा 180 आएगा। 180 यहाँ रखोगे तो कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन होती है, बट फिर भी मैग्नीट्यूड ई ए ही आया। यानी यहाँ पर अगर मैं एरिया को स्विच करता हूँ तो मेरे को थियोरेटिकली फ्लक्स मैक्सिमम वैल्यू के साथ मिल रहा है, माइनस रिवर्स जरूर करेगा डायरेक्शन को, बट मैक्सिमम दे रहा है। बट अगर मैं एरिया यहाँ भी लूँ तो भी थीटा 90 है, तो भी मेरे को ई क्रॉस ए पे जाने पर ई ए ही मिल रहा है, विच इज नॉट गुड, क्योंकि ई ए मिल ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पर फील्ड लाइंस कट ही नहीं रही हैं, तो मैक्सिमम नहीं हो सकता है, मिनिमम हो सकता है। मैक्स टू मैक्स कितना हो सकता है? ई इंटू ए, और वो कॉस लेने पर ही आता है, इसीलिए बच्चा क्रॉस नहीं लिया जाता है, क्रॉस प्रोडक्ट नहीं लिया जाता, लेकिन कौन सा प्रोडक्ट लिया जाता है? डॉट प्रोडक्ट लिया जाता है। तो पहले हमने क्या समझा, एरिया क्या है। एरिया समझने के बाद हमने क्या समझा कि it's a product of electric field and area. फिर हमने क्या सीखा कि कौन सा प्रोडक्ट, स्केलर या वेक्टर, तो स्केलर प्रोडक्ट। फिर हमने क्या सीखा कि इसके कौन-कौन से वैल्यू हो सकती है, तो पॉजिटिव, नेगेटिव, जीरो, सब कुछ हो सकता है। अब दूसरी सबसे खास बात, अगर किसी क्लोज बॉडी के अंदर, ध्यान दीजिएगा बच्चा, क्लोज बॉडी है, इस क्लोज बॉडी में से अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे बाहर की तरफ आ रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है, तो there is a positive charge inside the body. ये सब आपके टेक्स्ट बुक के एकदम की पॉइंट्स है, the highlighted points of your text book. No need to open the text book, if I open the text book you will see the same point. और अगर मान लीजिए कि electric field lines close body के अंदर आ रही हैं ऐसे, इसका क्या मतलब हो सकता है? There is a negative charge, तो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, फ्लक्स भी नेगेटिव होगा और नेगेटिव चार्ज इनसाइड है, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा हो रहा है। एक और बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, जैसे मान लीजिए कि क्लोज बॉडी है और इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे एंट्री लेके बाहर निकल गई, तो इसका टोटल फ्लक्स कितना होगा? तो इस बॉडी का जो नेट फ्लक्स होता है वो ज़ीरो हो जाता है। पूछिए क्यों? क्योंकि इस पर्टिकुलर जगह पर क्योंकि ये क्लोज बॉडी है तो एरिया सरफेस के परपेंडिकुलर हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, पीली वाली लाइन देखिए किधर जा रही है, राइट साइड, बल्कि एरिया सरफेस के परपेंडिकुलर इधर होगा। थीटा कितना हुआ 180, तो फाई कितना हुआ माइनस में ई ए। और अगर हम यहाँ देखें बच्चा लोग तो यहाँ एरिया इस तरफ है, सरफेस के परपेंडिकुलर, ऑलवेज आउटवर्ड, सरफेस के perpendicular for a close body, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी यहाँ पर है। सो यहाँ पर एंगल कितना हुआ 0 डिग्री, तो फाई बराबर कितना आया ई ए, 0 डिग्री में ई ए आता है, phi is equal to E A हो जाता है। यहाँ लिख भी लेते हैं, तो यहाँ पर थीटा बराबर 0 है, 0 रखने पर यह आपका ई ए होगा। यहाँ पर भी थीटा 90 तो फ्लक्स 0, हाँ ये आपका ई ए आपका 0 ही हो गया, और यहाँ पर आपका माइनस में ई ए, ठीक है, इन्हें नोट करिएगा। तो अब एक तरफ माइनस ई एक तरफ प्लस ई, तो नेट कितना हो गया बॉडी का 0। ये बहुत बार जेईई मेंस एडवांस और नीट में पूछा गया है कि we have a close body, the body and the electric field lines are entering and then coming out from the another side of the close body, what will be the net flux? It is going to be 0। आपके टेक्स्ट बुक में भी क्वेश्चन है, will understand that question as well, but एक एग्जांपल से और एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छा कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हमारे पास डिस्क है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, this is disc having area A. बच्चा लोग ये वाला एंगल दिया है 45 डिग्री, आपसे पूछा गया है इससे रिलेटेड फ्लक्स बताओ। पहला option E A by root two, दूसरा ऑप्शन ई ए, तीसरा ऑप्शन 0 और चौथा ऑप्शन नन ऑफ दिस। मन तो कर रहा है कि आप लोगों को दे दूँ टास्क, आप कमेंट करके बताओ, बट समझाता हूँ। मैक्सिमम स्टूडेंट जब भी इसे पढ़ाया जाता है, चाहे ऑनलाइन बैचेस में हो चाहे ऑफलाइन, स्टूडेंट्स यही आंसर देते हैं कि सर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के बीच में एंगल 45 है, so the answer would be E A by root two. But this is absolutely wrong. The reason is आपने ध्यान से समझा नहीं। ये एक डिस्क है, डिस्क एक ओपन बॉडी होता है और ओपन बॉडी की एरिया कोई भी एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन होती है, यानी अगर इससे डायरेक्शन लूँ मैं एरिया का ऐसे बाहर की तरफ, तो मेरे पेन को ध्यान से देखिए, ऐसे बाहर, अंदर भी ले सकते हो, इमेजिन कर लो अंदर है। So what is the angle between this plane and electric field? Because ultimately phi is equal to E dot A. So what is the theta? Theta is basically the angle between electric field and area. So the answer would be theta equals to 90 degree, और phi 90 रखते ही आपका आंसर क्या होगा, 0। तो the answer would be 0 degree, sorry 0। समझ गए? So whenever you are dealing with flux, try to remember the concept <coughs> that area is not a scalar quantity, it is a vector quantity. And if you are dealing with an open body, any one perpendicular direction, either you take this one coming out of the board or you take inside the board. ठीक है, अगर अंदर की तरफ जाएगा तो भी एंगल कितना होगा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ 90 डिग्री, फील कर लीजिए, तो आपका आंसर हर बार क्या होगा, 0 ही होगा।
चलिए अब आइए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। अगले सवाल पर चलते हैं। Two point charges Q one and Q two of magnitude इतना respectively are placed 0.1 metre apart. Calculate the electric fields at a point A, B and C shown in the figure. तो हमें डायग्राम दे रखा है और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है। हाँ, इस फ्लक्स के बाद में यही टॉपिक है, इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़े ना अभी, फिर फ्लक्स आया। ओके, आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से ही चल रहे हैं। चलिए तो सवाल जरा एक बार फिर से देखते हैं। तो Q one Q two है, Q one Q two और क्यू थ्री कहाँ बना है, ये थोड़ा ब्लर हो गया है। क्यू वन एंड ये क्यू टू है चार्ज। ये वाला जो डिस्टेंस दे रखा है बच्चा वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच है, ये है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच, ये है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव यहाँ से यहाँ तक का, एंड ये आप लोगों का ज़ीरो पॉइंट वन है, ज़ीरो पॉइंट वन है। And I think C point is nothing but that is a point. Charges आपको यहीं पर दिए हैं, एक आपका ten raise to eight coulomb है, minus eight coulomb, Q one इतना है और क्यू टू माइनस टेन है, क्यू टू आपका ये है, ठीक है। आगे बोलता है ए बी सी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो, तो ए मिड में है, बी यहाँ पर है और सी यहाँ पर है। चलिए एक एक करके समझते हैं, आसान सा सवाल है। आपको निकालना है इस बार इलेक्ट्रिक फील्ड, ध्यान देना। सबसे पहले हम ए पॉइंट पर निकालते हैं। जब भी आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो हमेशा ये ध्यान रखो नंबर ऑफ चार्ज सिस्टम में कितना है। This will help you always बच्चा, even in a derivation this will help you a lot. हमेशा ध्यान रखिए in the calculation of electric field system में क्या देखो, नंबर ऑफ चार्ज। Then जितने नंबर ऑफ चार्जेस होते हैं उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड्स होती है। अब क्योंकि सिस्टम में दो चार्जेस हैं तो दो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, तो इस पॉइंट पर इसकी वजह से भी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा और इसकी वजह से भी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। क्लियर है बात? ठीक है। तो इस पॉइंट पर जो ये नेगेटिव चार्ज है क्यू टू माइनस में, वो इलेक्ट्रिक फील्ड इनवर्ड छोड़ रहा होगा ऐसे ए पॉइंट पर, और इस पॉइंट पर ये पॉजिटिव चार्ज है तो उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ रही होगी। Now electric field is a vector quantity, both are generating the field lines in the same direction, so the result would be plus. यानी इसकी वजह से K Q by R square, मैं यहाँ लिखता हूँ K Q by R square. ऐसे एग्जाम्पल्स कराऊंगा बच्चा, अगर आप ध्यान से सुन ले गए ना आपको PHYSICS में प्यार हो जाएगा, भूल जाएंगे आप अपनी वाली अपने वाले को, है तो ठीक है, दोनों पर लागू होता है, अपने तो PHYSICS है बच्चा लोग। के के की जगह पर nine into ten power nine, charge, charge आपका टेन रेस टू माइनस में एट, और डिस्टेंस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है, यानी five by hundred and five by hundred. देखिए क्या किया मैंने, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को तोड़ दिया, आर का स्क्वायर है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव पॉइंट को हटाएंगे तो फाइव बाई हंड्रेड, तो five by hundred, five by hundred दो बार लिखा। कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर यहाँ माइनस है तो माइनस कुछ ले नहीं रहे हो आप, यहाँ प्लस करो तो आंसर तो जीरो होना चाहिए। यही समझना बहुत अच्छा है, यहाँ पर बच्चों को डाउट होता है।
तो डाउट को क्लियर करता हूं मैं। जब भी आप इलेक्ट्रिक फील्ड के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो या, अ, कूलम्स लॉ के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, तो चार्ज को नेगेटिव अगर आपने देख लिया तो उनकी वैल्यू को कभी भी रखो मत, क्योंकि नेगेटिव की वजह से तुमने डायरेक्शन तो कंसिडर कर लिया ना। Then if you are writing K Q by R square, तो in that K Q by R square always consider that Q as a magnitude, because direction आपने कंसिडर कर लिया। अब जस्ट इमेजिन अगर ये दोनों प्लस होते तो ये बेचारा ऐसे छोड़ रहा होता और ये बेचारा ऐसे छोड़ रहा होता आउटवर्ड, तो दोनों अपोजिट होते, तो instead of plus I would have taken minus. Got the point बच्चा लोग? Still if you are facing problem, मेरे को इंस्टाग्राम पर इस जगह पर मेरे को वो कर देना, टैग कर देना, Sachin underscore sir underscore physics insta I D है, और you can comment here. Clear ना? ठीक है, तो चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई साहब। क्या है, यहाँ का चार आठ के साथ चला जाएगा। अभी देखो फिर से अप्रॉक्सीमेशन पे मैं घुस रहा हूँ। <coughs> नौ दूनी अट्ठारह बटे में पच्चीस, या फिर ऐसा काट देते हैं ना इसको, थोड़ा और आसान हो जाएगा। पाँच चौके बराबर ना, तो नौ चौक छत्तीस, नौ दूनी अठारह चौक बहत्तर, तो सेवेंटी टू इंटू नौ में से आठ गया तो एक, और ये दो तीन, तो टेन पावर में थ्री। कैन आई राइट बच्चों सेवन पॉइंट टू, पॉइंट को इधर लेकर के आया इस तरफ, जब भी पॉइंट को शिफ्ट करो तो पावर में पॉजिटिव चढ़ाइए, जितने भी पॉइंट शिफ्ट करोगे तो ये आपका हो गया टेन पावर फोर। इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होता है, newton per coulomb is the unit of the electric field. ठीक है, तो seven point two ten power four newton per coulomb, I think वो वहां पर एक पॉइंट छूटा है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला एफ अपॉन क्यू होता है, तो फोर्स का न्यूटन, चार्ज का कूलम। तो this is the answer of the first question. A point पर अपने निकाल लिया। क्या बच्चा ऐसे ही आप बी पॉइंट और सी पॉइंट पे भी निकाल सकते हो? चलो देख लेते हैं, बी पॉइंट पर भी देखते हैं। तो अगर मैं बी पॉइंट पर देखूं, only you have to focus on the direction. B point पर इस पॉजिटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड होगा, ये नेगेटिव है, इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जाएगी। अब देखिए दोनों अपोजिट हो गया। फिर से समझिए, बी पॉइंट पर इससे इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी आ रही होगी, आउटवर्ड, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज आउटवर्ड देता है। और बी पॉइंट पर इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे जा रही होगी, ऐसे, तो दोनों ही अपोजिट है, इसलिए इस बार माइनस होगा। तो हम लिखेंगे K Q by R one का स्क्वायर जो पॉजिटिव है, के क्यू वन, तो दोनों सेम ही है, और दूसरा के क्यू अपॉन में are to square. अब सर आपने आर वन are to क्यों करा? Because distance अलग अलग है, इस चार्ज से ये डिस्टेंस जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, लेकिन इससे देखिए तो डिस्टेंस अलग है। तो हम के क्यू को कर लेते हैं कॉमन, वन अपॉन में आर वन, तो इसकी वजह से है आपका जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव का स्क्वायर, एंड then बच्चा यहाँ पे minus one upon zero point zero five plus zero point zero five, यानी कि जीरो पॉइंट वन और ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो जीरो पॉइंट वन फाइव।
का स्क्वायर। अब कर लोगे ना अप्रॉक्स मेथड से, डू इट, ये आपका टास्क हो गया। ठीक है, अभी सी पॉइंट पर आते हैं। इस सी पॉइंट पर देखो पॉजिटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ होगी और नेगेटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ होगी, ऐसे। अब क्या करेंगे, दोनों के बीच में एंगल, ये एंगल कितना होगा बच्चा, तो ये 0.1 है, ये भी 0.1 है, ये भी 0.1 है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल हुआ। ये 60 है तो ये आपका 120 है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस सेम है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस सेम है, तो ये भी ई हुआ और ये भी ई हुआ। ऐसा आपने कूलम्स लॉ में भी किया था। तो this is going to be E square plus E square plus two E square cos 120 which is minus 1 upon 2, 2 का कैंसिल आउट, तो आंसर आएगा E which is nothing but that is K Q by R square. Put K 9 into 10 power 9, charge value 10 raised to minus 8, do not take minus, R के जगह पर 0.1 का square. What is R? R is basically the distance of the point from the charge. Point from the charge, it is 0.1. That's it. तो क्या सीखा आपने इस क्वेश्चन के अंदर? अब यहाँ से एनसीईआरटी के इस सवाल को जिसने ढंग से सीखा वो कैसे भी क्वेश्चन को कर सकता है। हमने यहाँ पे ये सीखा कि जब भी हमें इलेक्ट्रिक फील्ड डील करना होता है हम नंबर ऑफ चार्ज देखेंगे, फिर अगर माइनस है तो हम डायरेक्शन बदलेंगे और उस हिसाब से प्लस आएगा तो प्लस करेंगे, माइनस आएगा तो माइनस करेंगे। बीच वाले पॉइंट पर दोनों का प्लस आ रहा था, प्लस कर दिया, इस पॉइंट पर अपोजिट था, माइनस किया, यहाँ पर एंगल मेथड लगा दिया। अब ये भी ध्यान रखिए कि एंगल मेथड कब लगाते हैं। एंगल मेथड हमेशा हम तभी लगाते हैं जब वेक्टर क्वांटिटी हो। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है? Yes, its direction is always in the direction of force, लिखवाया है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके ओके ओके। अच्छा बच्चा, अगर मैंने कहीं पे कैलकुलेशन एरर किया होगा तो मेरे को माफ़ कर देना, हाँ। बाकी मेथड सही है। 72 जैसा मुझे कुछ यहाँ पर लगा नहीं, कैलकुलेशन है वो आप चेक कर लीजिएगा। ए पॉइंट तो ये रहा, तो ए पॉइंट पर तो इनका आंसर ये रहा, सही है सही है, 7.2 टेन रेज टू फोर बिल्कुल सही है, 10 पावर। जय शंभू। ओके, कभी कभी कुछ बच्चे होते हैं अच्छा ही नहीं देखते, फिर वो यही देखेंगे अरे सर गलत हो गया आपका तो। चलिए अगला जो प्रश्न है वो थोड़ा छोटा हो गया है, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक से लिए हैं, बट कोई नहीं, फिर भी आई होप आप इसको थोड़ा पढ़ पा रहे होंगे। अगर यहाँ ना समझ पड़े तो मैं टेक्स्ट बुक ओपन कर देता हूँ। चलो टेक्स्ट बुक ही ओपन कर देते हैं, फिर आ जाएंगे स्लाइड पे। 1.9 है ना, ये रहा, ये देखिए, तो डाइपोल में घुस गए। 1.9, अब हमें डाइपोल करना पड़ेगा पहले, हमारे स्लाइड मेकर ने गलती कर दी है। जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग।
डाइपोल, ठीक है, पहले डाइपोल समझ लेते हैं, फिर 1.10 पर आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आगे पीछे थोड़ा सा हो गया, it's okay, it's okay, sometime it happens. अगला जो टॉपिक है बच्चा वो है इलेक्ट्रिक डाइपोल। समझते हैं क्या चीज़ है ये डाइपोल। देखिए सबसे पहले तो इसके नाम से पता चल रहा है कि डाई का मतलब होता है दो और पोल का मतलब होता है पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस, जैसे नॉर्थ पोल साउथ पोल। तो if you consider north as a positive and south as a negative, तो it's something like that. Dipole. Scientist लोगों ने कहा यार कि अगर एक नेगेटिव चार्ज है और सेम अमाउंट का एक पॉजिटिव चार्ज है के बीच में एक प्रॉपर सेपरेशन है, सपोज ये सेपरेशन जैसे ये ओरिजिन है, ओरिजिन मतलब ज़ीरो ज़ीरो, तो ये आपका माइनस ए है और ये आपका प्लस है। बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर, आप अभी ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहता हूँ, कंफ्यूजन क्या रहता है। इसके बीच का जो प्रॉपर डिस्टेंस है वो टू ए है। मैंने कहा डिस्टेंस तो, तो टू ए ही होगा ना। कुछ बच्चे बोलते हैं सर ये तो माइनस है, माइनस है प्लस है जीरो। बाबा ये पोजीशन को रिप्रेजेंट किया है, ओरिजिन अगर मान रहे हो तो ये माइनस है और ये प्लस है, बट डिस्टेंस कभी जीरो थोड़ी हो सकता है, वो तो माइनस लेते नहीं है ना, तो प्लस ही रहता है। तो डाइपोल का मतलब होता है इट्स अ सिस्टम, एक तरीके का सिस्टम आप कह सकते हो, it is a system of two opposite charges of same magnitude, of same magnitude, ठीक है, fixed at some finite distance. इसका क्या मतलब हुआ कि एक ऐसा सिस्टम जो कि दो अपोजिट चार्जेस से मिलकर बनता है, सेम मैग्नीट्यूड का, प्लस माइनस दस प्लस दस, और उनके बीच में एक फिक्स्ड डिस्टेंस होती है, उसे हम डाइपोल कहते हैं। फिर डाइपोल की क्वांटिटी को बताने वाले, डाइपोल की जो स्ट्रेंथ होती है, उसका जो स्ट्रेंथ होता है ना बच्चा, कि ये डाइपोल, जैसे मार्केट में तो कितना भी डाइपोल हो सकता है, हवा में चार्जेस कहीं पर भी हो सकता है। ये डाइपोल का कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है कि अ, अभी आप आगे सेकेंड चैप्टर में पढ़ेंगे, केमिस्ट्री में थोड़ा थोड़ा आपने पढ़ा होगा, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, और एक होता है जैसे एच टू ओ है। तो एच टू ओ की खास बात क्या है कि उसमें हाइड्रोजन के दो लोग हैं और एक ऑक्सीजन है, तो उसमें ना बच्चा लोग परमानेंट डाइपोल होता है। उसका स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि डाइपोल उसको बचा कर बना कर रखता है एच टू ओ। लेकिन ऑक्सीजन में जहाँ ऑक्सीजन है वहीं ऑक्सीजन है, उसमें डाइपोल नहीं होते। तो ये जो बॉन्ड्स के स्ट्रक्चर होते हैं केमिस्ट्री में, कहीं ना कहीं वो लिंक होते हैं PHYSICS के यहाँ से, है ना, जिसको पोलराइजेबिलिटी भी कहते हैं, केमिस्ट्री में थोड़ा सा है, साइड करते हैं, अभी अपने अपने PHYSICS के साथ चलते हैं। क्या चीज़ है डाइपोल? एक सिस्टम, हम क्या पढ़ रहे हैं? चार्ज। चार्ज में एक ऐसा सिस्टम जहाँ पर एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव हो, प्रॉपर डिस्टेंस हो, तो उसको हम डाइपोल कहते हैं। ये डाइपोल कितना अच्छा है कितना बुरा है उसकी बात बताने वाली क्वांटिटी को हम कहते हैं डाइपोल मोमेंट। प्लीज याद रखिएगा, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। ऐसा ही एक चीज आपको मिलेगा कहाँ पर, चैप्टर नंबर 4 में, जहाँ आपको सुनने को आएगा MDM, magnetic dipole moment. और इस क्वांटिटी को रिप्रेजेंट किया जाता है P से और इसका फॉर्मूला होता है Q into two A, मतलब कि कोई भी चार्ज का मैग्नीट्यूड दोनों में से और उनके बीच का प्रॉपर डिस्टेंस। अच्छा, अब जरा देखिए कि ये वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन कहाँ होगा। तो इसका डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा सवालों को डील करने के लिए। Always from negative charge to positive charge. तो इसका डायरेक्शन कहाँ होता है, हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है। तो नेगेटिव चार्ज से कहाँ होता है, पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है। तो डाइपोल का डायरेक्शन हमेशा माइनस से प्लस की तरफ होता है। It's a vector quantity. इस पे नेट चार्ज कितना होता है, तो क्लियरली विजिबल, इस पे नेट चार्ज जीरो होगा। क्यों? क्योंकि ये माइनस है, ये प्लस है, ओवरऑल आंसर जीरो। लेकिन जो आपका नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है that can not be zero at all. ऐसा क्यों, जरा समझिए ध्यान से। अगर मैं आपसे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड पूछूं यहाँ बीच में, तो पॉजिटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे गई और नेगेटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे गई। ध्यान से बच्चा, मैंने गलत करा। ये पॉजिटिव है ना, ये वाला पॉजिटिव है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा आउटवर्ड देगा, और ये नेगेटिव है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा ही देगा, इनवर्ड। तो ये इनवर्ड और ये आउटवर्ड, तो दोनों का डायरेक्शन क्या हो गया, सेम। जीरो हो सकता है क्या? नहीं, बिकॉज तब इलेक्ट्रिक फील्ड आपका ऐड हो जाएगा। अभी आपने एक एग्जांपल में देखा। सो, किसी भी डाइपोल की वजह से नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो कभी नहीं होता है, लेकिन हाँ आपका जो टोटल चार्ज होता है वो जीरो होता है, क्योंकि मैग्नीट्यूड सेम है। तो ये आपके इलेक्ट्रिक डाइपोल के पॉइंट्स हो गए। अब हम आगे दो डेरिवेशन करेंगे जो कि बहुत खास है बच्चा, <coughs> बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है कि dipole in a uniform external field. तीन है इनफैक्ट इसके पॉइंट है आपके एनसीईआरटी में, पेज नंबर 27 पे है। Dipole in a uniform electric field. Uniform electric field का क्या मतलब है तो वो समझते हैं पहले। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब होता है कि जिस पर मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड हर जगह पर सेम हो और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक दूसरे की इस तरह से पैरेलल हो। इसमें मैंने एक डाइपोल रखा थीटा जितने एंगल पर। डाइपोल है तो एक ऑब्वियसली माइनस चार्ज होगा, एक आपका प्लस चार्ज होगा और इसके बीच में एक प्रॉपर डिस्टेंस होगी। ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, up to three marks, three marks derivation, a very very special topic for all the competitive exam just like JEE and NEET. उसमें भी नीट से बहुत पूछते हैं यहाँ से सवाल। तो डाइपोल का कैसा बिहेवियर होगा अगर मैं किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दूं, तो जरा देखिए फोर्स की हम बात करते हैं।
force on positive charge, क्या इसकी वैल्यू Q इंटू ई होगा? हाँ सर। कैसे? आपको कॉन्सेप्ट याद आया रॉकी भाई वाला, इसी लेक्चर में सिखाया। किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, ये पीली वाली लाइन इलेक्ट्रिक फील्ड है, किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जब कोई चार्ज आ जाता है गरुड़ा, तो मार खाता है इस फॉर्मूले से। मार खाने का मतलब फोर्स Q इंटू ई के बराबर। और अगर मैं फोर्स ऑन नेगेटिव चार्ज की बात करूं, फोर्स ऑन नेगेटिव चार्ज, तो क्या इसकी वैल्यू क्यू ई ही होगी? वैल्यू क्यू ई ही होगी, लेकिन डायरेक्शन क्या होगा? तो ये पॉजिटिव चार्ज इस तरफ जाने की कोशिश कर रहा होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन प्लस से माइनस होता है, प्लस माइनस की तरफ भागता है, और इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन प्लस से माइनस होता है, हमेशा प्लस से माइनस। ऐसे बहुत सारे सवाल आपके होंगे, एग्जाम्पल 1.8 यही था। तो माइनस किसकी तरफ भागने की कोशिश करेगा? प्लस की तरफ। तो देखिए दोनों पर मैग्नीट्यूड तो सेम है, क्यू ई और क्यू ई, लेकिन दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, इसीलिए जो नेट फोर्स है वो बच्चा लोग क्या हो जाएगा? जीरो। नेट फोर्स क्या हो जाएगा? जीरो। अब क्यों नेट फोर्स जीरो हुआ? क्योंकि ये डाइपोल के चार्जेस भी सेम होते हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड भी हर जगह सेम है, बिकॉज ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर किसी भी बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है, क्या है? नेट फोर्स जीरो है, तो इसका मतलब है कि वो बॉडी मूव कर सकती है क्या? कभी नहीं। इसका मतलब है बॉडी इक्विलिब्रियम में, PHYSICS की भाषा में, और वो भी कौन सी इक्विलिब्रियम? Linear equilibrium. आप यहाँ पर नोट अगर बना रहे हैं तो यहाँ लिखिए कि if the net force on the body is zero then the body is said to be in linear equilibrium. मैं इसके ऊपर फोर्स लगा रहा हूँ, एक यहाँ से भी 10 न्यूटन से और एक यहाँ 10 न्यूटन से, बॉडी चलेगी नहीं, बॉडी एज इट इज रहेगी। So there is no movement, linear movement, translation motion of this dipole at all. But फिर भी थोड़ा ध्यान दीजिए, अगर इसी बॉडी पर मैं एक फोर्स ऐसे ऊपर लगा रहा हूँ और एक फोर्स नीचे लगा रहा हूँ, 10 न्यूटन से ऊपर 10 न्यूटन से नी-, नीचे, बॉडी देखो घूम जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। इसे कौन सा चीज़ कहते हैं? रोटेशनल इफेक्ट कहते हैं। और कौन सा इम्पैक्ट कहते हैं? Impact of couple, impact of torque. Torque क्या होता है? टॉर्क किसी भी बॉडी को घुमाने में मदद करता है। कैसे निकाला जाता है? 11th में पढ़े थे, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो आइए हम समझते हैं कि यहाँ पर टॉर्क की वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि टॉर्क तभी निकलेगा अगर बॉडी पर जो पेयर ऑफ फोर्सेस लग रहे हैं उनके मैग्नीट्यूड सेम हो और वो एक लाइन पे ना हो। ये यहाँ जा रहा है, ये यहाँ जा रहा है, तो आप इसके बाद में ये लाइन नोट करके लिखिए, here in this situation this two forces are of equal magnitude and not acting on a linear way, और they are not in a collinear form. Collinear form का मतलब क्या होता है कि एक ही लाइन पे ना हो। आप ऐसा लिख दीजिए दे आर नॉन कोलिनियर। तो अगर आपको कुछ कुछ 11 की PHYSICS का कहानी याद आ रहा हो, आप सोच रहे हैं कि सर कहाँ से 11 की PHYSICS भी आपसे पढ़ते हैं, चैनल, चैनल पर है बच्चा, सब देखिए।
Two forces of equal magnitude whenever acts on the body and if they are non-collinear they always creates a couple. Couple की ये शर्त होती है कि फोर्स इक्वल मैग्नीट्यूड के होने चाहिए और लीनियर नहीं होने चाहिए, नॉन लीनियर होने चाहिए। नॉन लीनियर मतलब एक लाइन पे ना हो, ये इस लाइन पर है, ये इस लाइन पर है, दोनों अलग अलग लाइन पर है, इसीलिए ये कपल क्रिएट करेंगे, मतलब टॉर्क बनाएंगे। और वो जो टॉर्क होगा उसका फॉर्मूला होता है बच्चा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये दोनों का फोर्स इतना हो गया और दोनों के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना, तो जरा वो देखिए, ठीक है। तो ये थीटा है तो ये भी थीटा है भाई, पैरेलल है, और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुआ दोनों फोर्सेस के बीच में, एक फोर्स ऐसे जा रहा है, एक फोर्स ऐसे जा रहा है और एक फोर्स ऐसे जा रहा है, के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो गया। अब अगर ये थीटा है तो बच्चा लोग ये आपका क्या होगा, टू ए साइन थीटा, क्योंकि ये टू ए का टू ए साइन थीटा और ये आपका क्या है, टू ए कॉस थीटा। इसीलिए यहाँ पर हो जाएगा फोर्स, कोई भी एक फोर्स ले लो, Q into E perpendicular distance two A sine theta. अच्छा अच्छा अच्छा, अभी अभी आपने देखा कि जो हमारा इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट होता है वो Q into two ए होता है, तो ये जो Q into two ए है बच्चा वो बन जाएगा P and then E sine theta, that means P cross में E is the formula of torque. तो यहाँ पर इस थियरी में एक बहुत अच्छी बात निकल के सामने आ गई है कि टॉर्क का मतलब क्या होता है। टॉर्क बॉडी को घुमाता है, कौन सी बॉडी को, डाइपोल को, और वो भी कब डाइपोल नाचेगा, जब वो एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, वो भी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में होगा, तो हमेशा वो नाचने लगता है, टॉर्क आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा भी इसमें और भी पॉइंट्स है, बट वो आपके नीट के लेक्चर्स में मैं एक्सप्लेन करूंगा, तो नीट के भी वीडियो चैनल पर लगातार आ रहे हैं बच्चा, so be a part of this batch, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए तो टॉर्क हो गया। अब यहाँ से की पॉइंट्स, स्पेशल केस याद रखिए। स्पेशल केस ये है कि अगर मैं थीटा ज़ीरो कर लूँ, थीटा नाइन्टी कर लूँ और थीटा वन एटी कर लूँ, पॉसिबल है? हाँ, डाइपोल अगर ऐसे हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ नब्बे डिग्री का एंगल बना रहा है, तो टॉर्क आपको मिलेगा पी ई, थीटा ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो हो जाएगा टॉर्क, और यहाँ पर आपका तो भी ज़ीरो ही होगा, साइन वन एटी की भी वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो होती है, पी ई साइन थीटा है। So in case of this one eighty degree angle कब होगा, अभी तो देखिए माइनस से प्लस ऐसे है, अगर ये ऐसे हो जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर डाइपोल इधर, तो डाइपोल मोमेंट के बीच में और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में एंगल्स वन एटी बने तो ज़ीरो, नाइन्टी बने तो पी ई, और अगर थीटा ज़ीरो है तो टॉर्क आपका क्या हो जाएगा, ज़ीरो। सो यहाँ से आपके एमसीक्यू बोर्ड के पूछे जा सकते हैं। चलिए ये चीज़ भी हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं one point twelve, the continuous charge distribution. Very very interesting point. यहाँ से आप एप्लीकेशन ऑफ गाउस लॉ आसानी से समझ पाएंगे। तो कंटिन्यूशन, कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन समझते हैं। देखो तीन तरह का चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है।
ध्यान से देखिए बच्चा, तीनों ही डायग्राम अलग-अलग आपको दिखेंगे और तीनों का अपना अपना इंपॉर्टेंस है। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाइन है, तो जब भी चार्ज को किसी लाइन पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, वायर पर, तार पर, तो उसे लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, क्या कहा जाता है। किसी भी लाइन पर चार्ज फैला हो तो उसे लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। किसी भी सरफेस पर अगर चार्ज रखा हो, प्लेट टू डी, तो उसे हम सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। और अगर किसी भी क्यूब यानी कि थ्री डी में चार्ज रखा जाए तो उसे हम वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। पहले के टेक्स्ट बुक के अंदर इनके बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चन होते थे, लेकिन you all are very lucky, जो नया रिड्यूस सिलेबस हुआ उसमें से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिलीट कर दिए हैं, तो बहुत ही लिमिटेड क्वेश्चन है। तो आप चाहो तो आराम से सत्तर में से सत्तर मार्क्स ला सकते हो with the help of video lectures. कहीं कोई ट्यूशन की जरूरत नहीं पड़ेगी if you are watching the lectures from your heart. चलिए, तो linear charge distribution, surface charge distribution, volume charge distribution. Charge distribution क्या होता है? चार्ज का बंटवारा, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, चार्ज का रखना। हम किसी लाइन पे रख दें तो लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, सरफेस पर रख दें तो सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूम पर रख दें तो वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। मैं कहता हूँ इस पूरे वायर का लेंथ एल है और यहाँ पर टोटल चार्ज अगर मुझे निकालना है तो यहाँ पर एक टर्म्स का यूज़ करते हैं जिसे कहा जाता है linear charge density. This will help you a lot. So lambda is equal to Q by L. Per unit length में जो चार्ज निकालते रखा जाता है उसे हम लैम्डा कहते हैं, लीनियर चार्ज डेंसिटी। और जो इसका यूनिट होता है बच्चा वो आपका होता है कूलम पर मीटर, यानी इतने लेंथ में इतना चार्ज। आपको लेंथ पता है, चार्ज पता है, यू कैन फाइंड लैम्डा। और if you have lambda you can get the value of total charge by multiplying lambda into L. यहाँ होता है बच्चा लोग सरफेस चार्ज डेंसिटी, इसको रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से। अगर मुझे इसकी एरिया पता हो, इस पर टोटल चार्ज निकालना हो तो क्यू बाई ए। और तीसरा वाला volume charge density will represent it with rho. It's very easy. So rho is equal to capital Q by V. So we have lambda equals to Q by L, sigma Q by A, and then we have rho बराबर Q by V. इसका यूनिट क्या होगा? कूलम पर मीटर का स्क्वायर। इसका यूनिट क्या हुआ? कूलम पर मीटर का cube. This will help you a lot for NEET, JEE mains, बहुत सारे जगह पर इसका यूज़ होता है। आपके एनसीईआरटी बोर्ड में कहीं कहीं पर एक्सरसाइज में सवाल है, तो इनको अच्छे से नोट करिए, ठीक है। चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी हमने पढ़ लिया, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चा एक एडिटर से मिस्टेक हुई है कि उसने वन पॉइंट टेन के बाद वन पॉइंट इलेवन ले लिया था, but now everything is sorted, क्योंकि पढ़ाया तो मुझे याद है। तो आप पेज नंबर तेईस पे ही देखेंगे तो ऐसा आपको दिखेगा टेक्स्ट बुक में। एक बार आपको लेके चलता हूँ मैं, ये देखिए पेज नंबर 23, हाँ यही वाला है, 1.17 वाला। तो एक्चुअली यहाँ पर हमें डाइपोल पढ़ने के बाद ना डाइपोल के एक्सिस पर और डाइपोल के इक्वेटर पर, ये रहा, ये देखिए, ये इलेक्ट्रिक डाइपोल 1.10 जो हम समझ लिए हैं, and the field of an electric dipole, electric dipole का फील्ड बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके एनसीईआरटी का, एंड आता ही आता है ये भी। अगर आप पेपर पी वाई क्यूज़ का देखें, सारा का सारा पी वाई क्यूज़ भी हम लोगों ने इस चैनल पर किया हुआ है, कम से कम 10 सालों के पेपर्स हमने सॉल्व किए, 10 सालों के पेपर्स, तो आप प्ले लिस्ट चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए अभी हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू डाइपोल। तो डाइपोल की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालते हैं, on the axis and then equator. Equator क्या है वो समझते हैं, पहले डाइपोल के एक्सिस पर फाइंड आउट करते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि ये हमने बनाया डाइपोल, खूबसूरत सा डाइपोल, माइनस क्यू और ये आपका प्लस क्यू, बराबर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। ये ओरिजिन था, इस डिस्टेंस को हम ए ले लेते हैं, ये डिस्टेंस हमारे लिए माइनस ए है क्योंकि ये ओरिजिन है इसलिए माइनस ए लिखा, बट क्या डिस्टेंस हमेशा प्लस होता है। और इसी के एक्सिस पर यहाँ से आर जितने डिस्टेंस पर ये कोई पॉइंट आया हुआ है बच्चा पी, जहाँ पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना चाहते हैं। Do you really think that this P is said to be the point which is lying on the axis of the dipole? The answer is <laughs> yes sir, क्योंकि डाइपोल का डायरेक्शन ऐसा माइनस से प्लस का होता है, and if I am saying that P is lying on the dipole axis then it is damn true, because P जो है इसके एक्सिस पर ही है। तो मुझे इस पर्टिकुलर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। थोड़ी देर पहले के बारे में सोचो, जब हम एक सवाल कर रहे थे तो मैंने यहाँ पर सिखाया कि कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना हो that will help you in the, uh, derivation as well. क्या ध्यान रखें, नंबर ऑफ चार्जेस, जितने चार्जेस होते हैं उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड आपको मिलेगा। यहाँ दो चार्जेस हैं, एक पॉजिटिव वाला भी इलेक्ट्रिक फील्ड दे सकता है और एक नेगेटिव वाला भी इलेक्ट्रिक फील्ड दे सकता है। Then think about a direction. इस पी पॉइंट पर पॉजिटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कहाँ आएगा, आउटवर्ड, ऐसा, इससे कैसा निकल रहा है, ऐसा आउटवर्ड डायरेक्शन में। और इस पॉइंट पर माइनस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है, ऐसा, यानी इस जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रही होगी इसकी तरफ और ये प्लस से ऐसे जा रही होगी। बोथ आर बच्चा लोग इन दी अपोजिट डायरेक्शन। तो ये प्लस वाले के इलेक्ट्रिक फील्ड को प्लस लेता हूँ और माइनस वाले इलेक्ट्रिक फील्ड के लाइन को मैं माइनस लिया, तो जो मेरा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ ई नेट, ये आपका हो जाएगा ई प्लस और फिर minus E minus. Why minus? Not because of minus charge, it is because of the direction. ठीक है, अब इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, K Q by R square. So R क्या था, आर था चार्ज का पॉइंट का चार्ज से डिस्टेंस। तो ये डिस्टेंस कितना हुआ, वेरी इजी, यहाँ से यहाँ तक आर है, ये आपका ए है, देखिए ध्यान से, ये ए है, ये आर है, ये ए है, ये आर है, तो मुझे ये डिस्टेंस चाहिए, तो r minus a, so this is gonna be r minus a का होल स्क्वायर, फिर minus K Q. Many student always do mistake, यहाँ माइनस ले लेते हैं फिर बोलते हैं प्लस आएगा, नहीं, मैंने आपको उस क्वेश्चन में भी सिखाया था कि whenever you are writing K Q by R square, consider that charge as a magnitude, because, because of minus already you have taken negative sign. और यहाँ पर हो जाएगा आपका आर प्लस ए का होल स्क्वायर। वाई? बिकॉज यहाँ से ए पॉइंट का डिस्टेंस कितना हुआ, this is already R and this is A, so यहाँ से यहाँ तक का distance this is going to be R plus A. अब तो नॉर्मल मैथ्स है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। के क्यू को हमने कॉमन करा, R plus A whole square यहाँ आ जाएगा और ये वाला इधर हो जाएगा आर माइनस ए का होल स्क्वायर। अपॉन में नीचे देखिए एलसीएम लूंगा तो A minus B A plus B which is R square minus A square का होल स्क्वायर ब्रैकेट ओवर। शांति से आप ब्रैकेट ओपन कर लीजिए। सो के क्यू ए प्लस बी का whole square R square plus two A R plus में ए स्क्वायर फिर माइनस आर स्क्वायर, बीच में माइनस आएगा but already minus minus plus हो जाएगा और फिर माइनस में ए का square divided by R square minus A square का होल स्क्वायर। चलो क्या कैंसिल होता दिख रहा है आप लोगों को, क्लियरली पता चल रहा है, this positive negative positive negative. So two A R two A R two into two A R यानी कि फोर ए आर, बट ऐसा लिखा उसका बेनिफिट मिलेगा, upon R square minus A square का होल स्क्वायर। क्या कटता हुआ दिख रहा है बच्चा? कुछ कट नहीं रहा, बट यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज़ निकल आ रही है। देखिए क्या, अगर मैं इस चार्ज को और इसको मिला दूं क्या बन जाएगा, पी, डाइपोल मोमेंट। तो फॉर्मूला क्या निकला, टू रिमेनिंग फिर के ये line P R upon R square minus A square का whole square. This is very interesting equation जिसे आपको हमेशा हमेशा के लिए अपने माइंड में रखना है। This is electric field due to dipole on its axis, 2kpr by r square minus a square का whole square. But there is always a special case बच्चा। अगर मान लीजिए आपका डाइपोल बहुत छोटा है और जिस पॉइंट पर आप निकालना चाहते हो पॉइंट डाइपोल से बहुत दूर है, फॉर एग्जाम्पल ये डिस्टेंस एंगस्ट्रॉम है एंड आपको सेंटर से सेंटीमीटर पर जाना है, एक सेंटीमीटर बड़ा है कि एंगस्ट्रॉम? सेंटीमीटर, क्योंकि एंगस्ट्रॉम टेन रेज टू माइनस टेन होता है। तो ये कंडीशन का मतलब हुआ when your R is greater greater than A, तो ऐसे सिचुएशन में यू कैन नेग्लेक्ट ए। तो अगर मैं ए को जीरो कर दूं तो स्क्वायर पे स्क्वायर यानी पावर फोर ऊपर वाले आर से कटेगा, तो ये फॉर्मूला निकल के आएगा two K P by R cube. याद रखिएगा which one is the true equation, the real equation, the left one. ये, ये एक स्पेशल शर्त पर आता है।
तो आपको एमसीक्यू में ध्यान रखना है कि कौन सा फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है। इवन न्यूमेरिकल में भी ध्यान रखना है कि जब ये शर्त फॉलो हो तब हमें ये लगाना है। कुछ नहीं दिया है, अगर मैं बोलता हूँ डाइपोल का डिस्टेंस एंगस्ट्रॉम है, बताओ 0.03 एंगस्ट्रॉम पर कितना होगा, then you have to use this equation. चलिए ये तो हो गया एक डेरिवेशन, ये आपके 4 से 5 मार्क्स में पक्का आते ही आते हैं बच्चा लोग। और एक इसका भाई होता है, उसे भी देख लेते हैं, आइए। और इसका भाई का नाम है डाइपोल के इक्वेटर पर, part B electric field due to dipole on its equator. Now the question is, equator क्या चीज़ है? तो इक्वेटर का मतलब होता है 90 डिग्री वाला एक लाइन, जैसे ये डाइपोल है। ध्यान दीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ आएगी, टेक्स्ट बुक से थोड़ा अलग बताता हूँ और बहुत अच्छा बताऊंगा, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे और समझ में भी आएगा। ऐसा डाइपोल हो गया, इस डाइपोल की वजह से ये कोई परपेंडिकुलर लाइन है, इसको हम कहते हैं ये वाला पॉइंट इक्वेटर लाइन। इक्वेटर मतलब 90 डिग्री का लाइन। यहाँ पॉइंट पी है, इस पर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस हुआ बच्चा लोग वो ए, ये भी डिस्टेंस कितना ए, आप माइनस ले सकते हो, कोई फर्क नहीं, because ये ओरिजिन है। तो अब जरा देखिए यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हुआ, Pythagoras under root of y square plus a square. ये डिस्टेंस भी कितना हुआ, again Pythagoras y square plus a square, because this angle is nothing but that is 90 degree, so I can use Pythagoras. अब मैंने जैसा कि आपको रूल सिखाया कि कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो, सिस्टम में चार्जेस देखो, नेगेटिव चार्ज भी देगा और पॉजिटिव चार्ज भी इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ देगा। Second thing, you have to observe the direction. इस पॉइंट पर इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ ही जाने वाली है, पक्की बात ना बच्चा? हाँ, क्यों ऐसा? क्योंकि ये, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, और अगर ये ऐसे बाहर की तरफ जा रहा है, यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस सेम है, मैग्नीट्यूड सेम है, यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस सेम है, मैग्नीट्यूड सेम है, तो मैंने मान लिया यार इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ई है, मान लिया। ये एंगल भी चलो मान लो थीटा, तो ये अगर थीटा है तो ये भी तो थीटा हुआ, क्यों? पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में, ये पैरेलल है इस लाइन के साथ, अगर मैं जितने भी पैरेलल खींचूंगा यहाँ पर सबका एंगल थीटा हो जाएगा। सो थीटा की तरफ हमने पढ़ा है कि हमेशा कॉस कंपोनेंट होता है, याद रखिए theta is always cos component theta की तरफ, और अगेंस्ट वाला क्या बन जाएगा, साइन थीटा कंपोनेंट, ठीक है। उसी तरह से इस नेगेटिव चार्ज की वजह से यहाँ पर जो पी पॉइंट था उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आने वाली है, ये आएगी। क्यों ऐसा? ऐसा इसलिए बच्चा लोग क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड को खींचता है। अगेन ये एंगल थीटा है तो यहाँ पर ये एंगल भी थीटा हुआ, तो ये थीटा की तरफ क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, और ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा, ई साइन थीटा। अब जरा सोच करके देखिए एट पॉइंट पी At point P net electric field. तो इस पॉइंट पर ये दोनों एक दिशा में है, लेकिन ये ई साइन थीटा और ई साइन थीटा नीचे की दिशा में है, तो मुझे वर्टिकल कंपोनेंट का नेट जीरो मिल गया, लेकिन इसका मिल जाएगा two E cos theta, two E cos theta. कुछ बच्चे पूछ सकते हैं सर इधर तो माइनस ले सकते हैं, मैं मैग्नीट्यूड देख रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। सो टू इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, K Q by R square and देख बच्चा cos theta. So two K Q by R square, C बच्चा पार्टी आर स्क्वायर क्या था, यहां से यहां तक का distance which is Y square plus A square, root है तो हट जाएगा। Then cos theta, cos theta क्या होगा, ट्रायंगल देखिए, cos theta, cos theta would be A divided by the hypotenuse, यानी कि A divided by the hypotenuse which is y square plus a square. Can I consider this under root as power 1 by 2? Yes, ये पावर 1 by 2 है और ये 1 है, तो 1 plus 1 by 2, 3 by 2। और यहाँ पर फिर से वही चीज़ आ गई, q, a और 2 यानी p, तो ये आपका बन गया K P upon y square plus A square की पावर में 3 by 2। This is done. तो ये इक्वेटर की वजह से आपको इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गया। जैसे वहां पर स्पेशल केस था, क्या सर यहाँ पे भी स्पेशल केस है? आंसर इज यस बच्चों। तो यहाँ स्पेशल केस क्या कहता है कि सेम सिचुएशन, अगर आपका ये पॉइंट y काफ़ी बड़ा है कंपैरिजन टू a, तो you can discard a from this equation. So when you take a zero, square square घटेगा, there will be cube. So ये आपका आ गया के पी अपॉन में वाई क्यूब। प्लीज़ याद रखिएगा क्योंकि ऐसा सिमिलर इक्वेशन आपको मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म वाले चैप्टर के अंदर भी मिलने वाला है, दैट ऑन द एक्सिस। तो K P by Y cube on the equator and two K P by Y square plus A square की पावर के three by two, no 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 no, के two K P divide by R square minus A square की पावर स्क्वायर, वो आपका किस में है, ऑन द एक्सिस। तो ये भी डेरिवेशन आपके 4 से 5 मार्क्स में पूछे जाते हैं, बहुत फेवरेट है। आप पी वाई क्यूज उठा करके देखिए, चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, you will see multiple times ये सब Board Exam में आ चुके हैं। एक और चीज़ आपसे कहूँगा कि जब भी 4-5 मार्क्स की थियरी होती है तो डायरेक्टली डायग्राम बना के ऐसे लिखना नहीं है, हम तो आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, लेकिन जब भी आप डायग्राम बनाओ तो उसका एक्सप्लेनेशन दो। जैसे as shown in the figure we have the dipole and at a perpendicular distance y there is a point P where we wish to calculate electric field. From the diagram it is clear that E sin theta component is cancelling the effect of each other, while E cos theta both are in the same direction that will generate the electric field. बस इतना, यानी डायग्राम बनाने के बाद आपको 2-3 लाइन ऐसे ऐड करना है, एग्जामिनर पे अच्छा इंपैक्ट पड़ता है, जब पेपर चेक होता है तो आपको पूरे मार्क्स देता है, अदरवाइज हाफ मार्क्स कट सकता है। यहाँ तक लाओगे, ये करोगे, डेरिवेशन है, बट आपको थोड़ा सा इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन लिखना होगा। आई होप आपने लेक्चर को ध्यान से सुन रहे हो बच्चा, तो मैं जो भी बोल रहा हूँ उसको आप लिखते भी जा रहे हो तो आपकी नोट्स भी साथ साथ में बनती जा रही है। बेस्ट नोट बनाइए।
बेस्ट नोट पता है बच्चा जो स्टूडेंट टीचर्स के साथ साथ पढ़ते समझ के बनाते हैं वही होता है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करिएगा कि सचिन भैया हमने बनाया ये, तो मैं आपका नाम इंस्टाग्राम पर भी ले लेता हूँ और चैनल पर भी रेकमेंड किया जाएगा। ठीक है, सबमिट करना बच्चा। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड भी हमने पढ़ लिया, कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी पढ़ लिया। अब आते हैं गाउस लॉ के अंदर। Very very interesting topic, Gauss law. Flux पढ़ने के बाद गाउस लॉ का मज़ा ही कुछ और होता है। गाउस एक साइंटिस्ट थे और इन्होंने बेसिकली फ्लक्स निकालने के तरीके को बहुत आसान बना दिया। अभी तक हमारे पास फ्लक्स निकालने का जो फॉर्मूला है वो है ई डॉट में ई, ठीक है। या अगर कोई बॉडी है, उस बॉडी का छोटा सा हिस्सा मैं लूँ ऐसे, तो फ्लक्स निकालने का तरीका है इंटीग्रेशन ई डॉट में D A, which is quite complicate ऐसा। अच्छा ये कहाँ से आया, देखो यही तो है, लेकिन छोटा सा हिस्सा डी ए लोगे तो ओवरऑल पूरा इंटीग्रेशन कर दोगे तो ये मिल जाएगा। बट कभी कभी क्या होता है, किसी भी क्लोज बॉडी के लिए फ्लक्स निकालना बहुत आसान होता है। गाउस साहब ने एक नियम दिया, उन्होंने कहा कि अगर आपके पास में कोई भी एक क्लोज बॉडी है, चलो हम एक क्लोज बॉडी इमेजिन करते हैं, स्फीयर ले लेते हैं, स्फीयर के सेंटर पर यहाँ पर एक चार्ज है और इससे रिलेटेड फ्लक्स निकालते हैं। फिर मैं लॉ पर आता हूँ। अगर मान लो मैं इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड देखूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर के डायरेक्शन में है, सरफेस के outward, electric field positive charge है तो बाहर निकलेगा, और एरिया सरफेस के बाहर होगा और छोटा सा होगा। डीए का मतलब small element of area, both are in the same direction. I am going to use this equation. Continuous body होता तो ये, अब मतलब नॉर्मल इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया दिया होता है तो कंटिन्यूस बॉडी होती है तो ये लगता है, जहां पर आप इंटीग्रेट करके आंसर निकालते हो। तो यहाँ पर जो फ्लक्स का इक्वेशन आएगा integration E dot D A, तो इंटीग्रेशन ई फिर डी ए फिर कॉस जीरो। बताओ बच्चा जीरो क्यों? Because electric field and area both are in the same direction. तो अब ये हो गया इंटीग्रेशन ई, ई के जगह पर K Q by R square, R क्या है तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, और फिर डी ए कॉस जीरो की वैल्यू कितनी, वन। चलिए के क्यू बाहर चला गया, आर भी बाहर चला गया, integration D A K Q by R square D A, area किसका, पूरे स्फीयर का। अच्छा डी ए का इंटीग्रेशन एरिया हुआ और एरिया इस पूरे स्फीयर का, स्फीयर का एरिया फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा। जब आप के के जगह पर one upon four pi epsilon naught लिखिएगा तो यहाँ वाला जो फोर पाई है बच्चा लोग, ये फोर पाई फोर पाई से कट जाएगा तो आपका आंसर आएगा क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। सोच के देखो, अगर यहाँ टू क्यू होता तो आंसर टू क्यू आता, थ्री क्यू होता तो यहाँ थ्री क्यू आता, फोर क्यू होता तो यहाँ फोर क्यू आता। मतलब इन्होंने नियम क्या दिया अपना, इनका लॉ क्या था, फॉर एनी क्लोज बॉडी, ये हमने प्रूफ भी कर लिया, for any close body net flux is always sum of ratio of ratio of algebraic sum of charge to permittivity of free space, inverted comma over. तो गाउस साहब का नियम क्लोज बॉडी के लिए लगता है, जिस फ्लक्स को आप निकालते थे ई डॉट ए से, आपका इतना काम आसान बन जाएगा if you remember this equation directly. तो क्या नियम है, बॉडी क्लोज होनी चाहिए, और अगर बॉडी क्लोज है तो उससे रिलेटेड जो नेट फ्लक्स होता है वो हमेशा किसके बराबर आता है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर आता है। आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन भी है, अभी उस पर भी करते हैं एग्जाम्पल, और एक्सरसाइज में बहुत अच्छे अच्छे सवाल दिए, 23 एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं जिसकी वीडियो आपको सेपरेटली मिलेगी, कमेंट में पिन किया हुआ मिलेगा, जरूर देखना पूरा का पूरा आपका एनसीईआरटी सॉल्यूशन। तो ये हो गया आपका गाउस लॉ। अब इस गाउस लॉ को पढ़ने के बाद हम इसके कुछ एप्लीकेशंस देखेंगे, but before we enter into that application आ गया आपके सामने एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल 1.10। ये आपके पीवाईक्यूज में क्वेश्चन पूछा गया है, सिर्फ थोड़े बहुत डिजिट चेंज किए गए हैं। तो देखिए कहता है electric field components in the figure are E X, यानी एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, दैट इज अल्फा एक्स की पावर वन बाई टू, और आपका इलेक्ट्रिक फील्ड वाई और जेड डायरेक्शन में जीरो है। There is no electric field in Y and Z direction, it is only in X direction, सिर्फ एक्स डायरेक्शन में। अल्फा दे रखा है, कांस्टेंट वैल्यू है विच इज 800 न्यूटन पर कूलम, फिर मीटर की पावर वन बाई टू यानी under root. Calculate the flux through the cube and the charge within the cube. Okay, calculate the flux through the cube. ठीक है बच्चा, ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान से समझना। यहाँ जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसमें अल्फा एक्स की पावर वन बाई टू है और इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डायरेक्शन पर है। जैसे जैसे एक्स वेरी करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड भी वेरी करेगा। क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है? आंसर है नहीं, क्योंकि अगर यूनिफॉर्म होता तो इसकी वैल्यू फिक्स होती, 10, 20, 50, 35 कुछ भी।
बट यहाँ पर है variable alpha constant 800 into x की पावर वन बाई टू। सो जैसे जैसे हमारा एक्स चेंज हो रहा है उस हिसाब से हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड बदल रहा है, और इलेक्ट्रिक फील्ड बदलेगा तो फ्लक्स भी चेंज होगा बॉस, अदरवाइज इसका आंसर जीरो आता। पूछो क्यों? क्योंकि ये क्लोज बॉडी है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे अंदर घुसी और बाहर निकल गई। सर आपने सिखाया था आंसर जीरो। हाँ बच्चा, बट कब? जब इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म हो तब। यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म नहीं है, एक्स की वैल्यू चेंज होगी, यहाँ एक्स की वैल्यू कुछ और है, यहाँ कुछ और है, यहाँ कुछ और है, यहाँ कुछ और है, यहाँ कुछ और है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो वैरी कर रहा है, फ्लक्स सेम नहीं हो सकता इधर इस सरफेस पर और इस सरफेस पर। ठीक है, चलिए अब सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। यहाँ पर एक हिस्सा लिया है हमने इस क्यूब का ए बी सी डी, और दूसरा हिस्सा लिया है A B C D E F G और एच। क्या मुझे A B C D E F G H A B F H दिख रहा है बाहर जो निकल रहा है, और एक और C D F G, C D F G, क्या मैं डायरेक्टली यहाँ का फ्लक्स जीरो कह सकता हूँ? पूछो क्यों? क्योंकि ये क्लोज बॉडी है और क्लोज बॉडी की एरिया सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड आपका बच्चा इसी डायरेक्शन में है, एंगल 90 डिग्री है। चाहे आप इस वाले सरफेस की बात करो, इन चारों में से किसी भी सरफेस में देख लो, एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, there will be no flux. Flux हमें सिर्फ मिलेगा इस सरफेस पर, ये जो मैंने अभी जस्ट बनाया, कौन सा, बी सी जी एच, और इसकी एरिया सरफेस के परपेंडिकुलर यहाँ पर है। तो फॉर बी सी जी एच और राइट साइड का जो फेस है ये वाला, ऐसा लिखते हैं, इसके लिए हमें फ्लक्स जो मिलेगा वो E dot A, E A cos zero से मिलेगा। अब क्यों जीरो हो गया angle? Because area electric field both are in the same direction, area surface के परपेंडिकुलर है, क्लोज बॉडी है बच्चा। अच्छा ई क्या होगा? तो ई के जगह पर है आपका अल्फा और एक्स क्या होगा, that is very very important, ध्यान से समझिएगा। ये जो फेस है बच्चा वो इधर है, ये डिस्टेंस ऑलरेडी ए है और ये डिस्टेंस भी ऑलरेडी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, देखो ए, तो कितना हुआ टू ए, यहाँ से यहाँ तक। ये फेस कहाँ है, यहाँ पर है ना, ये डिस्टेंस आपका ए है और ये कितना है, ए है, तो डिस्टेंस कितना हुआ टू ए। इसीलिए ई के जगह पर अल्फा टू ए की power one upon two and then area, area तो आपका साइड का स्क्वायर होता है, सब लोग यहाँ पर ए है तो हम यहाँ पर ए का स्क्वायर कर सकते हैं। इसको तोड़ देते हैं, सो अल्फा टू की पावर वन, वन अपॉन टू, ए की power one upon two plus two, five by two, ठीक है। So under root two into alpha that is eight hundred, alpha is already given, and then A की पावर फाइव बाई टू, ये दिया है क्या कुछ नहीं, एज इट इज रख देते हैं चलो। तो ये आपका हो गया। अच्छा बच्चा एक और चीज़, फ्लक्स का यूनिट वेबर होता है, लिख लीजिएगा। ये आपका राइट साइड का फ्लक्स मिला, अब लेफ्ट साइड का फ्लक्स निकालते हैं।
लेफ्ट साइड कौन सा, ये वाला, ये सरफेस, इसकी एरिया कहाँ है, इधर, देखो दिया भी है normal to the left surface. और इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, इस साइड के बीच का एंगल कितना बना, 180। So it is minus E A because E A cos 180। तो ये आपका हुआ E dot A, E A cos 180 minus में ई इंटू ए, ई आपका है alpha and then X, X आपका ए है, ए की पावर वन अपॉन टू एंड ये आपका ए का square. So minus eight hundred into A की power one by two plus two कितना, चार पाँच by two, five by two यहाँ पर भी हो रहा है, हाँ फाइव बाई टू, ठीक है। ये आपका हो गया वेबर। चलो तो ये आपका आ गया। अब नेट फ्लक्स क्या हो जाएगा, तो phi net is equal to phi right side plus phi left side. I think एक ही वैल्यू गिवन है 0.1, ये रहा। तो सारी वैल्यू रख करके आप फ्लक्स निकाल लीजिए और इसका जो बी पार्ट है वो है इसके अंदर टोटल चार्ज कितना है। तो गाउस लॉ लगाया, net flux is equal to net charge divide by epsilon naught, यानी जो आपका क्यू होगा वो जो आपका फाई नेट आ रहा है उसको सीधा मल्टीप्लाई कैसे करना है बच्चा लोग, एप्सिलॉन नॉट के साथ। And that's it. Interesting question you know, क्योंकि अगर ये वेरिएबल नहीं होता तो आपका आंसर क्या हो जाता, जीरो हो जाता, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस घुसी और बाहर निकली। So that there was a concept, electric field was zero. Okay, ये पूरा यहाँ सॉल्व किया हुआ है, अब आप इसे कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन आता है। चलिए बच्चा देखिए, सवाल काफ़ी बड़ा है बट सिंपल क्वेश्चन है और ये भी पी वाई क्यू में आ चुका है। डरिए मत ऐसे सवालों को, पहले पढ़ने की आदत डालिए, साल भर टाइम, वरना फिर ऐसे वीडियो में आपका टाइम पास होगा कि how to get the marks in the last twenty days, और सारे यूट्यूब पे जो पढ़ाने वाले लोग कम है, ज्ञानबाजी करने वाले लोग ज़्यादा है, वो यही करेंगे, उस पर संख्या भी ज़्यादा होगी बच्चों की, और वो देखते हैं लोग और फिर पढ़ते हैं, फिर फेल होते हैं। ठीक है, अच्छे मार्क्स लाना है तो पढ़ना है। An electric field is uniform and in the positive x direction for positive x and uniform with the same magnitude but in the negative x direction for negative x. It is given that is equal to 200 I cap. ऐसा कह रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव है, यूनिफॉर्म है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, मतलब समझ लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है ऐसा। एक बार फिर पढ़िए इस लाइन को, ना समझ पड़े दोबारा पढ़िए। An electric field is uniform and in the positive x direction for positive x and in the positive x direction for positive x and uniform with the same magnitude but in the negative x direction for the negative x. तो डायरेक्शन चेंज हो गया, पॉजिटिव एक्स में पॉजिटिव की तरफ चल रहा था और माइनस में इस तरफ चल रहा था ऐसा। अब क्या कहता है, ठीक है, negative x. It is given that E बराबर इतना 200 newton per coulomb for x greater than 0, और देखो माइनस दे रखा, मतलब इधर के लिए 200 है इलेक्ट्रिक फील्ड और इधर के लिए minus two hundred newton per coulomb है। आई कैप है मतलब कि एक्स डायरेक्शन में है। Okay, for x less than 0. A right circular cylinder of length 20 centimeter and radius 5 centimeter has its center at the origin and its axis along the x-axis, so that one face is at x is equal to plus 10 centimeter. Okay, तो अब यहाँ पर ऐसा समझो कि एक सिलेंडर है जिसकी लेंथ टेन ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ये ओरिजिन है, तो यहाँ से ये 10 सेंटीमीटर पर एक फेस है और दूसरा फेस 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है, ये कह रहा है। And the other face at minus ten centimetre. Figure 1.25 text book में बना भी है। बोलता है what is the net outward flux through each face, what is the flux through the side of the cylinder, side of the cylinder से क्या होगा <coughs> और हर एक फेस से कितना होगा। और तीसरा है what is the net outward flux through the cylinder, ये, और डी है what is the net charge inside the cylinder. That's very easy to understand this, ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम इसका पार्ट ए सॉल्व करते हैं। क्या बोला है पार्ट ए पढ़ो। What is the net outward flux through each flat face. Flat face ये वाला है। अगर मैं राइट साइड का देखूं तो इसकी एरिया सरफेस के परपेंडिकुलर होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, तो राइट साइड के लिए phi r is equal to E into A, E A cos zero one हो गया, हटा दीजिए। इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखा है 200। एरिया कैसे निकालते हैं, इस सरफेस की एरिया होगी पाई आर स्क्वायर यानी 3.14। रेडियस कितना था बच्चा, रेडियस 5 सेंटीमीटर है, तो 25 into ten power minus four. ये कहाँ से आया, सेंटीमीटर को चेंज किया, एक centimetre ten to minus two. तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 50 यानी 5 पाई और ये 2 और एक 3, ten to minus four plus three. फिर से देखिए 25 दूनी 50 का एक ज़ीरो और यहाँ का दो ज़ीरो यानी तीन ज़ीरो हुए, माइनस फोर प्लस थ्री यानी माइनस वन यानी zero point five pi into three point one four कर लो, है ना। तो ये आपका हो गया वेबर, ये राइट साइड का। अगर मैं लेफ्ट साइड का देखूं तो लेफ्ट साइड में भी सेम होगा क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, एरिया इधर है, तो ये भी आपका सेम वैल्यू 0.5 पाई वेबर। और तीसरा क्या, फ्लैट सरफेस हो गया। अब पार्ट बी पर चलते हैं। इसका पार्ट बी देखिए, पार्ट बी क्या कहता है, what is the flux through the side of the cylinder. ये साइड, अब ये साइड को कुछ ऐसा समझिए, सिलेंडर ऐसा, तो अगर मैं इसके किसी भी साइड पर देखूं तो एरिया इधर है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, एंगल 90 डिग्री है, इधर एरिया है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, एंगल 90 डिग्री, फ्लक्स जीरो, क्योंकि फाई बराबर ई ए कॉस 90 जीरो। सर आप यहाँ लो तो अभी भी ज़ीरो ही होगा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, पेन का डायरेक्शन ऐसे है, अभी भी एंगल 90 डिग्री है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे ही है, या तो प्लस या तो माइनस। बट एरिया अगर आप इसके किसी भी सरफेस पर चले जाओ, सिर्फ यहीं यहीं मिल रहा है, इसके किसी भी सरफेस पर चले जाओ वो आपका ज़ीरो ही है। सो आपका आंसर क्या होगा, flux zero. C part, C part में कहता है कि what is the net outward flux. तो हमें करना क्या है, कुछ नहीं करना है, phi R plus phi L plus आपका ये सरफेस का, वो तो ज़ीरो है ही, जोड़ दिया। इसका डी पार्ट, डी पार्ट में what is the net charge inside, तो टोटल फ्लक्स बराबर net charge divide by epsilon naught, बिल्कुल पहले जैसा सवाल, तो phi net into epsilon naught कर देंगे। ये कॉन्सेप्ट अगर समझ पड़ गया ना आपको, ये एग्जाम्पल, तो आपको अभी एप्लीकेशन तुरंत समझ में आएगा और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं इस चैप्टर के आखिरी पड़ाव पर, और वो आता है बच्चा आपका एप्लीकेशन ऑफ गाउस लॉ। ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ गाउस लॉ में तीन इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, इनफैक्ट ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन आपके एनसीईआरटी से बहुत सारी चीज़ें जा चुकी हैं, तो you should be happy for that. आइए चलिए, तो अब एप्लीकेशन ऑफ गाउस लॉ करते हैं। सबसे पहले जो आता है वो है आपके पास में एक इनफाइनाइट चार्ज्ड वायर है। इनफाइनाइट का मतलब है बड़ा लंबा तार है, लॉन्ग वायर है। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए, ये हमने एक वायर बनाया और ये इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट इसलिए इसे डैश डैश कर दिया। इसकी वजह से मुझे निकालना है चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो सबसे पहले इसको चार्ज बना देते हैं, इसके ऊपर चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। अब ज़रा सोच के देखो, यहाँ से किसी एक डिस्टेंस पर ये पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, सेम यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। अगर मैं हर जगह पर सेम डिस्टेंस पर जाऊँ और ऐसे सारे पॉइंट का लोकस कनेक्ट कर दूँ, मतलब लोकस मतलब पॉइंट्स कनेक्ट कर दूँ, तो आपको नहीं लगता कि यहाँ पर एक क्लोज सिलेंडर ऐसा इमेजिन किया जा सकता है? आंसर है यस सर। ऐसा करने के पीछे का कारण है, बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि गाउस लॉ का आप एप्लीकेशन पढ़ रहे हो, तो एप्लीकेशन अगर गाउस लॉ का मुझे पढ़ना है, उसे अप्लाई करना है, तो body should be closed, charge should be closed. ये बिल्कुल वो बात हो गई कि जैसे यहाँ पर एक वायर है, ये वाला, ये चार्ज्ड है और ये पानी के अंदर चला गया, मतलब इस बॉटल के अंदर चला गया, तो मुझे एक ऐसा सिलेंडर इमेजिन करना पड़ेगा जिससे चार्ज, उतने चार्ज, वायर का उतना चार्ज इनसाइड हो जाए। Are you getting the point? फिर से समझिए, ये वायर अभी खुला हुआ है, इस पर चार्ज है। अब मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ ऐसा, तो ये जो मेरा हाथ आप देख रहे हैं, उतने रीज़न में मैं इमेजिन कर पा रहा हूँ कि इतने रीज़न में चार्ज एनक्लोज हो गया। क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि हमें गाउस लॉ अप्लाई करना है। बिना गाउस लॉ अप्लाई किए हुए हम नहीं जान सकते कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है। अब यहाँ से यहाँ तक का जो सरफेस हमने बनाया, इसको हम कहते हैं गाउसियन सरफेस। इसका लेंथ एल मान लो, इसका रेडियस कितना है आर मान लीजिए। ठीक, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स को आपने मिला दिया।
अब इसके कुल मिलाकर के तीन सरफेस बन रहे हैं। एक तो ये टॉप वाला फ्लैट सरफेस, ये डाउन वाला फ्लैट सरफेस और ये आपका एक कर्व सरफेस। यानी हमें फ्लक्स तीन जगह से मिलेंगे। बिल्कुल अभी जो पहला एग्जांपल इससे पहले देखा 1.18 व्हाटएवर इट वाज 11, बिल्कुल वैसा ही है, फ्लैट सरफेस थे तो ये हमने नाम दिया। इसे बच्चा कह सकते हैं क्रॉस सेक्शन। क्रॉस सेक्शन मतलब साइड का हिस्सा, ये भी है आपका क्रॉस सेक्शन, ठीक। और ये आपका कर्व सरफेस है, सिलेंडर का सरफेस। अब हमें ये देखना है कि कहाँ हमें फ्लक्स मिल सकता है। सबसे पहले मैं देख लेता हूँ क्रॉस सेक्शन के लिए, फॉर क्रॉस सेक्शन। ध्यान दीजिए बहुत आसान है। क्रॉस सेक्शन की एरिया इधर है, बट इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? या तो राइट साइड या तो लेफ्ट साइड। क्यों ऐसा? क्योंकि जो चार्ज है वो प्लस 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 है, तो या तो वो इधर जा सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड या इधर जा सकता है। इसीलिए अगर मैं फ्लैट सरफेस के बारे में सोचूं तो उसकी एरिया तो सरफेस के परपेंडिकुलर होगी, जैसे ये है, तो इसके लिए एरिया ऊपर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है। थीटा कितना हुआ? 90 degree. So for cross section electric field and area both are perpendicular to each other, theta 90 degree है। और अगर थीटा 90 डिग्री है सो जो आपका फ्लक्स है वो आपका क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। ऊपर वाले के लिए भी और नीचे वाले के लिए भी, क्योंकि नीचे वाले की एरिया ऐसे है, स्टिल इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा ही है, अगेन 90 डिग्री है, तो there is no flux. But for curve surface बच्चा लोग आप देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया दोनों ही परपेंडिकुलर हैं, सॉरी पैरेलल हैं एक दूसरे के। समझना थ्री डी में समझिए, ये सरफेस, इसकी एरिया इधर है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर है, प्लस प्लस था ना, तो एरिया भी इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर। सर मैं इधर लूँ तो आप ले लीजिए, एरिया इधर और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर। सोचो, ध्यान से सोचो, इस कर्व सरफेस पर कितना हुआ? फिर से समझिए, इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ है? इधर है, इधर है, आपकी तरफ है और इस तरफ भी है। कैसे? क्योंकि वायर ऐसा है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो चारों पॉसिबल दिशा में है, आपकी तरफ, इधर, इधर और इधर। कोई बच्चा ऐसा समझ सकता है सर ये कर्व सरफेस पर मैं एरिया इधर लेता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो इधर है बॉस। सर मैं एरिया इधर लेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो इधर है। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड के चार पॉसिबल डायरेक्शन है यहाँ पे, इधर, इधर, इधर और इधर। कहाँ नहीं है? अलोंग द वायर नहीं हो सकता इलेक्ट्रिक फील्ड, समझ रहे हैं? तो along the wire electric field नहीं है, इसीलिए सिर्फ कर्व सरफेस पर ही आपको जो है फ्लक्स मिल सकता है, क्योंकि फाई इज इक्वल टू क्या होता है, इंटीग्रेशन ई डॉट में डी ए। हमने छोटा सा सरफेस लिया, और यहाँ गाउस लॉ लगाया, that is sigma Q by epsilon naught. अब सिग्मा क्यू का क्या मतलब है बच्चा, तो सिग्मा क्यू का मतलब है नेट चार्ज इनसाइड दिस। तो इसके अंदर नेट चार्ज निकालने के लिए हम लीनियर है तो लीनियर चार्ज डेंसिटी का यूज़ करेंगे, और वो कहता है lambda is equal to Q by L. इसीलिए जो आपका टोटल चार्ज हो गया वो हो गया lambda times of L. Length L है तो इसमें इतना चार्ज होगा, और ये आपने तोड़ा इसको तो ई डी ए कॉस में zero is equal to lambda times of L upon में एप्सिलॉन नॉट, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी, वन। तो इंटीग्रेशन डी ए का आंसर एरिया, किसका एरिया, इस सिलेंड्रिकल सरफेस का एरिया। ये सिलेंडर है, गाउसियन सरफेस है, इसका एरिया क्या होता है, टू पाई आर एच। तो ये हुआ आपका टू पाई आर एच की जगह L, lambda times of L upon epsilon naught. तो ये आप देखिए कि एल से एल कट गया, तो यहाँ आंसर निकल के आता है ई बराबर lambda upon two pi epsilon naught and then R. यहाँ पर अगर आप टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करेंगे तो नीचे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा, and you know that one upon four pi epsilon naught क्या बन जाता है, के। तो आपका answer two K lambda by R भी हो सकता है। So this is very interesting equation of your NCERT text book. किसी भी इनफाइनाइट चार्ज्ड वायर की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो टू के लैम्डा बाई आर है। बहुत बार आता है बच्चा, ध्यान से सुनिएगा, आपको पूरी थियरी लिखने आनी चाहिए। डायग्राम बनाने के बाद आपको लिखना है कि there is a Gaussian surface, we have three surface, cross section, two cross section and one flat surface और curve surface. For a cross section the angle between electric field and area is 90 degree, that's why there is no flux, but we get the flux only through the curved surface. फिर डेरिवेशन आंसर। चलिए अब इसका दूसरा एप्लीकेशन आता है। एप्लीकेशन नंबर टू है, एक चार्ज शीट है और इसकी वजह से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। ध्यान से देखिएगा, ये बनाया हमने शीट, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, ठीक है। और इसके ऊपर चार्ज है, ऐसे चार्ज है, बहुत सारे चार्ज हैं। नाउ क्योंकि मुझे ये इस तरह से दिख रहा है तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस प्लस है, अलोंग द सरफेस नहीं हो सकता, तो या तो इधर होगा या तो इधर होगा, बट फिर भी इसके चार्ज एनक्लोज्ड नहीं है, अभी ओपन है। उसको एनक्लोज करने के लिए हमने क्या किया, इस, इस तरह से गाउसियन सरफेस इमेजिन करा, ठीक है। ये हमने गाउसियन सरफेस इमेजिन करा। बिल्कुल ऐसा समझिए कि जैसे यहाँ पर एक पेपर है, उसका कुछ हिस्सा इधर है और कुछ हिस्सा इधर है, यानी ये वाला जो पोर्शन हुआ, इस पोर्शन में चार्ज कितने हैं उसको निकालने के लिए हमने क्या लगा दिया, sigma charge distribution Q by A. तो क्यू बराबर में sigma into A, this is net charge inside this Gaussian surface, correct, क्योंकि ये हिस्सा तो बाहर निकला है, सिर्फ इतना हिस्सा ही है जहां पर वो एनक्लोज्ड है। <coughs> अब यहाँ पर भी तीन सरफेस हैं, कौन कौन से बच्चा, एक तो ये वाली सरफेस है, एक तो ये वाली सरफेस है, इसे हम क्रॉस सेक्शन कहेंगे, इसकी एरिया इधर है, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस तरफ है, इसकी एरिया इधर है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस तरफ है। यहाँ आपका थीटा ज़ीरो हो गया, फ्लक्स मिलेगा, थीटा ज़ीरो हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया में फ्लक्स मिलेगा। लेकिन अगर आप क्रॉस सेक्शन कर्व सरफेस देखो, ये इसकी एरिया इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, एंगल कितना है 90, फ्लक्स आपका क्या होगा zero. Completely different from the last topic. वहाँ आपको कर्व सरफेस पर ही मिल रहा था, यहाँ नहीं मिल रहा है, स्ट्रक्चर ही ऐसा है। ये कर्व सरफेस आपका ऐसा, अब इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ है, इधर, अलोंग द सरफेस नहीं, इधर नहीं, क्योंकि ये प्लेन ऐसा है, तो इस प्लेन के सरफेस पर नहीं हो सकता, प्लेन से आउटवर्ड हो सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और इधर है, इसीलिए इस क्रॉस सेक्शंस पर मिल जाएगा और इस पर मिल जाएगा, बट इस पर नहीं मिल सकता क्योंकि एरिया इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, एंगल कितना है 90 डिग्री। फील करिएगा इस चीज़ को ध्यान से। फ्लैट सरफेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के बीच में एंगल 90 डिग्री है, इसलिए नहीं मिल रहा है। तो आप यहाँ पर फिर से लिख दीजिए एक बार, कर्व सरफेस और द फ्लैट सरफेस। ठीक है बच्चा, सो थीटा आपका 90 डिग्री है, फ्लक्स आपका क्या हो जाएगा ई डॉट ए के हिसाब से ज़ीरो। चलिए फ्लक्स ज़ीरो हो गया। अब बचा क्या आपका क्रॉस सेक्शन। तो for cross section we will get a flux, और ऊपर से दो दो फ्लक्स है क्योंकि राइट साइड भी है इधर भी है, तो ई डॉट में ए दो बार लगेगा और ये किसके बराबर होगा, sigma Q by epsilon naught. ये कहाँ से आया, तो फ्लक्स का ही तो इक्वेशन है गाउस लॉ का, total charge upon epsilon naught enclose body के अंदर। तो इसका, इसका आंसर सेम टू ई ए, क्योंकि आप डॉट हटाओगे कॉस जीरो, कॉस जीरो की value one, and then it is sigma times of A, यहाँ से अपॉन एप्सिलॉन नॉट, एरिया से एरिया कट जाएगा तो ई बराबर sigma by two epsilon naught. ये PHYSICS में इकलौता इक्वेशन है जो डिस्टेंस पर मैटर ही नहीं करता। अगर मैं इस डिस्टेंस को कितना भी आगे लेके जाऊँ, इलेक्ट्रिक फील्ड मेरा कांस्टेंट रहेगा। तो E is equal to sigma by two epsilon naught because of charge sheet. कहानी फिर से आप वैसे ही लिखेंगे कि we have a flat surface, long flat surface, distribution charge का surface charge distribution, there will be three, three surface, cross section 1, cross section 2 and a curved surface. On a cross section we will get the flux because theta is 0, but on the curved surface theta is 90 degree, there will be no flux. चलो अब हम आएंगे एक और इसका एप्लीकेशन है number 3 and then the last example of your chapter NCERT text book. और ये है बच्चा electric field due to Electric field due to charge sheet, charge sheet नहीं, charge cell, spherical cell, plastic का बॉल। तो इसमें अलग-अलग केसेस देखने को मिलेंगे, आइए करते हैं। तो मान लीजिए कि हमारे पास में ये रहा एक स्फेरिकल सेल। चार्ज कहाँ हो सकता है? सिर्फ सरफेस पर, क्योंकि प्लास्टिक बॉल है, होलो है ये मटेरियल, सरफेस पर ही चार्ज हो सकता है ना, तो चार्ज सरफेस पर है, इनसाइड तो नहीं हो सकता। इसका रेडियस मान लेते हैं कैपिटल आर। इस पर नेट चार्ज सबसे पहले निकालते हैं। कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ ये? इसके पास सिर्फ सरफेस है, तो सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। इसीलिए नेट चार्ज निकालने के लिए ऑन the cell आपने क्या लगाया? Sigma is equal to Q by A. So Q is equal to sigma times of A, sigma as it is, और ये आपका हो गया फोर पाई आर का square. This is all about your total charge which is lying on the surface of this spherical cell. अब बच्चा यहाँ पर दो अलग-अलग केसेस हैं। पहला केस इनसाइड, अंदर क्या होगा? तो अंदर स्मॉल आर डिस्टेंस पर निकालने के लिए आप एक गाउसियन सरफेस इमेजिन करोगे। आपने इमेजिन किया आर जितने डिस्टेंस पर यहाँ पर मुझे फ्लक्स जानना है, तो अब जैसे ही आप आर लेस देन आर करते हो तो चार्जेस तो सिर्फ सरफेस पर यहाँ है ही नहीं, तो आपका चार्ज जीरो है आर रीजन में, स्मॉल आर रीजन में। तो अगर आप गाउस लॉ लगाते भी हो इस वाले सरफेस के लिए, डॉट डॉट वाले के लिए, तो sigma Q by epsilon naught में ये आपका जीरो है, नेट चार्ज इनसाइड इट। तो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड क्या हो गया? Zero. It's a very important property of a conductor as well. Charge थे कहाँ पे? सरफेस पर थे ना, तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा? जीरो। सेकेंड चैप्टर में आप इसी चीज़ को बोलोगे इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग, तो नाम से घबरा मत जाना, प्रॉपर्टी हो गई भाई, सारे चार्जेस कहाँ बैठे हैं? सरफेस पर, तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा? जीरो हो जाएगा। आउटसाइड, केस नंबर टू, आउटसाइड चलते हैं। तो इससे हम आउटसाइड जाने के लिए एक गाउसियन सरफेस वापस खींच रहे हैं ऐसे, ये पूरा ऐसे इस तरीके से कनेक्टेड है। तो आप बताइए कि क्या अब जो हमने डैश डैश बनाया उसके लिए चार्ज जीरो हो गए? नहीं, इस वाले डैश डैश में उतने चार्जेस आएंगे इस रीजन में जो इस पर पूरे सरफेस पर हैं। तो अब यहाँ गाउस लॉ लगाओ, E dot D A is equal to sigma Q, which is sigma into four pi R square upon epsilon naught, E as it is, इस डी ए की जगह पर क्या होगा? Four pi R square. क्यों आर स्क्वायर? बिकॉज गाउसियन सरफेस का ही हम एरिया लेंगे और इसकी एरिया में स्मॉल आर आ रहा है, गलती नहीं। फिर sigma four pi R square upon epsilon naught. देखो बच्चा क्या कट रहा है, ये फोर पाई से फोर पाई कट गया, तो जो आपका ई निकल कर आया वो है sigma capital R square upon small r square epsilon naught. We can place the value of sigma. Sigma q by four pi r square है, तो q by four pi r square, ऊपर आपका आर स्क्वायर, फिर नीचे small r square epsilon naught. देखिए क्या कट रहा है, हम्म, तो ये आपका आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया, और ये जो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है ऊपर के बन जाएगा, तो आपका आंसर आ गया K Q by small r square. This is for the outer region of the cell. तो केस कौन सा पहला देखा हमने, इनसाइड। इनसाइड आपका electric field zero because there is no charge. बाहर जब हम जाते हैं तो क्या होता है, आर स्क्वायर। ये कंडीशन है आर ग्रेटर देन आर की, यानी कि आपका आर ग्रेटर देन आर है। और केस थ्री भी देख लीजिए, अगर आप सरफेस पर ही हैं तो सरफेस है बच्चा लोग, तो K Q by R square, surface पर ही है ना, तो सरफेस पर कितना, K Q by R square. ऐसे ही सॉलिड स्फीयर भी था पहले, बट वो सिलेबस से डिलीटेड है और आपके नए टेक्स्ट बुक में है भी नहीं। तो यहाँ पर होता है आप लोगों का पूरा एनसीईआरटी का पूरा का पूरा जो टॉपिक वो ख़त्म, लेकिन एक एग्जाम्पल बचा है, उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपके एनसीईआरटी के एक्सरसाइज के बारे में आपको बताएंगे। This is your last example of the chapter. आइए इसे करते हैं। ऑलराइट बच्चा लोग, let's study this question. Early model for an atom consider it to have a positively charged point. इसको थॉमसन प्लम पुडिंग मॉडल भी बोलता, जिसमें इलेक्ट्रॉन को ऐसा तरबूज मॉडल वैसा सीड्स के साथ ऐसा डिस्ट्रीब्यूटेड था। बाद में रदरफोर्ड साहब आके बोले भाई कॉन्सेंट्रेटेड है और फिर इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिट में होता है। तो अगर ये मॉडल को फॉलो करते हैं तो charge point nucleus of charge is Z E, तो इस न्यूक्लियस का चार्ज अपने को दे रखा है दैट इज जेड ई, और ये डिस्टेंस आपको यहाँ पर आर दिख रहा है और ये सरफेस कैपिटल आर बोल रहा है। उसके बाद कहता है surrounded by a uniform density of the negative charge up to a radius capital R, मतलब इस न्यूक्लियस के आसपास में नेगेटिव चार्जेस का डिपार्टमेंट है अप टू आर तक। The atom as a whole is neutral, पूरा एटम न्यूट्रल है for this model. What is the electric field at a distance R from the nucleus? तो इस न्यूक्लियस से आर डिस्टेंस पर मेरे को चार्ज निकालने का, तो मैं गाउसियन सरफेस लूंगा। ये मैंने गाउसियन सरफेस बनाया। इस गाउसियन सरफेस में कितना चार्ज है मुझे नहीं पता, क्यू डैश, बट एक चीज़ तो कंफर्म है, इतने डिपार्टमेंट में जहां पर आपका न्यूक्लियस था इसमें चार्ज आपका जेड ई है, ठीक है, ये रहा देखो न्यूक्लियस का चार्ज आपका जेड ई है। तो एक तो जेड ई है, लेकिन इस डिपार्टमेंट में, ये वाले डिपार्टमेंट में, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, वो कितना मुझे नहीं पता। तो क्यू डैश की value Z E plus question mark होना चाहिए। वो क्वेश्चन मार्क हमें निकालने के लिए हम एक कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे जिसको हम बोलते हैं डेंसिटी। तो डेंसिटी क्या होता है बच्चा लोग? Density is equal to charge upon volume, which is a volume charge density. तो charge that is Z E which was constant upon volume four by three pi R का क्यूब।
ठीक है। अब यहाँ से हम जेड ई को कांस्टेंट करते हैं, या फिर इसे समझ लीजिए कि इस सरफेस के लिए निकालूं तो वो क्यू डैश मैं मानता हूँ, तो चार्ज आपका Q dash upon four by three pi small R cube, क्योंकि ये तो कांस्टेंट रहता है ना रो। तो अब मैंने क्यू डैश लिया है तो रेडियस कितना है, आर है, तो Q dash is equal to what, that is rho into four by three pi R का क्यूब। रो देखिए आपका कितना है, that is Z E upon four by three pi capital R का cube four by three pi small R cube. तो बच्चा ये आपका four by three pi four by three pi cut जाएगा, तो ये आपका आएगा जेड ई स्मॉल are का क्यूब अपॉन कैपिटल आर का क्यूब, बट साइन माइनस, क्योंकि यहाँ नेगेटिव चार्ज है, करेक्ट। तो मुझे क्यू डैश का वैल्यू जो मिलेगा जेड ई के साथ साथ ये भी एडिशनल है, यहाँ हम क्यू डैश ना लिख करके नेट लिखते तो ज़्यादा सही था, ठीक है, क्यू नेट। तो जेड ई और माइनस में क्यू डैश, ये हम क्यू डैश मान लेते हैं। अब मुझे क्या पता चल गया कि इतने डिपार्टमेंट में जहां मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए उसका चार्ज पता है। अब लगा देते हैं गाउस लॉ। क्या कहता है Gauss law, integration E dot D A is equal to sigma Q upon epsilon naught. ये सिग्मा क्यू मतलब net divide by epsilon naught. अच्छा, डॉट हटाएंगे तो क्या होगा, कॉस थीटा, और ये पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ ही है, एरिया भी इधर की तरफ ही है, तो जीरो आएगा। कुछ बच्चे बोल सकते हैं सर माइनस भी तो है, माइनस का ऐसे ले लो इलेक्ट्रिक फील्ड, तो भी एरिया कॉस 180 के हिसाब से माइनस ही रहेगा, मैग्नीट्यूड लेंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, कॉस 180 माइनस वन कॉस जीरो वन, तो मैग्नीट्यूड इधर माइनस ई ए और प्लस ई ए, बट सही क्या है, मैग्नीट्यूड, तो ई ए। तो ये ई डॉट डी ए का E D A cos zero हुआ, कॉस जीरो वन, और डी ए की जगह पर four pi R square, Gaussian surface का रेडियस लेते हैं, इसलिए स्मॉल आर आया, ये कंफ्यूज ना हुए, हमेशा गाउसियन सरफेस का ही एरिया लिया जाता है। क्यू नॉट नेट, तो क्यू नेट आपका कितना था बच्चा लोग, जेड ई तो था ही, माइनस में ये हो गया Z E small R cube upon capital R cube upon में एप्सिलॉन नॉट. चलिए तो ई निकल कर आता है, जेड ई कॉमन कर देते हैं, अपॉन में फोर पाई आर का स्क्वायर एप्सिलॉन नॉट, बचता है यहाँ से वन माइनस आर का cube upon capital R cube. क्या कट रहा है बच्चा, हमने क्या ले लिया है कॉमन, जेड ई, तो सही तो है, यही आपका आंसर है। E is equal to Z E one minus R cube upon capital R cube divided by four pi small R square and then epsilon naught. इसको चाहो तो आप एक स्टेप और आगे लेकर के जा सकते हो। अगर आप इसको एक स्टेप आगे लेकर के चले जाओ तो देखो कुछ इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा।
रुकिए मैं इसके पूरे स्टेप की ही वाट लगाता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग। तो देखिए हमने किया क्या बच्चा, सिंपल ये जो आर स्क्वायर था इस आर स्क्वायर को मैं अंदर भेज दिया तो वन अपॉन आर स्क्वायर हो जाएगा, और ये वाला जो आर का स्क्वायर अंदर भेजूंगा तो ये ऊपर वाले आर क्यूब को काट के यहाँ पर आर कर देगा। दैट्स इट, ठीक है। तो इस तरह से बच्चा आपका चैप्टर पूरा होता है यहाँ पर समाप्त, पूरी तरह से आपका पूरा चैप्टर हमने कर दिया है फिनिश। अब आप क्या करिए, TELEGRAM ज्वाइन कर लीजिए जल्दी से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आपको ये नोट्स मिल जाएगा। एंड कमेंट अपना ज़रूर करना, साथ ही आप मुझे <coughs> फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पर, कुछ भी दिक्कत होती है तो। एंड हाँ, do not forget to download our class 24 app, क्योंकि अगर आपको यूट्यूब पर मज़ा आ रहा है बच्चा, तो आप समझिए कि अगर आप हमारी पेड बैचेस ज्वाइन करोगे तो आपको कितना ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। खैर फिलहाल तो यूट्यूब पर सब कुछ फ्री है, लेकिन जब भी हम लोग हमारी पेड बैचेस लॉन्च करेंगे वहाँ पर विल डिस्कस लाइव, आपके डाउट भी सॉल्व होंगे। वैसे यहाँ पर पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपका सारा डाउट यहीं ख़त्म हो जाता है, इतने अच्छे तरीके से पढ़ाया है। तो ज़रूर इस वीडियो को देख लीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। एंड, uh, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो वहाँ पर हम आपको एक वीडियो भी दे रहे हैं। अगला वीडियो आपको पूरा एनसीईआरटी का सोल्यूशन मिलेगा। एग्जाम्पल तो आपने यहाँ पर इस वीडियो में कर लिया, अब चैप्टर 1 का एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी मिल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाए। तो कमेंट में भी पिन किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में भी पिन किया है। 2024 और 25 के विद्यार्थी एकदम अच्छे से अपनी तैयारी यहाँ पर से कर सकते हैं। तो कमेंट को चेकआउट कर लीजिए, पिन है कमेंट जहाँ पर हमने ये एनसीईआरटी का सोल्यूशन भी अपलोड कर रखा है, तो आप उन्हें देख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फॉर वॉचिंग द वीडियो बच्चा लोग। See you all in the next chapter number 2। Chapter number 2 कब तक आएगा? 2 से 3 दिन, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से हम मेहनत करके वीडियो आप लोगों के लिए बना रहे हैं। So thank you so much, see you all in the next class. Till then, do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. If you want to join our class 24 app paid batches, do comment. Bye bye, take care, love you all, Jai Hind.